Hello friends, welcome back to my channel. तो लेकर आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक और इंटरेस्टिंग सी सीरीज़ जो कि आप लोगों की ही सजेस्ट की हुई है। मैंने इस सीरीज़ का चुनाव इसलिए किया क्योंकि इसमें आप लोगों को मल्टीपल थीम्स देखने को मिलेंगे और अगर हम स्टोरी की बात करें तो लाजवाब है। हमारी फीमेल लीड जीनिया एक रिच फैमिली से है, मगर उसे अमीरों वाली लाइफ बिल्कुल भी नहीं पसंद और वो एक ऑर्डिनरी पर्सन बनकर रहना चाहती है। दूसरी तरफ़ हमारा मेल लीड फू फैंग कॉलेज का स्टूडेंट होने के साथ साथ एक सुपरस्टार है जिसे हमारी जीनिया से एक्सीडेंटली प्यार होगा। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये सीरीज़ काफ़ी पसंद आने वाली है। तो बढ़ते हैं हमारे इस सीरीज़ के फ़र्स्ट एपिसोड की तरफ़। एपिसोड के स्टार्ट में हमें जीनिया को भागते हुए दिखाया गया क्योंकि कुछ गुंडे उसका पीछा कर रहे थे। वहीं उसे एक लड़की कपड़े चेंज करते हुए नज़र आई और वो कहने लगी, यहाँ की लड़कियाँ कितनी ओपन माइंडेड है। जबकि वो तो हमारा फूफेंग था। जीनिया भागते हुए उसकी तरफ़ जाती है और उसके साथ कपल की तरह रिएक्ट करने लगी। गुंडे उसे इग्नोर करते हुए गुजर गए और उसके जाने के बाद तो फू ने ही उसे पकड़ लिया बिकॉज़ उसे भी हेल्प चाहिए थी, उसे भी किसी से चुपना था। जीनिया की बकवास बंद नहीं होती और फू ने उसे चुप कराने के लिए किस कर दिया। बेचारी सोचने लगी कि एक दिन में मेरे साथ क्या से क्या हो गया। इस स्टूपिड लड़के ने मेरी फ़र्स्ट किस भी चुरा ली। इसी के साथ वो हमें एक दिन पहले की कहानी सुनाने लगी। जेनिया की एक अमीर लड़के से एंगेजमेंट होने वाली थी, लेकिन उसे तो अमीरों वाली लाइफ नहीं पसंद, बल्कि वो अपने मॉम डैड की तरह एक सच्चा प्यार चाहती थी। अपने मॉम डैड की डायरी देखती है जिसमें उनकी एक पिक्चर पड़ी हुई थी, तभी उसे अपने मॉम डैड का इल्यूजन होने लगा। उससे बताते हैं कि कल तुम्हारी एंगेजमेंट सेरेमनी होने वाली है और हम चाहते हैं कि तुम अपनी लाइफ को खुशी से गुजारो। जेनिया बोली, मेरी एंगेजमेंट हो तो रही है, लेकिन मैं नहीं जानती कि ये सब कुछ सही हो रहा है या गलत। इस पर मोम बोली कि इस सब का जवाब तुम्हें मेंडी कॉलेज में मिल जाएगा। यहाँ जेनिया की आँख खुली और फाइनली वो समझ गई कि उसे आगे की लाइफ में क्या करना था। दूसरी तरफ़ हमें उसकी एंगेजमेंट सेरेमनी का सीन दिखाया गया, जहाँ ग्रैंडपा तो सिर्फ़ अपनी पोती की तारीफें ही किए जा रहे थे कि वो कितनी सलीकामंद है, कितनी मैनर्स वाली है। सिर्फ़ आठ साल की थी जब वो पियानो मास्टर बनी और बारह साल के होती ही उसने बिज़नेस स्कूल से ग्रेजुएट किया। साथ ही हम उसके ग्रैंड चाइल्ड की करतूतें देखते हैं जिसने अपनी रिसीव्ड गिफ्ट पर सेल लगा दी थी। कोई आधी कीमत पर भेजा तो कोई मुफ़्त ही दे दिया और यहाँ सभी मेड्स की तो खरीदारी करने के लिए लाइन ही लग गई थी। इसके बाद उसकी बेस्ट फ्रेंड नैलन आई जो उसकी ये हरकतें देखते हुए कहने लगी, तुम अभी तक यहाँ खड़ी हो, वहाँ बाहर पूरी दुनिया तुम्हारा इंतज़ार कर रही है, अब जल्दी से चलो। पर हमारी जीनिया के इरादे तो कुछ और ही लग रहे थे। अगले ही सीन में एंगेजमेंट का फ़ंक्शन स्टार्ट होता है और ग्रैंडपा ने उसे ले जाते हुए होने वाले फियांसी के हवाले कर दिया। फिर सारे रस्म रिवाज होने के बाद जब इन दोनों की फ़र्स्ट किस होने वाली थी तो पता चला कि जीनिया तो भाग चुकी है और यहाँ खड़ी दुल्हन हमारी नैलन थी। बेचारी जेनिया को तो अभी तक घर से भागने का मौका भी नहीं मिला था कि ग्रैंडपा ने उसको देख लिया। गार्ड उसको पकड़ने के लिए उसके पीछे जाते हैं और वो अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर होती रही। कहने लगी, आप जो मर्ज़ी कर ले, लेकिन मैं इससे शादी नहीं करूँगी। किसी भी तरह करके घर से बाहर तो चली गई, लेकिन इन गुंडों से बचने के लिए उसे नए नए तरीके आजमाने पड़े।
एट लास्ट एक लड़के को अपने मार्शल आर्ट से डराते हुए उसका बाइक ले लेती है और ये कहते हुए जाने लगी कि ये गुंडे तुम्हें इसके लिए पे कर देंगे। खैर, अब इसे अपनी बाइक वापस मिले या ना मिले, लेकिन जेनिया की जान तो छूट गई। पर बुरा ये होता है कि ग्रैंडपा ने उसके सारे कार्ड्स ब्लॉक कर दिए। गिफ्ट्स भेजने के बाद ही जो थोड़ा बहुत कैश मिला था, उसी से फ्लाइट लेकर दूसरे शहर यूनचेंग आ गई। ग्रैंडपा ने तो उसे पकड़ने की पूरी पूरी कोशिश की, लेकिन नहीं पकड़ सका। पर वो ये जरूर जानता था कि वो फ्लाइट लेकर कहाँ चली गई, क्योंकि एक बार पहले भी जेनिया ने उनके सामने अपने मोम डैड के सच्चे प्यार की बात की थी, जिस पर ग्रैंडपा ने उसे कहा था कि तुम्हारे डैड की वजह से ही तुम्हारी मदर की जान गई। सच्चे प्यार जैसी कोई चीज नहीं होती। इसके बावजूद भी जेनिया को इस बात का यकीन था कि अगर मेरा डैड कोई अच्छा इंसान ना होता तो मेरी मॉम उन्हें इतना प्यार ना करती। इधर जेनिया तो यहाँ आकर काफी ज्यादा खुश थी, मजे मजे से इंजॉय करती है। सोचने लगी कि आखिर मैं उस शहर आ ही गई हूँ जहाँ मेरे मॉम डैड की लव स्टोरी शुरू हुई थी। टैक्सी में बैठकर ही अपना पूरा हुलिया चेंज कर दिया, इवन के टैक्सी ड्राइवर भी उसको नहीं पहचान पा रहा था। इसके बाद खाना खाने के लिए एक स्ट्रीट आती है जहाँ उसकी टकरार एक लड़के से हुई। दोनों के बैग्स नीचे गिर जाते हैं और फिर एक दूसरे को सॉरी करते हुए अपने अपने रास्ते जाने लगे। लेकिन जब हमारी जेनिया खाने के लिए लेती है तो उसे पता चला कि उसका बैग तो एक्सचेंज हो गया है। अब वो क्या कर सकती थी, उसके पास तो एक रुपया भी नहीं बचा। वहाँ सबको मांगते हुए देखकर वो भी मांगने के लिए बैठ गई, पर उसका ये अमीरों वाला हुलिया देखकर उसे पैसे किसने देने थे। एक आंटी को उस पर रहम तो आया, मगर उसका चालाक बेटा कहने लगा, मॉम इसको पैसे मत दो, ये फेक है, इसके कपड़े देख लो कितने अच्छे पहन रखे हैं। मॉम ने भी उसकी बातों में आकर पैसे नहीं दिए और यहाँ जेनिया का दिल तो कर रहा था कि उस बच्चे का गर्दन अपने हाथों में ही मरोड़ दूं। ऊपर से बच्चा भी ऐसा शरारती निकला कि उसे चिढ़ाते हुए ही चला गया। इसके बाद यहाँ बेकर्स मास्टर ने उसे इशारा करते हुए अपने पास बुला लिया। उसे बताने लगा कि तुम्हारी ये ट्रिक तो काम नहीं करने वाली। आखिर मांगने के भी कुछ असूल होते हैं, पहले तो अपना ये हुलिया चेंज करो वरना तुम्हारा यकीन कौन करेगा कि तुम मांगने वाली हो। इसके बाद मैं तुम्हें मांगने की कुछ आर्ट सिखाऊंगा। बेचारी जेनिया भी हैरान परेशान हो गई कि अब मांगने के भी भला कौन से आर्ट्स होते हैं। बताने लगा कि सबसे पहले तो मासूम सा चेहरा बनाना और अपने टारगेट पर फोकस रखना, साथ ही उसके फेस पर कालक भी लगा दी। नेक्स्ट सीन में जेनिया मांगते मांगते हुए एक कॉन्सर्ट आई, जबकि उसे खुद भी नहीं पता था कि यहाँ चल क्या रहा है। लोगों को इतना एक्साइटेड देखकर उसे भी मजा आ रहा था। तो दूसरी तरफ हम अपने सुपरस्टार फूफेंग को देखते हैं। अच्छा सिंगर होने के साथ साथ वो एक अच्छा डांसर भी था और इस छोटी सी एज में ही उसके करोड़ों फैंस हैं। जेनिया भी अपने मांगने शांगने के ट्रिक्स भूलकर उसे देखने लगी और तभी उस पर अपने ग्रैंडपा की तरफ से भेजा हुआ अजाब नाजिल हुआ। वैसे उसे इस बात की उम्मीद तो बहुत अच्छे से थी कि ग्रैंडपा यहाँ भी अपनी फौज भिजवा देंगे, किसी भी तरह करके उन्हें चकमा देते हुए यहाँ से भाग गई। इधर फू का मैनेजर तो काफी ज्यादा खुश था क्योंकि इस कॉन्सर्ट से उनकी अच्छी खासी कमाई होने वाली थी, पर फू के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि वो पहले से ही इतना ज्यादा अमीर था।
इसके बाद फू को लेने के लिए कुछ गार्ड्स आए हुए थे, उसे बताते हैं कि यंग मास्टर आपके डैड की वेडिंग सेरेमनी हो रही है, जिसमें शिरकत करने के लिए आपको हमारे साथ चलना होगा। फू ने तो जाने के लिए मना कर दिया, लेकिन वो कहने लगे कि अगर आप हमारे साथ नहीं जाएंगे तो हमें आपको जबरदस्ती ले जाना होगा। इस पर उसने इन्हें बाहर भेज दिया कि मैं चेंज करके आता हूँ, लेकिन अभी भी उसका जाने का कोई इरादा नहीं था। मैनेजर डैनियल ने उसे समझाया भी कि कोई ऐसी वैसी हरकत मत करना, तुम सेलिब्रिटी हो, सबकी नजर में आ जाओगे। पर जब उसके जाने के बाद लूजिंग ने देखा कि फू यहाँ से भागने के लिए कूदने को भी तैयार है तो उसे कोई ना कोई सोल्यूशन तो निकालना ही था। अपना पर्स देती है जिसमें वो एक्स्ट्रा कपड़े ले आई थी और फू को लड़की बनकर यहाँ से निकलने के लिए कहा। वैसे तो फू को ये वाली हरकत करने से कूदना ज्यादा बेहतर लगा, लेकिन अब क्या करे, इसके अलावा कोई और ऑप्शन भी तो नहीं बचा। इसके बाद वो एक प्यारी सी लड़की बनकर रूम से बाहर आता है। गार्ड्स का पहचानना तो दूर की बात, उसे डैनियल ने भी नहीं पहचाना। फिर जैसे ही इन्हें शक हुआ ये फू के पीछे भागने लगे और यहाँ जेनिया भी गुंडों से बचते बचाते हुए आ रही थी। इसी दौरान उसकी नजर फू पर पड़ी जो कि वो लड़कियों वाले कपड़े उतार रहा था। यहाँ जेनिया कहने लगी कि इस शहर की लड़कियां तो कितनी ओपन माइंडेड है। दोनों ही अपनी जान बचाने के लिए कपल्स की तरह रिएक्ट करने लगे जब फू ने उसे चुप कराने के लिए उसे किस कर दिया। बेचारी जेनिया के तो होश ही उड़ गए कि उसकी फर्स्ट किसी किसी एरे गैरे ने चुरा ली, मगर फू ये कहते हुए जाने लगा कि जो कुछ भी हुआ वो सिर्फ एक एक्सीडेंट था। इधर जेनिया ने उसे रोकते हुए भूखे शेरों की तरह हमले शुरू कर दिए। उसे बताने ही वाली थी कि ये मेरी फर्स्ट किस थी, पर कहते कहते रुक गई। उसे एक फेवर देने के लिए कहा कि मेरा बैग एक लड़के के साथ चेंज हो गया है, अगर तुम उसे ढूंढने में मेरी हेल्प करो तो मैं तुम्हें माफ कर दूंगी। जब फू ने उसकी हेल्प करने के लिए मना कर दिया तो जेनिया वहीं बैठकर बच्चों की तरह रोने लगी कि मैं कितनी ज्यादा अनलकी हूँ, एक तो सुबह से भूखी हूँ, एक रुपया नहीं है मेरे पास, और ऊपर से स्टूपिड लड़के ने मेरी फर्स्ट किस भी छीन ली। अब फू भी उसका ये रोना धोना देखकर उसकी हेल्प करने के लिए मान जाता है और जेनिया का तो एकदम से एक्सप्रेशन ही चेंज हो गया। उसे बैग दिखाते हुए कहने लगी, मैं तुमसे झूठ नहीं बोल रही, ये देखो ये फोन भी उसी लड़के का है, मैं कब से उसे कॉल्स कर रही हूँ पर वो फोन भी नहीं उठा रहा। फोन देखकर उसे पता चला कि ये तो उसके बेस्ट फ्रेंड गुनन का फोन है जिस पे लगातार फू के डैड की कॉल्स आ रही थी। फिर फोन पर एक्टिंग करते हुए कहने लगा, तो तुम इस लड़की का फोन वापस नहीं करने वाले, मैं जानता हूँ तुम कहाँ रहते हो, सब्र करो मैं वहाँ आकर तुम्हें तुम्हारी नानी याद दिला दूंगा। जिनिया को जाने से मना कर दिया कि वो काफी गुस्से में लग रहा है, तुम्हें नुकसान पहुंचा देगा। जबकि वो बोली, तुम सुपरस्टार हो, अगर तुम उससे बात करोगे तो यकीनन वो तुम्हारी बात मान ही जाएगा, मुझे तुम्हारे साथ ही जाना है। इधर फू दिल ही दिल में कह रहा था कि डैड मुझे अपनी शादी में शरीक करना चाहते हैं, लेकिन मैं भी उन्हीं का बेटा हूँ, आज उन्हें एक बड़ा सरप्राइज दूंगा। अगले सीन में एक रेस्टोरेंट पहुंचकर फू गुनन को कहने लगा, तुम्हें कुछ कहने की जरूरत नहीं, बस इस लड़की का बैग वापस करो, कुछ भी कहने से पहले हजार बार सोच लेना। यहाँ जेनिया भी बोल पड़ी, हाँ हाँ तुम मुझे तो डिसग्रेड कर सकते हो, लेकिन the one and only superstar Fufeng को डिसरिस्पेक्ट नहीं कर सकते। ये हजारों लड़कियों की जान है, वरना तो इसकी फैंस तुम्हें इस पूरे शहर में चूहे की तरह दौड़ाएगी। क्यों मैंने ठीक कहा ना?
वो भी कहने लगा हाँ हाँ ये बिल्कुल ठीक कह रही है, इसका बैग वापस करो। मासूम सी शक्ल वाला गूनन कहने लगा तो मतलब कि बैग वापस करने के अलावा मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं बचा तो ठीक है, ये लो फिर वापस ले लो। अब वो मजीद कोई गड़बड़ ना कर दी, इसलिए फू ने तो उसे वहाँ से भगा दिया और यहाँ जेनिया को तो ऐसे लग रहा था जैसे ये सारा का सारा कमाल उसका था। इसी के साथ हमारा फ़र्स्ट एपिसोड खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज़ के सेकंड एपिसोड की तरफ़। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया फू ने गुनन से उसका बैग वापस तो ले दिया, लेकिन अब इसे दे नहीं रहा था। कहने लगा, तुम्हारा बैग वापस लेना इतना आसान भी नहीं था। मैंने तुम्हारी हेल्प की, अब तुम्हें भी मुझे एक फेवर देना पड़ेगा। जिनिया के पूछने पर उसने बताया, मेरे साथ अंदर चलो, तुम्हें सब कुछ बताता हूँ। फिर उसका हाथ पकड़कर उसे अंदर ले जाने लगा, जहाँ उसका सामना एक लड़के से होता है। दोनों ही एक दूसरे को ऐसे देख रहे थे जैसे नज़रों ही नज़रों में एक दूसरे को खा जाएँगे। इसके बाद हमें दिखाया गया कि फू जेनिया को लेकर अपने डैड की वेडिंग सेरेमनी में ले आया और यहाँ एक लड़की उसके पास आकर पूछने लगी कि ये लड़की कौन है? इतनी बदसूरत लड़की को तुम अपने साथ क्यों ले आए? फू ने उसे ये कहते हुए इग्नोर कर दिया कि तुम्हें बहुत जल्दी ही पता चल जाएगा। जेनिया से बोला, तुम यहाँ जो खाना चाहती हो आराम से खाओ, तुम्हें यहाँ कोई नहीं रोकेगा। और उसका डैड भी उसे ये हरकतें करते हुए देख रहा था। उसके पास जाकर उसे इस तमाशे की वजह पूछता है, जिस पर फू कहने लगा कि मैं आपको क्यों बताऊँ? क्या आपने कभी मेरी मोम के बारे में सोचा? लेकिन उसकी होने वाली स्टेप मोम उससे काफ़ी अच्छे से पेश आ रही थी। बोली, मुझे लगा तुम अपने शो की वजह से यहाँ नहीं आ सकोगे। जिस पर फू बोला कि अपने डैड के इतने बड़े इवेंट पर मैं कैसे नहीं आता, बल्कि मैं तो उनके लिए एक बड़ा सरप्राइज़ भी लेकर आया हूँ। यकीनन वो बड़ा सरप्राइज़ हमारी जेनिया है, लेकिन उसे क्या पता था कि उसके साथ क्या होने वाला है। वो तो अपना बैठकर मज़े मज़े से खा रही थी। फूस का हाथ पकड़कर उसे स्टेज पे ले गया, चुपके से उसका नाम पूछता है और सबके सामने अनाउंस कर दिया कि आप सभी का स्वागत है मेरी इंगेजमेंट पार्टी पर। जेनिया को तो कुछ समझ नहीं आ रही थी, फिर फू ने बताया कि जेनिया ही मेरी फियोन्से है और सबके सामने उसे किस करने लगा। बाकी सब भी हैरान परेशान थे कि हम लोग तो यहाँ वेडिंग सेरेमनी अटेंड करने आए थे, पर यहाँ तो कुछ और ही चल रहा है। इधर जेनिया भी अपने आप को चुड़ाते हुए कहने लगी, तुम पागल वागल तो नहीं हो गए? किसने कहा कि मैं तुम्हारी फियोन्से बनने के लिए तैयार हूँ? फू ने चुपके से उसकी पॉकेट में क्रेडिट कार्ड डाल दिया, उसे बताया कि इसमें अनलिमिटेड पैसे हैं, साथ ही उसका कोड भी बताया। और हमारी जेनिया को इस वक्त पैसों की सख्त ज़रूरत थी, आखिर उसे मेंडी कॉलेज में एडमिशन भी तो लेना था। उससे माइक लेते हुए बोली हाँ हम एक दूसरे से प्यार करते हैं, आप सभी का हमारी इंगेजमेंट पार्टी पर आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ये सब करते हुए वो काफ़ी ज़्यादा फनी लग रही थी। इसके बाद फू का डैड उसे डांटने लगा कि ये सब क्या तमाशा है। जेनिया को भी काफ़ी डराया धमकाया, जिस पर फू बोला कि अपनी बहू को क्यों डरा रहे हैं, जो भी कहना है मुझसे कहें। खैर एट लास्ट उन दोनों के बीच में एक डील हो गई कि मैं अपनी शादी कैंसिल कर रहा हूँ, इसलिए तुम्हें भी अपनी एंगेजमेंट कैंसिल करनी होगी। दूसरी तरफ़ वो लड़की एला जो कि फू को पसंद करती थी, उससे जेनिया का यहाँ होना बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता और उसके ऊपर ड्रिंक गिरा दी। कहने लगी, तुम फू की क्रेजी फ़ैन हो, इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम उसके पीछे यहाँ तक चली आओ। जब जिनिया ने बताया कि वो कोई फ़ैन शैन नहीं है तो इस पर एला ने उसे पैसे ऑफ़र कर दिए कि ये चेक लेकर यहाँ से दफ़ा हो जाओ और फिर कभी नज़र मत आना। वैसे जिनिया भी कुछ कम नहीं थी, उसका पूरा पूरा मुकाबला करती है।
चेक उठाने के साथ साथ उसकी ड्रेस टेबल पर लगे चादर के साथ बाँध दी। फिर माइक उठाकर सबकी अटेंशन लेती है, उन्हें बताने लगी कि इस लेडी ने मुझे अपनी इंगेजमेंट पर बहुत बड़ा गिफ्ट दिया है, जो अब मैं थैंक यू के तौर पर इन्हें वापस करने वाली हूँ। वैसे ही चेक उसके मुँह पर फेंक दिया जैसे कि उसने फेंका था। फिर जैसे ही एला उसे मारने के लिए आगे बढ़ी, टेबल पर रखा हुआ सब कुछ ही नीचे गिर पड़ा। जेनिया को बहुत अच्छे से पता था कि उसके भागने का टाइम आ गया है और वो जान बचाते हुए यहाँ से निकल पड़ी। फिर छुपने के लिए एक चेंजिंग रूम में आई। बेचारी को खुद पर ही काफी गुस्सा आ रहा था कि कहाँ से कहाँ पहुँच गई। ऊपर से उस स्टूपिड लड़के ने मेरी फर्स्ट किस भी चुरा ली। लेकिन मजीद वो बेचारी सी लड़की बनकर नहीं रहना चाहती थी। वही पड़ी ड्रेस चेंज करके फिर से अपना हुलिया बदल दिया। यहाँ गुनन भी जिनिया को ढूंढते हुए उसके पीछे चला आया और उसे देखते ही उसके होश उड़ गए। शायद ही इतनी प्यारी लड़की उसने पहले कभी देखी हो। सॉरी करके और ये कहते हुए जाने लगा कि शायद आप फूफेंग की दोस्त हैं। यहाँ जेनिया को बातों बातों में ये भी पता चल गया कि वो फूफेंग का अच्छा दोस्त है और वो सब कुछ फू ने एक ड्रामा किया था। इसके बाद उससे एक फेवर मांगने लगी कि मुझसे जिप अप नहीं हो रही, प्लीज तुम मेरे लिए कर दो ताकि मैं यहाँ से बाहर जा सकूं। इधर गुनन की तो सांसें तमी हुई थी पर वो मना नहीं कर सका और अच्छी बात तो ये थी कि वो अभी तक जेनिया को नहीं पहचान पाया। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया कि फू का डैड उसे काफी ज्यादा डांट रहा था कि तुम सेलिब्रिटी हो, इसका मतलब ये तो नहीं कि तुम जो चाहो वो करते फिरोगे। तुम्हें ये शोहरत भी इसलिए मिली क्योंकि तुम मेरे बेटे हो। जबकि फू बोला ये सब कुछ मैंने अपने दम पर हासिल किया। फिर उन्हें इग्नोर करते हुए वहां से चला गया। नेक्स्ट सीन में वो रात गुजारने के लिए गुनन के पास आता है। अपने बचपन की गेम खेली, काफी मस्ती करते हैं, लेकिन अभी भी वो कहीं ना कहीं उदास तो जरूर था। गुनन उसे समझाने लगा कि तुम आज भी अपने गुजरे हुए कल में फंसे हुए हो, कभी ना कभी ऐसा वक्त आता है, ऐसी चीजें आती है जो आपको बदल दे। जिस तरह कि आज मैंने चेंजिंग रूम में उस लड़की को देखा और उसने तो मेरा पूरा माइंड ही बदल दिया। उस जैसी लड़की मैंने आज से पहले कभी भी नहीं देखी। इस पर फू भी उसे डांटने लगा कि तुम चेंजिंग रूम में लड़कियां ताड़ने गए थे, तुम्हें शर्म नहीं आई। नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया गया जहां फाइनली जेनिया उस कॉलेज पहुंच आई जहां से उसके मॉम डैड ने ग्रेजुएशन की थी। इससे पहले कि वो अंदर जा पाती, सामने ही उसके ग्रैंड पा के भेजे हुए गुंडे खड़े थे। अब उसे समझ नहीं आती कि अंदर कैसे जाए। ऊपर से रजिस्ट्रेशन ऑफ होने में भी कुछ एक घंटा ही रह गया था। एट लास्ट उसे फिर से अपना हुलिया चेंज करना पड़ा और वही जोकर टाइप लड़की बनकर उन गुंडों के सामने से गुजर गई। आने में तो उसे पहले ही काफी देर हो चुकी थी और यहाँ रिसेप्शनिस्ट भी जाने ही वाला था, मगर जेनिया उन्हें देखकर रिक्वेस्ट करती है कि मुझे सिर्फ ट्यूशन फी ही सबमिट करनी है, प्लीज आप मेरे लिए कर दें। वो भी कोई अच्छा बंदा था, जेनिया की बात मान लेता है और आईडी कार्ड के लिए उसकी पिक्चर भी ली। वहां से निकलने के बाद जेनिया को अपने डैड की पिक्चर लगी हुई नजर आई, जिसके बारे में वो रिसेप्शनिस्ट से पूछने लगी। उन्होंने बताया कि ये हमारे कॉलेज का अच्छा स्टूडेंट था, इन्होंने काफी कंट्रीब्यूट किया इस कॉलेज के लिए, लेकिन मैं नहीं जानता कि इस वक्त ये कहाँ है। फिर जेनिया को उसके डॉक्यूमेंट्स और आईडी कार्ड देकर वहां से चला गया। अगले सीन में हमें मैनेजर डैनियल को दिखाया गया, जिसका पारा तो फूफेंग की वजह से काफी हाई हो गया था।
उसे बताता है कि सब मीडिया की नजरें तुम्हारी पर्सनल लाइफ पर है और इस तरह के रूमर से हमारे कॉन्ट्रैक्ट को भी बड़ा नुकसान हो सकता है। पर इधर फू तो ऐसे शांति से बैठा हुआ था जैसे उसको इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता। वही जब डैनियल को एक एंकर की कॉल आई और उसे एक पिक्चर भेजकर इस रूमर के बारे में पूछता है तो डैनियल ने बात दबाने के लिए बताया कि वो सिर्फ फू की असिस्टेंट है। एंकर जेनिया की इंटरव्यू लेना चाहता था, जिसके लिए बगैर सोचे समझे डैनियल ने हाँ कर दी और यहाँ फूफेंग को तो उसका नाम तक याद नहीं था। डैनियल को भी इस बात की तसल्ली हो गई कि इसने जिस लड़की को किसकी है वो जरूर इसकी फैन होगी, क्योंकि इसकी चॉइस इतनी बुरी तो नहीं हो सकती। इधर जेनिया अपने हॉस्टल रूम में आई, जहां उसकी मुलाकात अपनी रूममेट फैंग फैंग से हुई, जो कि दिखने में काफी अच्छी लड़की लग रही थी। फिर दोनों ही एक दूसरे से अपना इंट्रोडक्शन करवाते हैं और फैंग फैंग ने बताया कि तुम्हें अपना सामान लेकर आना चाहिए था, क्योंकि कॉलेज की तरफ से बेडशीट प्रोवाइड नहीं की जाती। इसके बाद दोनों मार्केट जाते हैं जेनिया का कुछ जरूरी सामान लेने के लिए और इसी दौरान उन दोनों की काफी अच्छी दोस्ती भी हो गई। कॉलेज पहुंचने के बाद जेनिया ने देखा कि सभी लड़कियां एक तरफ भाग रही है क्योंकि उनका हैंडसम फूफेंग आने वाला था। वो भी जाकर देखना चाहती थी, मगर फैंग फैंग ने उसे रोक दिया। उसे बताती है कि कोशिश करना इस कॉलेज के तीन लड़कों से दूर ही रहना। एक है इस कॉलेज का जेंटलमैन गून एंड, जो कि पढ़ाई में अच्छा होने के साथ साथ स्पोर्ट्स में भी नंबर वन था। शरीफ और मासूम तो वो था ही, लेकिन कॉलेज की सारी लड़कियां उसकी एक स्माइल पर ही मरती है। दूसरा मैंगडी कॉलेज का डेविल यी यंग है, जिसके नाम से भी सब डरते हैं और उसके आते ही सब लोग अपना रास्ता चेंज कर देते हैं। अगर कोई दस सेकंड तक लगातार उसकी आंखों में देख ले तो समझो कि वो लड़का तो अपनी जान से गया। लास्ट पर हमारा फूफेंग था, जो कि कॉलेज का हैंडसम स्टूडेंट होने के साथ साथ एक पॉप स्टार है। अब उसके बारे में जेनिया से बेहतर और कौन जान सकता था। कहने लगी, इसकी तो बात ही मत करो, मेरा तो दिल करता है कि इसका गला दबा दूं। उसे बुरी बुरी नजरों से घूर ही रही थी। ऊपर से यी यंग भी आकर इन्हें देखता है और फूफेंग को आवाज लगाते हुए कहने लगा, तुम्हें इस वक्त तुम्हारी फियांसी के साथ होना चाहिए, वो देखो बेचारी पीछे खड़ी है। जिस पर फूफेंग बोला कि मैं इसे नहीं जानता और ना ही मेरी कोई फियोन्से है। सभी स्टूडेंट्स उन दोनों के बारे में बातें करने लगे और यहाँ जेनिया को तो काफी ज्यादा गुस्सा आया। इसी के साथ हमारा यह एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के थर्ड एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया जेनिया वहां से जाते हुए एला से टकरा गई, जो कि इसी कॉलेज की स्टूडेंट है। पावरफुल, रिच और ब्यूटीफुल होने की वजह से इन तीनों को कॉलेज का गुडनेस ग्रुप कहा जाता था। अब ब्यूटीफुल का वर्ड सुनकर तो जेनिया कहने लगी, पता नहीं क्यों तुम लोगों की शक्लें तुम्हारा साथ बिल्कुल भी नहीं दे रही। एला की फ्रेंड्स उसे कंपेंसेशन बनने के लिए कह रही थी क्योंकि उसने एला की ड्रेस खराब कर दी थी, साथ ही साथ उसे मिडिल क्लास होने का ताना भी मारा। इस पर जीनिया ने तो उन दोनों का ड्रेस भी खराब कर दिया और पूछने लगी कि अब बताओ जरा तुम तीनों के ड्रेस के कितने पैसे बने, इसे मेरी तरफ से अपना गिफ्ट समझ लेना। उन तीनों को तो काफी गुस्सा आ रहा था। यहाँ गार्ड भी पहुंच गया जो कि जीनिया को उसका आईडी कार्ड दिखाने को कहता है। फूटी किस्मत होने की वजह से वो अपना आईडी कार्ड रूम में भूल आई थी और यहाँ एला कहने लगी कि ये लड़की हमारे कॉलेज की स्टूडेंट नहीं है।
अगर आप इसे बाहर ना लेकर गए तो मैं सिक्योरिटी ऑफिस में जाकर आपकी कंप्लेन कर दूंगी। वो तीनों फैंग फैंग को भी उसका आईडी कार्ड लाने के लिए नहीं दे रहे थे और गार्ड को इसे उठाकर बाहर ले जाना ही पड़ा। जिनिया को तो इतना ज्यादा गुस्सा आया कि उसने ऊंचे ऊंचे नारे लगाकर एहतजाज करना ही शुरू कर दिया कि आप किसी को उसके लुक से जज कैसे कर सकते हो। मजीद बुरा तो उसके साथ ये हुआ कि उसका आईडी कार्ड भी रूम में नहीं था, वो भी गुडनेस मेंबर्स ने चुरा लिया। फैंग फैंग ने बताया कि कोई लेक्चरर भी अवेलेबल नहीं है कि मैं तुम्हारे लिए टेम्परेरी आईडी कार्ड ला सकूं, शायद तुम्हें आज रात बाहर ही गुजारनी होगी। फैंग फैंग भी उसके साथ ही रुकना चाहती थी, मगर उसे इमरजेंसी कॉल आई इसलिए उसे जाना पड़ा। बेचारी मासूम सा मुंह बनाकर वहां से जाने लगी। इसी दौरान उसे ग्रैंडपा की कॉल आई, जिसे वो तो काफी अच्छे से बात करती है, पर ग्रैंडपा उसे बातों ही बातों में जानने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर इस वक्त जेनिया कहाँ है। ये भी अपने ग्रैंडपा को बहुत अच्छे से जानती थी। कहने लगी मैं जहाँ भी हूँ बहुत खुश हूँ और मुझे उस अमीर लड़के से शादी नहीं करनी। ये कहकर उसने कॉल काट दी। अब उसे काफी ज्यादा भूख लग रही थी। पहले तो उसे ये वाला मसला सुलझाना था, उसके बाद आईडी कार्ड के बारे में सोचती। इसके बाद एक कैफेटेरिया आई जहाँ एटीएम कार्ड यूज करने के बाद उसे पता चला कि उसके पास सिर्फ हंड्रेड यंस ही बचे हैं। खैर अभी के खाने के लिए तो इतने पैसे भी काफी थे। अपनी अकेली जान के लिए काफी सारा फूड ऑर्डर करवाया और जल्दी जल्दी से खाकर अपना पेट भरा, लेकिन एक और मुसीबत पहले से ही उसका इंतजार कर रही थी। इतने सारे खाने का बिल 120 यंस बना था, जबकि उसके पास तो सिर्फ 100 यंस ही थे। शॉप मैनेजर से रिक्वेस्ट करने लगी कि मैं 20 यंस बाद में दे दूंगी, और जैसे ही वो पूछने के लिए अपने बॉस के पास जाती है, यहाँ जीनिया ने एग्रीमेंट भी लिख दिया। इस पेपर को देखकर उसका रिएक्शन तो काफी बड़ा होता है, क्योंकि जीनिया ने फू का लिमिटेड एडिशन पोस्टर ही फाड़ दिया। कहने लगी तुम्हें किसने कहा था ये वाला पेपर यूज करने को, सिर्फ वही नहीं बल्कि यहाँ सभी लड़कियां फू फैंग की बहुत बड़ी फैंस थी। बेचारी जिनिया ने तो पे करने को भी बोला, मगर इन्हें पैसे से मतलब थोड़ी था, कंपेंसेशन के तौर पर उसे दीवार पर ही बांध दिया। ऊपर से ये जानने के बाद कि वो क्रेजी फैन जिसे फू ने किस किया वो कोई और नहीं बल्कि यही लड़की है। अब तो उसको पनिश करने के लिए गुदगुदी स्टार्ट कर दी। इसके अलावा भी शॉप मैनेजर ने उसके लिए एक सजा रखी कि या तो तुम्हें 300 बाउल्स धोने पड़ेंगे या तो फिर हमें उस रात की किस के बारे में डिटेल से बताओ। जिनिया को तो फू से इतनी नफरत हो गई थी कि उसे 300 बाउल्स धोना ही बेहतर लगा, हालांकि उसने अपनी पूरी जिंदगी में भी कभी बर्तन नहीं धोए। फैंग फैंग भी यहाँ उसकी हेल्प करने के लिए आ गई थी। जिनिया को तो पहले ही काफी गुस्सा आ रहा था, ऊपर से इतने सारे बाउल्स उसके हाथ से नीचे गिर पड़े। अब तो वो रो ही देती है कि पहले से ही इतना कुछ झेलना पड़ा और अब इसके लिए अलग से कंपेंसेशन देना होगा। ये सब कुछ उस बदतमीज फूफेंग की वजह से हुआ। पहले तो उसने मुझे सबके सामने अपना फियोन्सी बताया और अब हेल्पलेस छोड़ दिया। फैंग फैंग से ये जानने के बाद कि वो हमारा क्लास फेलो है, अब तो उसे पागलपन के दौरे पड़ने लगे। इसके बाद मॉर्निंग का सीन दिखाया गया जहां फैंग फैंग उसके लिए टेम्परेरी आईडी कार्ड ले आई थी और क्लास स्टार्ट होती ही टीचर उन सबको अपनी न्यू स्टूडेंट जीनिया से इंट्रोड्यूस करवाने लगी। गुनन पर तो बिजलियां गिरती ही गिरती है, लेकिन उसे कहीं बड़ा शौक फूफेंग को लगा। इसमें मजीद इजाफा करने के लिए टीचर ने जीनिया को उसका डेस्क मेट भी बना दिया। जीनिया उसके पास जाकर अपना इंट्रोडक्शन करवाती है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे ना तो मैंने कभी पहले तुम्हें देखा है और ना ही तुम्हें जानती हूँ। फू भी कुछ अच्छे से बिहेव नहीं करता, वो भी ऐसे ही दिखाता है जैसे मैं भी तुम्हें पहले से नहीं जानता।
जेनिया उसे इग्नोर करते हुए अपनी चेयर आगे ले गई ताकि वो लेक्चर को अच्छे से सुन सके, पर उसके इस सिली एक्ट्स पर क्लास फेलोज को काफी हंसी आ रही थी। टीचर ने वापस उसे अपनी सीट पर भेजा और यहाँ फू से जितना इग्नोर करता है जेनिया उतना ही उसे घूर घूर कर देखती रही। कहने लगी, मैं भी देखती हूँ कि तुम कितनी देर तक प्रिटेंड कर सकते हो कि तुम मुझे नहीं जानते, तुम्हें पता भी है तुम्हारी वजह से मुझे कितना कुछ झेलना पड़ा। इस पर फू बोला, मैंने तुम्हें पैसे दे तो दिए थे और मुझे क्या पता था कि ये सब कुछ इंटरनेट पर चला जाएगा। अब अगर तुमने दोबारा इस बारे में कोई बात की तो अच्छा नहीं होगा। उसकी ये बदमाशी देखकर जेनिया जोर से उसके पाँव पर हिट कर देती है और फू ने उसके नीचे से चेयर ही खींच ली। क्लास में भी सब उस पर हंसने लगे और टीचर ने भी दोनों को पनिशमेंट दे दी कि आज तुम दोनों को क्लास साफ करनी होगी। टीचर के जाते ही सब लड़कियां फू के इर्द गिर्द जमा हो गई। जेनिया को तो पहले ही इतना गुस्सा आ रहा था और अपना बदला लेना भी तो अभी बाकी था। बचपन में ही उसके मास्टर ने उसे कराटे सिखाए थे, जो कि पहले तो कभी उसके काम नहीं आए, लेकिन आज ऐसा लगता है कि उसे यूज करने का टाइम आ गया। काफी कॉन्फिडेंट होकर जाती है फूफंग के पास, सब लड़कियों को पीछे करके आज अपनी मास्टर की सिखाई हुई ट्रिक उस पर यूज की। बेचारे फू को तो अच्छी खासी खानी पड़ी, आइंदा वो जीनिया से पंगा लेने की कोशिश भी नहीं करेगा। अब तो पूरा कॉलेज ही उसके बारे में बातें करने लगा कि ये लड़की फू की क्रेजी फैन है और फू के बारे में अजीब अजीब से रूमर्स भी इसी ने ही फैलाए कि वो इसका फियोन्सी है। जेनिया भी लड़ लड़ कर उन्हें बता रही थी कि मैं तो सात जन्मों में भी उसे देखना पसंद ना करूं, उसकी फैन होना तो दूर की बात। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया कि फू तो यहाँ से जा चुका था और जेनिया को अकेले ही क्लासरूम की सफाई करनी पड़ी। गुनन ये देखकर उसके पास आता है, उसकी हेल्प करने लगा और साथ ही उस दिन के लिए माफी भी मांगी। इसके बाद मैनेजर डैनियल ने सर्वेंट बनकर जेनिया को मिलने के लिए बुला लिया था और उसे देखते हुए कहने लगा कि मुझे लगा नहीं था तुम इतना आगे चली जाओगी, और तो और तुम फू की डेस्कमेट भी बन गई। उसकी ये बकवास सुनकर तो जेनिया ने उसे गले से ही पकड़ लिया। वो बेचारा अपनी इंट्रोडक्शन करवाने लगा और यहाँ फू भी आकर ये मामला सुलझाने के लिए कहता है। इस पर जेनिया तो उन दोनों को अच्छी खासी सुनाने लगी कि इस सब में मेरी कोई भी गलती नहीं है, वो तुम ही थे जो मुझे अपने फादर की वेडिंग पर लेकर गए, सबके सामने मुझे अपना फियोन्सी बताया, एक बार भी नहीं बल्कि दो दो बार मुझे किस किया। उसे चुप कराने के लिए फू उसके मुंह पर हाथ रख देता है कि यहाँ काफी सारे लोग हैं, हम मुसीबत में पड़ जाएंगे, अगर तुम चाहती हो कि मैं इस सब के लिए तुम्हें और पे करूँ तो ठीक है, मैं तुम्हें और पे कर दूंगा। डैनियल ने तो उसे कॉन्सर्ट के लिए वीआईपी टिकट भी दे दी, जिसे फेंकते हुए जेनिया कहने लगी कि ना तो मुझे तुम दोनों के पैसों की जरूरत है और ना ही इस टिकट की, भला इस बेसुरे का कॉन्सर्ट कौन देखना चाहेगा। डर डर कर डैनियल ने यह भी बताया कि तुम्हें कुछ टाइम के लिए फू का असिस्टेंट बनने की एक्टिंग करनी होगी, लेकिन जेनिया उसकी बात मानने वाली कहाँ थी। पहले तो डैनियल को भी लगा था कि कोई बेवकूफ सी लड़की होगी जिसे वो अपनी बातों में ले आएगा, लेकिन उसे देखने के बाद पता चला कि इसे झेलना कितना ज्यादा मुश्किल काम है। अगले सीन में जेनिया कैफेटेरिया में बैठकर सोच ही रही थी कि वो अपने डैड के बारे में इंफॉर्मेशन कैसे ले।
तभी उसके पास काफ़ी सारे स्टूडेंट्स आकर बैठे जो कि उससे फू के बारे में पूछना चाहते थे। बिकॉज़ उसके बारे में तो ये बात पहले से ही फैली हुई थी कि वो फू की क्रेजी फ़ैन है और अब तो उसकी डेस्कमेट भी बन गई। जीनिया ने भी इस मौके का फ़ायदा उठाकर उनसे डील कर ली कि मैं तुम लोगों को फू के बारे में बताऊँगी और इसके बदले तुम लोगों को मुझे स्कूल के कुछ पुराने स्टूडेंट्स की इन्फॉर्मेशन देनी होगी। इसके बाद वो इन सबको फू फैंग के बारे में मज़े ले लेकर बता रही थी और फू भी इन सबको देखकर समझ तो गया ही था कि उसके बारे में बात कर रहे हैं। उन स्टूडेंट से जो डैड के बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मिली थी वो ये थी कि काउंसलर ऑफ़िस में तुम्हें उनके बारे में ज़रूर कुछ न कुछ मिल जाएगा। जेनिया भी रात के अंधेरे में इन्वेस्टिगेशन करने के लिए यहाँ पहुँच आई, मगर इससे पहले कि उसे कुछ मिल पाता रिसेप्शनिस्ट को किसी के अंदर होने का शक हो गया। पहले तो वो किसी न किसी तरह उसको चकमा देते हुए वहीं चुप गई, लेकिन रिसेप्शनिस्ट के जाने के बाद जब वो उठती है तो बाय मिस्टेक उससे पिक्चर नीचे गिर गई। इस बार जेनिया बचकर कहाँ जाती, सर ने उसे पकड़ लिया और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज़ के फोर्थ एपिसोड की तरफ़। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है जिनिया को चोरी छुपे ऑफ़िस में जाने के लिए काफ़ी सारी बातें सुननी पड़ी कि अभी तो तुम्हारे सेमेस्टर का फ़र्स्ट वीक है और तुमने स्कूल की प्रॉपर्टी तोड़नी शुरू कर दी। साथ ही सर ने उसे फोर्टीन थाउज़ेंड डॉलर कंपेंसेशन भरने के लिए कहा क्योंकि ये पेंटिंग किसी बड़े आर्टिस्ट की थी। बेचारी सोचने लगी कि इतने सारे डॉलर्स मैं कहाँ से लेकर आऊँ। एक लम्हे के लिए तो उसे ख्याल आया कि क्यों ना फू के असिस्टेंट बनने के लिए राज़ी हो जाऊँ, मगर फिर उसकी ईगो बीच में आ गई। यही सोचते सोचते उसने फैंग फैंग को इस रात के अंधेरे में कहीं जाते हुए देख लिया और फिर फ़ोन करके उससे पूछने लगी। उसने लाइब्रेरी जाने का कहकर जल्दी से कॉल काट दी और यहाँ जिनिया को भी दाल में कुछ काला लगा, फिर उसका पीछा करने लगी। यहाँ कर देखा तो फैंग फैंग एक रेस्टोरेंट में वेटरेस की जॉब कर रही थी और जेनिया सब कुछ समझ गई कि कुछ दिनों से वो चुप चुप कर कहाँ जाती रही। फैंग फैंग ने बताया कि मैं एक मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, मेरा एडमिशन भी यहाँ scholarship की वजह से हुआ और अपना बाकी का एक्सपेंस भरने के लिए मैंने यहाँ जॉब स्टार्ट कर दी। फिर जिनिया से बात करते हुए उसे उसके बॉस ने देख लिया और उसे जिनिया के सामने ही सुनाने लगी कि तुम यहाँ वेटरेस की जॉब कर रही हो या खुद ही मेहमान बनकर बैठ गई। अगर तुम्हारी यही हरकतें रही तो जो तुम्हारी बची कुची सैलरी है मैं वो भी काट दूँगी। जिनिया को तो उसकी बातें सुनकर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आया। फैंग फैंग से कहने लगी कि हम दोनों मिलकर पैसे बनाएँगे। उसे इंसिस्ट करती है कि इस इवल बॉस के पास जाकर अभी के अभी रिजाइन दे दो। इतना मोटिवेट करने पर फैंग फैंग भी रिजाइन देने के लिए चली गई और यहाँ जीनिया ने गुनन को किसी से बातें करते हुए सुना। वो लड़का गुनन से कह रहा था कि जैसा जैसा तुम्हें मैं कहता हूँ तुम्हें वैसा ही करना होगा, वरना तो तुम जानते हो ना कि तुम गु फैमिली के रियल वारिस नहीं हो। अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मैं तुम्हें और तुम्हारी मोम को घर से बाहर निकाल दूँगा। गुनन की उस लड़के से जान छुड़ाने के लिए जेनिया उसके पास जाकर उसकी गर्लफ्रेंड बनने की एक्टिंग करने लगी। उसे पहले तो इसका ये अजीब बिहेवियर समझ में नहीं आया, उसे बताने लगा कि ये मेरा भाई तेंग है। जिनिया ने बातों ही बातों में उसके ऊपर कॉफ़ी गिरा दी ताकि वो जल्द से जल्द यहाँ से दफ़ा हो जाए और उसकी ये ट्रिक काम कर गई। तैंग के जाने के बाद गुनन ने इसे मना कर दिया कि तुमने जो कुछ भी सुना इसके बारे में किसी को मत बताना और आज तुमने मेरी हेल्प की तो कभी ना कभी मैं भी तुम्हारी हेल्प कर दूँगा।
इस पर जीनिया बोली कि मुझे फिर कभी नहीं बल्कि आज ही तुम्हारी हेल्प चाहिए, मुझे स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन में इंटर होना है जिसके चेयरमैन तुम ही हो। फिलहाल वैकेंसीज अवेलेबल तो नहीं थी, मगर गुनन ने उसे इस बारे में कल कॉलेज में मिलने के लिए कहा। इधर फेंग फेंग ने जॉब से रिजाइन दे दिया और अब बड़ा मसला ये था कि वो दोनों मिलकर पैसे किस तरह कमाएंगे। नेक्स्ट मॉर्निंग जब क्लास खत्म हुई तो जीनिया ने क्लास में अनाउंस किया कि आज से मैं और फेंग फेंग यहाँ सर्विस बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं, यानी कि जिसने भी कैफे से जो कुछ भी मंगवाना हुआ हम दोनों उसके लिए लेकर आएंगे, पर इसके चार्जेस सिर्फ टू डॉलर्स होंगे। कोई भी उसकी बातों पर ध्यान नहीं दे रहा था। अब तो उसने स्पीकर पर अपनी रिकॉर्डिंग ही लगा दी, जिससे वही बैठा फू इरिटेट होने लगा जो कि रीडिंग कर रहा था। और जब जिनिया ने देखा कि वो कोई रीडिंग शीडिंग नहीं कर रहा बल्कि अपने फैंस के सामने पढ़ने की एक्टिंग कर रहा है, तो इस बात पर उसे लड़ने लगी। क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर लेना काफी मुश्किल काम है, इसलिए जिनिया ने पहले से ही गुनन की हेल्प ले रखी थी और हैंडसम से गुनन को ऑर्डर देता हुआ देखकर ऑब्वियस सी बात है कि बाकी सब भी उसे फॉलो करेंगे। बिल्कुल वैसा ही हुआ जैसे कि जिनिया ने प्लानिंग कर रखी थी। गुनन के ऑर्डर देने के बाद तो उन दोनों पर ऐसा रश लग गया कि बेचारे फू को भी कोई लिफ्ट नहीं करवाता। कुछ ही दिनों में इन दोनों का बिजनेस काफी अच्छे से चलने लगा और सिर्फ अपनी क्लास से ही नहीं बल्कि पूरे कॉलेज से ऑर्डर्स आने लगे। अगर ऐसे ही चलता रहा फिर तो ये दोनों काफी जल्द अमीर होने वाली है, मगर जीनिया के लिए सिर्फ ये बिजनेस भी काफी नहीं था। मजीद उसने एक और बिजनेस स्टार्ट कर दिया, फूफेंग के लिए लड़कियों के लव लेटर्स लेकर आना, जिसके उसने अलग से चार्जेस लगाए हुए थे। बेचारे फू को तो समझ नहीं आती कि किस तरह से इस लालची लड़की से जान छुड़ाए। ऊपर से टीचर ने इसका डेस्क मेट भी बना दिया। फिर उसे एक आइडिया सूझा कुछ टाइम के लिए जेनिया को कॉलेज से दूर भेजने का। उसे ऑर्डर दिया कि सभी क्लास फेलोज के लिए ड्रिंक लेकर आओ, साथ ही उसे पे भी किया। पर अगर चालाकी की बात की जाए तो जेनिया से ज्यादा चालाक तो वो कभी भी नहीं हो सकता। वो पैसे लेकर भी उसके सामने ही बैठ गई। इधर ऑनलाइन ही ऑर्डर देकर सबके लिए ड्रिंक मंगवा ली। इस तरह उसकी एनर्जी भी बच गई और पैसे भी कमा लिए। बेचारा फू जो अपना आई क्यू लड़ाकर उसे दूर भेजना चाहता था, मगर उस पर खुद ही बारी पड़ गया। इसके बाद इन सभी की स्विमिंग क्लास होने वाली थी, मगर फूफेंग ने इन्हें कभी भी स्विमिंग में ज्वाइन नहीं किया। हालांकि उसकी फैंस चाहती थी कि कोई ऐसा भी दिन आए कि हमें फू के साथ स्विमिंग करने का मौका मिल जाए, और उनकी ये बात जीनिया ने भी सुन ली। फिर फू के पास जाकर उससे पूछने लगी कि तुम स्विमिंग में हमें ज्वाइन क्यों नहीं कर लेते, और मजाक मजाक में उसे स्विमिंग करने के लिए पुश करने लगी। लेकिन फू तो ऐसा डर रहा था जैसे कोई बच्चा नहाने से डरता हो, और यहाँ जीनिया उस पर हंसते हंसते खुद ही स्विमिंग पूल में गिर पड़ी। ना तो जीनिया को स्विमिंग करनी आती है और जिस तरह उसे डूबता हुआ देखकर फू को एंजाइटी हो रही थी, ऐसा लगता है कि उसे भी स्विमिंग करनी नहीं आती। फू तो उसकी हेल्प किए बगैर भाग गया और यहाँ जीनिया की हेल्प यी यंग ने की, इवन के उसे अपना दोस्त बनने के लिए भी कहा। फेंग फेंग भी आज उससे पहली बार मिले, उसे अपना इंट्रोडक्शन करवाया जिसे यी यंग से सबसे ज्यादा डर लगता था। नेक्स्ट सीन में जीनिया अपने कमाए हुए पैसे गिनती है जो कि पूरा हफ्ता लगाने के बाद भी बहुत थोड़े से ही बने थे। फेंग फेंग के लिए तो ये पैसे उसकी सैलरी से भी कहीं ज्यादा थे, मगर जेनिया सोचने लगी कि इतने पैसों से तो सिर्फ मेरा एक्सपेंस भी पूरा नहीं होगा, फिर मैं कंपेंसेशन बनने के लिए फोर्टीन थाउजेंड डॉलर्स कहाँ से लेकर आऊं। अब उसने मजबूरन फूफेंग का असिस्टेंट बनने का फैसला कर लिया।
इसके अगले ही सीन में जेनिया ने अपना कंपेंसेशन भी पे कर दिया और सर से वादा भी कर लिया कि वो आइंदा इस तरह का कोई भी काम नहीं करेगी। यहाँ उसका आमना सामना एला से हुआ, जिससे ये खबर हो गई थी कि जेनिया फू के असिस्टेंट बन गई। उसे काफी धमकाते हुए फू से दूर रहने के लिए कहा, लेकिन जिनिया भी उससे कोई डरती वरती नहीं थी। कहने लगी पहले तो मैं सिर्फ उसकी डेस्क मेट थी, अब तो उसकी असिस्टेंट भी बन गई। तुम जो कर सकती हो कर लो, मेरी तरफ से तुम्हें खुली इजाजत है। दूसरी तरफ फू बड़ा इतरा रहा था कि आखिरकार जेनिया मेरे सामने झुक ही गई, और तो और उसने मेरे कॉन्सर्ट के सारे टिकट्स भी खुद ही खरीद लिए। बड़ा दावा करती थी ना कि मैं तुम्हारी फैन नहीं हूँ, पर उसे क्या पता था कि जेनिया ने उसके सारे टिकट्स खरीद कर उसे और महंगे बेच दिए। उसकी ये हरकत देखकर तो फू का दिल कर रहा था कि इसे अच्छे से सबक सिखा दूं, मगर गुनेन ने उसे रोक दिया ये कहकर कि आज उसे थोड़े से पैसे कमा लेने दो, आइंदा के लिए हम ऐसा होने नहीं देंगे। उसने जेनिया को माफ करके गुस्से का ये घूंट भी पी लिया, मगर जेनिया बाज आने वाली कहाँ थी। उसने तो अपनी सीट भी रेंट पे लगा दी। इस तरह उसे पैसे मिलते रहेंगे और फू के फैंस को उसके साथ बैठने का मौका मिल जाएगा। अब उसने अपनी लिमिट क्रॉस कर दी तो फू का गुस्सा करना भी तो जायज था। कहने लगा कितनी लालची बन गई हो और कितने पैसे कमाओगी। साथ ही सब लड़कियों को भगाकर उसे क्लियर कर दिया कि अगर तुम मेरी असिस्टेंट बनकर रहना चाहती हो तो आइंदा इस तरह कोई भी हरकत करते हुए मुझे नजर ना आओ। जेनिया भी उसके असिस्टेंट बनना तो नहीं चाहती थी, मगर फिलहाल उसके लिए यही बेटर है ये सोचकर चुप हो गई। इसके बाद फू भी उसके मजे लेने लगा, उसे अपने लिए पानी लाने को भेजता है और जब वो पानी ले आई तो कहने लगा बहुत ठंडा ले आई हो, ये कहकर वापस करवा दिया। और जब वो दोबारा लेकर आई तो बहुत ज्यादा गर्म होने का बहाना किया। क्लास स्टार्ट होने से जीनिया तो बच गई, मगर फू पर एक बड़ा बॉम्ब गिरा। टीचर ने सबके सामने बताया कि तुम्हारे पिछले टेस्ट में पूरी क्लास से कम मार्क्स है। सिर्फ यही नहीं बल्कि उसके प्रोग्रेस के लिए उसे जीनिया का ग्रुप मेट बना दिया ताकि जीनिया उसको अच्छे से पढ़ा सके। उस बेचारे को टेस्ट में कम मार्क्स आने से कहीं ज्यादा दुख तो इस बात का हुआ, लेकिन जेनिया बहुत बड़ी बनती रही कि हाँ हाँ मैं इसको अच्छे से पढ़ाऊंगी। इसके बाद टीचर ने बताया कि नेक्स्ट वीक हमारी वेलकम पार्टी होने वाली है, अगर तुम लोगों की कोई सजेशन है तो मुझे जरूर बताओ। इस पर सभी ने बताया कि हमें फू फेंग को सिंग करते हुए देखना है और सबके कहने पर फू भी इनकी बात मान गया। क्लास खत्म होने के बाद गुनन ने बताया कि हमने तुम्हें स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन में इंटर कर लिया है, मगर तुम्हारे इस ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करने की रीजन क्या है। जिनिया यहाँ इंटर होकर सिर्फ अपने डैड के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहती थी, मगर गुनन से बहाना किया कि वो कॉलेज की एक ब्राइट स्टूडेंट बनना चाहती है। इसके बाद जब उसने देखा कि डिवीजन की प्रेसिडेंट एला है तो उस पर तो जैसे बिजलियां गिरने लगी। इधर एला भी कहने लगी कि तुम्हें ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं, वन वीक का ट्रायल पीरियड तुम्हें पूरा करना होगा, अगर हमारे एक्सपेक्टेशन पर पूरा ना उतरी तो हम तुम्हें ऑर्गेनाइजेशन में नहीं रख सकते। फिर उसे हान के हवाले किया ये कहकर कि इसे इसके टास्क दो और साथ ही इस पर नजर रखो कि ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन में रहने के काबिल भी है या नहीं। हान भी कोई कम नहीं है बल्कि एला के चमचों में से एक था। उसे बताने लगा कि हॉल में कुछ चेयर्स पड़ी है जिसे तुम्हें शिफ्ट करनी होंगी। और जब बेचारी जीनिया ने जाकर देखा तो वो थोड़ी सी चेयर्स नहीं थी बल्कि पूरा हॉल ही भरा हुआ था। इसके बावजूद भी वो हार नहीं मानती, आखिर उसे अपने डैड के बारे में इंफॉर्मेशन भी तो चाहिए थी।
ये टास्क कंप्लीट करने के बाद उसे एक और टास्क दिया कि वेलकम पार्टी के लिए हमें जितनी भी चीजें चाहिए वो तुम्हें अकेले ही खरीद कर लानी होंगी। इतनी लंबी लिस्ट देने के साथ ही उसे थोड़े से पैसे दिए, ये कहकर कि हमारा बजट इतना ही है, तुम्हें खुद ही मैनेज करना होगा। नेक्स्ट सीन में क्लास खत्म होने के बाद जब जीनिया फू को पढ़ाने वाली थी तो वो पहले से ही सो चुका था। उठने के बाद भी उसका स्टडी करने का कोई दिल नहीं था। कभी बाथरूम जाने का बहाना करता है तो कभी वेलकम पार्टी की प्रैक्टिस करने का। और जब जीनिया ने उसे उसके लो ग्रेड्स के लिए डांट दिया कि एक तो तुम्हारे ग्रेड्स इतने कम है, ऊपर से तुम्हारे नखरे ही देख लो, तो वो गुस्सा होकर वहां से चला गया। इसके बाद यियंग को दिखाया गया जहां कॉलेज के एक लड़के ने सेम उसके जैसी जैकेट पहन रखी थी और वो तो देखकर इतना ज्यादा डर गया कि अपनी जैकेट वहीं पर फेंकते हुए भाग गया। वही उसने फू को एक गाना गाते हुए देखा जो कि उसने अपने पहले प्यार लिया के लिए लिखा था। वेलकम पार्टी के लिए उसे एक नया सॉन्ग चाहिए था और इतनी जल्दी वो एक नया सॉन्ग लिख भी नहीं सकता था, इसलिए उसने यही गाना गाने का फैसला किया। लेकिन ये बात शायद यियंग को अच्छी नहीं लगी और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के फिफ्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें फू को दिखाया गया जो कि प्रैक्टिस करने के लिए जा ही रहा था, मगर जीनिया उसको रोकते हुए कहने लगी कि फिलहाल तो तुम्हें मेरे साथ मैथ्स प्रैक्टिस करने के लिए जाना चाहिए, क्योंकि अगर अगले हफ्ते तुमने नीचे से टॉप कर लिया तो इससे मुझे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पे तुम्हारी पिक्चर जरूर लग जाएगी। फू भी अच्छे से जानता है कि वो मैथ्स में कितना ज्यादा वीक था और गाना गाना तो वैसे भी उसके बाएं हाथ का खेल था। प्रैक्टिस करने के लिए जीनिया के साथ क्लासरूम जाने लगा, लेकिन क्लासरूम तो इस वक्त बंद हो चुकी थी, इसलिए जीनिया उसे ग्राउंड लेकर जाने लगी, ये कहते हुए कि यहाँ हम अच्छे से पढ़ सकेंगे। पर वहां तो पहुंचते ही लाइट्स ऑन हो गई और काफी सारे लोग भी जमा थे, यानी कि जीनिया यहाँ उसे परफॉर्म करने के लिए लेकर आई थी और ये सब कुछ उसी का ही प्लान था। बिकॉज वेलकम पार्टी के लिए जो बजट पूरा नहीं हो रहा था वो जीनिया को कहीं ना कहीं से तो मैनेज करना ही था। बेचारे फू का दिल तो बहुत कुछ करने को चाह रहा था, मगर इतने सारे लोगों के सामने वो कर भी क्या सकता था सिवाय परफॉर्म करने के। इधर जेनिया ने हान से भी झूठ बोला कि मैं उसकी असिस्टेंट हूँ, मैंने सिर्फ उसे अपनी हेल्प करने के लिए कहा और वो आसानी से मान गया। अपनी इज्जत बचाते हुए फू जबरदस्ती परफॉर्मेंस देता है और नेक्स्ट मॉर्निंग हमें वेलकम पार्टी का सीन दिखाया गया। सारी प्रिपरेशंस काफी अच्छे से हो चुकी थी। गुनन ने भी इसके लिए जेनिया और हान दोनों को अप्रिशिएट किया। दूसरी तरफ फू थोड़ा सा सैड था क्योंकि वो ये वाला सॉन्ग रिलीज नहीं करना चाहता था, मगर उसे करना पड़ रहा है। फिर जब सिंगिंग करने के लिए स्टेज पर जाता है तो देखा कि वहां से माइक गायब था और यहाँ ऑडियंस में भी हलचल मच गई। जिनिया फौरन से भागते हुए स्टेज के बैक साइड पर चली गई। माइक ढूंढ ही रही थी कि वहां से किसी को भागते हुए देखा। ये कोई और नहीं बल्कि येयंग का ही चमचा है जो कि माइक यहाँ से चुरा कर लेकर जा रहा था और जेनिया उससे फाइट करके माइक लेने लगी। फिर फौरन से माइक लेकर पहुंची फू के पास, उसे परफॉर्मेंस स्टार्ट करने के लिए कहती है और तो और उसका माइक स्टैंड भी बन गई। फू ने ऑडियंस को बताया कि उसने कभी भी ये सॉन्ग रिलीज नहीं किया था और वो इसे एक स्पेशल पर्सन को डेडिकेट करना चाहता है। आफ्टर दैट सिंगिंग स्टार्ट कर दी जो कि काफी सैड सॉन्ग था। ऑडियंस को अच्छा लगने के साथ साथ रोना भी आ रहा था।
तो इधर जेनिया को भी फू इतना अच्छा तो कभी भी नहीं लगा जितना कि आज लग रहा है, और ये भी यकीनन उसके गाने का ही कमाल था। बट यीयंग को उसका ये गाना गाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा और वो गुस्से में जाकर उस लड़के को सुनाने लगा कि तुमसे एक काम भी अच्छे से नहीं होता। जबकि यहाँ फू भी इस गाने को रिलीज करने के बाद कुछ ज्यादा खुश नहीं था। नेक्स्ट सीन में जीनिया की टक्कर होती है फू से और आज तो ऐसे नर्वस हो रही थी जैसे उससे पहली बार मिली हो। दोनों ही एक दूसरे के रास्ते में खड़े हो गए और आखिरकार फू ने उसको उठाकर अपने सामने से हटाया। जीनिया तो इतना ज्यादा नर्वस हो गई कि वो यहाँ क्या करने आई थी वो भी भूल गई। इसके बाद फू उसके हाथ के बारे में पूछता है क्योंकि कल माइक लाते हुए उसे चोट लग गई थी और साथ ही बैंडेज लगाने को भी दिया। इसे तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये लड़का अचानक से इतना अच्छा कैसे बन गया। उसका मजाक भी उड़ाने लगी कि इस कार्टून का हेड तो बिल्कुल तुम्हारी तरह लग रहा है। फिर बैंडेज लगा के वही ब्रीथिंग सॉन्ग गुनगुनाने लगी जो कि फू ने गाया था और उसके पूछने पर कहने लगी कि मुझे तुम्हारा सॉन्ग इतना भी अच्छा नहीं लगा, बस बेख्याली में गुनगुना दिया। इसके बाद तो जिनिया को अपनी तबीयत ही कुछ ठीक नहीं लगती। उसे लगता है कि मेरी हार्ट बीट अचानक से काफी फास्ट हो जाती है, हालांकि स्पेशल तो मेरे साथ कुछ भी नहीं हुआ। इस पर फेंग फेंग ने कहा कि कहीं तुम्हें प्यार तो नहीं हो गया और जेनिया उस पर हंसते हुए कहने लगी कि तुम पागल तो नहीं हो गई, मैं और प्यार। पर यहाँ बेदहानी में उसने फूफेंग को काफी हैंडसम बना दिया था और तो और उसे हर जगह फू ही नजर आने लगा है। यूजुअली जेनिया अपनी कॉमिक बुक में उसके बारे में काफी बुरा भला लिखती थी, मगर आज उसको हैंडसम कहा और उसके बारे में काफी अच्छा लिखा। ये अकाउंट जीनिया ने अपने रियल नेम से नहीं बनाया, बस यहाँ फूफेंग को बुरा भला कहकर अपने दिल का बोझ उतार दिया करती थी। अगले सीन में हमें दिखाया गया कि फू का ये वाला सॉन्ग तो ट्रेंड कर ही रहा था, लेकिन इसकी वजह से उसके बाकी के सॉन्ग भी फेमस होने लगे। मैनेजर डैनियल भी इस बात से काफी ज्यादा खुश था और प्रेसिडेंट वोंग को भी बिजनेस करने का एक नया मौका मिला। डैनियल ने बताया कि और तो और ताओबिन जो तुम्हारे बारे में हर वक्त बुरा भला लिखता रहता था, इस सॉन्ग के बाद तो उसने भी तुम्हारे बारे में अच्छा लिखा। वैसे मुझे लगता है कि ये जरूर कोई लड़की ही होगी, तुम्हारी कोई फैन या पुरानी क्लास फेलो जिसे तुम पर क्रश हो। जबकि फू ने तो ना ये नाम कभी पहले सुना था और ना ही इस नाम की किसी लड़की को जानता है। नेक्स्ट सीन में हम जिनिया के चॉकलेट को चोरी होता हुआ देखते हैं तो दूसरी तरफ स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन मेंबर्स की मीटिंग चल रही थी। फिर जब मीटिंग खत्म होने के बाद सब लोग वहां से चले गए तो एला ने जिनिया को टॉर्चर करने के लिए उसे एक और काम दे दिया ताकि वो यहाँ बैठकर ओवर टाइम करे। इतने सारे आईडी कार्ड्स पर उसे स्टैंप लगाकर सब में डिस्ट्रीब्यूट भी करना था। ये करने के लिए तो वो मना नहीं करती, लेकिन कहने लगी कि मुझसे पंगा लेने का अंजाम तुम लोगों को भी बुरा ही मिलेगा। काम खत्म करने के बाद जब वो हॉस्टल वापस आई तो देखा कि फेंग फेंग की तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। उससे पूछा भी, मगर फेंग फेंग ने बताया कि मुझे सिर्फ आराम की जरूरत है, मैं जल्दी ही ठीक हो जाऊंगी। इसने भी उसे आराम करने के लिए छोड़ दिया, मगर फेंग फेंग तो सुबह कॉलेज में भी काफी सैड नजर आ रही थी। अब जिनिया उसके पीछे ही पड़ गई कि मुझे सच सच बताओ तुम्हें क्या हुआ है। इस पर उसने बताया कि मेरे डैड की सर्जरी होने वाली है जिसके लिए 2000 यंस चाहिए और मेरी फैमिली इतनी वेल्थी नहीं है कि 2000 यंस आसानी से अरेंज कर सके। जैनिया ने उसे रिलैक्स किया कि तुम परेशान नहीं हो, हम जल्दी ही इसके लिए कोई ना कोई सोल्यूशन ढूंढ लेंगे। दूसरी तरफ यहाँ नोटिस बोर्ड पे कुछ स्टूडेंट्स पिक्चर देखकर भाग जाते हैं और एला ने देखा कि ये तो उन्हीं तीनों की अगली पिक्चर्स लगी हुई थी।
ये कमाल भी जिनिया का ही था उन तीनों से अपना बदला लेने के लिए, लेकिन यहाँ उसे फैंग फैंग की हेल्प करने का आइडिया भी मिल गया। एक म्यूजिक वीडियो के लिए फीमेल लीड की जरूरत थी और जेनिया ने फैसला किया कि वो ये ऑडिशन देने के लिए जरूर जाएगी, जिसके बदले उसे 2000 यान मिल सकेंगे और वो फैंग फैंग की हेल्प करेगी। नेक्स्ट सीन में गुनन भी उससे पूछने लगा कि तुम वाकई ही ऑडिशन देने के लिए जा रही हो, और यहाँ फूफेंग तो कहने लगा कि मैं तो अभी ही तुम्हें जाने से मना कर रहा हूँ, बाद में जब रिजेक्ट हो गई तो मेरे सामने रोना धोना मत करना। इस पर जेनिया को तो काफी ज्यादा गुस्सा आया, उसको सुनाने लगी कि तुम्हारी असिस्टेंट होने का मतलब ये नहीं कि तुम मुझे हर काम से रोकते फिरोगे। इसके बाद जब वो ऑडिशन देने के लिए जाती है तो पहले तो रिसेप्शनिस्ट उसका ये हुलिया देखकर उसे कुछ खास अटेंशन नहीं देता। उसे फॉर्म सबमिट करवा कर वापस घर जाने के लिए कहा कि तुम्हें कॉल कर दिया जाएगा। और यहाँ एला भी उसको देखकर कहने लगी कि तुम्हें क्या लगता है तुम मुझसे ये मौका छीन लोगी, फूफेंग की इस म्यूजिक वीडियो में फीमेल लीड का रोल तो मेरा ही होगा। बेचारी जिनिया को तो ये बात भी अभी अभी ही पता चली कि इस म्यूजिक वीडियो में मेन लीड फूफेंग बनने वाला है। अब तो उसके लिए ये और भी ज्यादा चैलेंजिंग हो गया क्योंकि वो फू के साथ ये रोल प्ले नहीं करना चाहती, पर उसे फैंग फैंग की हेल्प करने के लिए पैसे भी तो चाहिए थे। काफी सोचने के बाद उसे एक आइडिया आया और वो अपना पहला रूप बनाकर ऑडिशन देने के लिए वापस आई। इस बार तो रिसेप्शनिस्ट सिर्फ उसे अटेंशन ही नहीं दे रहा था बल्कि उसकी तारीफ भी करने लगा। इसके बाद जब उनका ऑडिशन होने लगा तो जजेस ने बताया कि तुम्हें तुम्हारा बॉयफ्रेंड छोड़ गया है, अब इस पर तुम लोगों का रिएक्शन क्या होगा। सभी लड़कियां रो धोकर एक्टिंग करते हुए अपना रिएक्शन दिखाने लगी और यहाँ जेनिया इंटरनेट पर सर्च करती है क्योंकि वो बेचारी तो हमेशा सिंगल रही। पर जजेस को तो ये उसके एक्टिंग करने का तरीका लगा, उसे इतना ज्यादा पसंद किया कि इस रोल के लिए सेलेक्ट भी कर लिया। जिनिया को तो खुद भी यकीन नहीं आ रहा था और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के सिक्स्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें जेनिया को डैनियल से मिलते हुए दिखाया गया, जहां उसने अपना नाम भी शेनशिंग बताया। डैनियल को वो प्यारी लगने के साथ साथ इस रोल के लिए भी सूटेबल लगी, पर जेनिया को तो बड़ा गुस्सा आया क्योंकि इससे पहले वो हमेशा इसे अगली ही कहता था। उसे तो ये जानकर भी कोई खुशी नहीं हुई कि मेन लीड फूफेंग का होने वाला है, जो कि डैनियल के लिए बड़ी अजीब बात थी। इतना कुछ बताने के बाद जेनिया ने सिर्फ एक ही सवाल किया कि मुझे 2000 यंस कब मिलेंगे। इस पर डैनियल ने बताया कि जैसे ही हमारी वीडियो की शूटिंग खत्म होगी। इसके बाद क्लास में आकर फैंग फैंग से सॉरी की कि मैं रिजेक्ट हो गई, लेकिन तुम फिक्र नहीं करो, मैं कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लूंगी। यहाँ अपनी डायरी में लिखा हुआ देखा कि उसने स्मॉल बी नाम के लड़के को एक चॉकलेट सेल की थी, पर इस बारे में जेनिया को कुछ याद नहीं आता। दूसरी तरफ से गुनन भी आकर इसे रिलैक्स करता है कि कोई बात नहीं, अगर तुम रिजेक्ट हो गई फिर कभी ट्राई कर लेना। जबकि फू बोला मैंने तो इसे पहले ही जाने से मना किया था, अब मेहरबानी करके उन्हें ये पता लगने मत देना कि तुम मेरी असिस्टेंट हो, वरना मैं ही एम्बेरस हो जाऊंगा। और ये जितना ज्यादा तुम खाती हो ऐसा लगता है कि सिर्फ बेली ऑफ किंग का रोल ही अच्छे से प्ले कर सकोगी।
जेनिया भी उसे गुस्से में सुनाने लगी कि तुम तो अपनी बकवास बंद ही रखो। फिर उठते हुए उसके पाँव पर जोर से हिट किया। बोली, तुम्हें किसने कहा था मेरे नीचे अपना पाँव लाने को? तुम्हें नहीं पता कि यहाँ से किंग ऑफ द बेली गुजरने वाली है। गुस्से में क्लास से बाहर चली गई, जहाँ फू के फैंस उससे फू के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते थे, पर वो बोली कि आज उसका नाम मेरे सामने बिल्कुल भी मत लेना। पूछने लगी कि क्या किसी स्मॉल बी नाम के लड़के को तुम लोग जानते हो, जिस पर वो लड़की बोली कि ये नाम तो सिर्फ फूफेंग का ही निकनेम है। जेनिया भी सारा माजरा बहुत अच्छे से समझ गई और क्लास में आकर देखा तो फूफेंग फिर से चुपके से उसकी डायरी में अपना ऑर्डर लिख रहा था। जब जेनिया ने उसे पकड़ लिया तो वो इसे चुप रहने के लिए कहता है कि इस बारे में क्लास फेलोज को कुछ पता ना चले, क्योंकि कंपनी ने मेरी डाइट पर कुछ लिमिट्स लगा रखी है। जेनिया को तो उस पर बड़ा रहम आया कि क्या फायदा तुम्हारे इतने सारे फैंस होने का अगर तुम जंक फूड ही नहीं खा सकते तो। खैर एक शर्त रखी कि तुम्हें बिजनेस प्रमोट करने में मेरी हेल्प करनी होगी, तभी मैं तुम्हारे लिए ये सीक्रेट रखूंगी। लेकिन जब फू ने इसके लिए मना किया तो जेनिया इसके मस्के लगाने लगी कि देखो इस तरह तुम फिट भी रहोगे चाहे जितना मर्जी जंक फूड खाओ, और देखो ये चॉकलेट कितने मजे की है, अगर तुम मेरी बात मान जाओ तो मैं ये भी तुम्हें दे दूंगी। फू भी उसकी बात मान गया, ऑर्डर लेकर पहुंच गया क्लासेस में। लेकिन जब पैसे काउंट करने की बारी आती है तो फू से नहीं हो पाता, bcoz उस बेचारी की मैथ्स तो पहले से ही इतनी वीक थी और इससे पहले कि उसका इमेज खराब हो फौरन से भाग गया। जैसा भी था लेकिन फू की वजह से जेनिया का बिजनेस बहुत अच्छे से चलने लगा क्योंकि उसे एक्स्ट्रा टिप्स भी मिल जाया करती थी। इसके रिवार्ड में जेनिया ने बॉस बनकर उसे स्नैक्स दिए, मगर फू को अभी भी अपने बॉडी फिगर की थोड़ी फिक्र होती है। लेकिन जेनिया ने उसे काफी समझाया, उसे मोटिवेट किया कि देखो ऐसी लाइफ जीने का क्या फायदा जहां हम अपनी मर्जी से कुछ भी ना कर सके। जिंदगी जीने के साथ साथ उसे फिट रहने का तरीका बताती है और उसको सेटिस्फाई करने के लिए एक्सरसाइज भी करवाने लगी। बताती है कि मैं तुम्हारी असिस्टेंट हूँ, इसलिए आज से तुम्हारी फिटनेस की जिम्मेदारी भी मेरी है। वो भी बिल्कुल वैसा ही करता है जैसे जेनिया उसे करने को कहती रही, यानी कि लाइफ एंजॉय करने के साथ साथ अपने कैलोरीज भी बर्न करता गया। गुनन को भी देखकर समझ नहीं आती कि अचानक से इसे ये एक्सरसाइज करने का बुखार कैसे चढ़ गया। इसके बाद गुनन की टीम में रहकर बास्केटबॉल खेलना चाहता था, हालांकि बेचारा स्पोर्ट्स में जीरो है। फिर जब उसकी इतनी सारी फैंस उसे देखने के लिए आ जाती है तो उसमें भी अकड़ आ गई और शो ऑफ करके मैच खेलने लगा। गोल बनाने से पहले ही उसे इस मोटे को देखकर काफी ज्यादा डर लगा और उसके लिए तो इतना ही काफी था कि बॉल ऊपर तक फेंकी। बेचारा इतनी कोशिश करने के बावजूद एक गोल भी नहीं बना सका और उसकी फैंस उसे देखकर ऐसे खुश हो रही थी जैसे पता नहीं वो मैन ऑफ द मैच बन गया हो। मगर उसकी खराब परफॉर्मेंस पर जैनिया और फुफेंग को तो बड़ी शर्मिंदगी हुई। इसके बाद जैनिया को डैनियल की कॉल आई और उसे कल से शूटिंग पर आने के लिए कहा। ये सुनकर वो भी काफी ज्यादा खुश हो गई। नेक्स्ट सीन में शनशिंग बनकर शूटिंग पर आ गई, पर उसे इस बात का भी डर लग रहा था कि कहीं उसे कोई पहचान ही ना ले। लूजिंग भी उसे घूर घूर कर देखती है और यहाँ गुनन भी मौजूद था।
फिर जैसे ही उसने अपना स्कार्फ हटाया तो गुनेन ने उसे पहचान लिया कि ये वही लड़की है जिससे मैं चेंजिंग रूम में मिला था। उससे हेलो हाई करता है और यहाँ डैनियल ने शेनशिंग को फूफेंग से भी मिलवाया, पर यहाँ एला इन्हें अकेला बिल्कुल भी नहीं छोड़ती। और तो और हान भी उसे फ्लर्ट करने के लिए पहुंच गया जो कि हर वक्त उसे बुले करता रहता था। इसके बाद शूटिंग के दौरान एक सीन में उसे पियानो प्ले करना था, जिस पर एला ने कहा कि अगर तुम्हें प्ले करना नहीं आता तो मैं तुम्हें सिखा दूंगी। लेकिन वो तो आठ साल की एज में ही पियानो की मास्टर थी और अच्छा सा पियानो प्ले करके सबको हैरान कर दिया। जहां बाकी सब उसकी ये स्किल देखकर हैरान हो रहे थे, वहां एला को तो काफी ज्यादा जेलसी हुई। फूफेंग से बोली कि आज मेरी बर्थडे है और तुम शूटिंग पर आ गए, मुझे कुछ नहीं पता, बस तुम दोनों को मेरी बर्थडे सेलिब्रेट करनी होगी। इस पर फू ने उससे प्रॉमिस किया कि तुम घर जाकर आराम करो, हम दोनों शाम को बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए तुम्हारे पास आएंगे। इसके बाद डायरेक्टर उन दोनों को सीन समझा रहा था कि तुम लोगों को किस तरह की एक्टिंग करनी है और फू भी उससे पूछने लगा कि ये तुम्हारा फर्स्ट टाइम है, अगर तुम्हारा कोई क्वेश्चन है तो मुझसे कर सकती हो। शेनशिंग बोली कि तुम्हारे बारे में आर्टिकल्स पढ़ने के बाद मुझे ऐसा लगा कि तुम गर्ल्स के काफी अगेंस्ट हो। इस पर फू बोला कि ऐसी कोई बात नहीं, मैं यूजुअली लड़कियों के साथ इंटरेक्ट नहीं करता, लेकिन यहाँ वो जेनिया के बारे में बताने ही वाला था मगर कहते कहते रुक गया। डैनियल भी देखकर सोच रहा था कि ये लड़कियों से इतनी देर तक तो बात नहीं करता जिस तरह शेनशिंग से मुस्कुरा रहा है। तो इधर शूटिंग के दौरान जेनिया भी सोच रही थी कि वैसे तो ये हर वक्त मुझे टेस्ट करता रहता है और अब जब मैं प्यारी हो गई तो मुझसे दोस्ती करना चाहता है, सब्र करो तुम्हें भी मैं सबक सिखाती हूँ। सीन एक्ट करते हुए एंग्री बर्ड बनकर जोर से उसके पाँव पर हिट करती रही। बेचारे फू का तो ये सीन रिकॉर्ड करते हुए काफी बुरा हाल हो गया था, पर जेनिया को काफी मजा आया। शूटिंग खत्म होने के बाद जेनिया उसे अपने लिए पानी मंगवाती है और बिल्कुल वैसी ही टेस्ट करने लगी जैसे फूफेंग ने उसे एक बार किया था। कभी पानी ठंडा होने का बहाना करती है तो कभी गर्म, और फूफेंग भी जेंटलमैन बनकर उसकी बात मानता रहा। इसके बाद जो बची कुची शूटिंग थी वो भी कंप्लीट हो गई और एक अच्छी सी म्यूजिक वीडियो बनी। आफ्टर दैट फू ने उससे फ्रेंडशिप करने के लिए कहा और उसे अपने साथ वीचैट पर ऐड होने के लिए कहता है। चाहे जेनिया उसे गलत समझ रही थी मगर फू ये सब कुछ गुनन के लिए कर रहा था बिकॉज उसे शेनशिंग पसंद है। डैनियल ने आकर बताया कि बाहर काफी सारे फैंस जमा हो गए हैं, तुम्हारा निकलना मुश्किल है। इस पर जेनिया ने आइडिया दिया क्यों ना तुम लड़कियों वाली ड्रेसिंग करके निकल जाओ, उसे ना चाहते हुए भी एक बार फिर से करना पड़ेगा। इसके बाद डैनियल ने शेनशिंग को 2000 यंस दिए, ये कहकर के शायद तुम्हें ज्यादा जरूरत थी। यहाँ फैंस जो के फू के बाहर आने का वेट कर रहे थे तो वहाँ फू लड़की बनकर निकल गया। नेक्स्ट सीन में जेनिया ने वो 2000 यंस फेंग फेंग को देखकर उसकी हेल्प की, उसे बहाना लगाया कि ये मुझे फू ने दिए मगर तुम मुझसे इस बारे में कोई भी बात मत करना। वो दिल का बहुत अच्छा है पर वो नहीं चाहता था कि इस बारे में तुम्हें पता चले। वही ये दोनों किडनैप हो गई और किसी और ने नहीं बल्कि यी ने किया। ये लड़का कहने लगा कि फेटी इसने तो मुझे पहचान लिया, कहीं से ये भी पता ना चल जाए कि मैं ग्रेड फोर में हूँ। फैटी बोला चुप करो तुम, अब इसे ये मत बता देना कि हमारा बिग बॉस ग्रेड थ्री में है।
वैसे यियंग ने भी कितने बेवकूफ़ चमचे रखे थे। यहाँ यियंग आ जाता है जिसने बताया कि मैंने सिर्फ़ जेनिया को किडनैप करने के लिए कहा था, ये फैंग फैंग को क्यों ले आए? फैटी बोला कि दोनों साथ ही बैठी थी, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना buy one get one free हो जाए। उसकी इस बेवकूफ़ी पर उसे यियंग से काफ़ी ज़्यादा मार पड़ी कि तुमने तो मैकडोनल्ड ही समझ लिया था। इन दोनों से सॉरी की कि मैं तुम लोगों को हर्ट नहीं करना चाहता था, बस तुम्हारा यूज़ करके यहाँ फूफेंग को लाना चाहता हूँ। जेनिया बोली कि तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि वो मुझे रेस्क्यू करने के लिए यहाँ आएगा? भला उसे मेरी परवाह क्यों होने लगी? यियंग बोला, अभी दिखाता हूँ। फू को कॉल करके बताने लगा कि तुम्हारी प्यारी सी असिस्टेंट मेरे कब्जे में है। अगर तुम चाहते हो कि वो यहाँ से सेफली वापस चली जाए तो फ़ौरन से यहाँ पहुँच जाओ। फू गुस्सा होकर कहने लगा कि उसे कोई भी नुकसान मत पहुँचाना और भागकर उसकी तरफ़ जाता है। आफ्टर दैट यियंग वहाँ से जाते हुए फैटी को उन दोनों पर नज़र रखने के लिए कहता है और जैनिया के लिए उन्हें उल्लू बनाना कोई बड़ी बात नहीं थी। उन्हें अपनी बातों में लाकर यहाँ फंसाते हुए वहाँ से भाग गई। वो लोग तो इन्हें बुले करने का सोच रहे थे, पर जैनिया से पंगा लिया था तो अब भुगतना भी तो पड़ेगा। उनसे भागकर एक डेंजरस जगह पहुँच गई तो दूसरी तरफ़ उन्हें ढूंढते ढूंढते यहाँ फू भी पहुँच आया। इसी के साथ हमारा ये एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज़ के सेवन्थ एपिसोड की तरफ़। एपिसोड के स्टार्ट में हमें फू को दिखाया गया जो कि वहाँ पहुंचकर ये यंग से जेनिया के बारे में पूछ रहा था। वो बोला, बहुत जल्दी पहुँच गए तुम। ऐसा लगता है तुम्हें अपनी गर्लफ्रेंड की बहुत फ़िक्र हो रही थी। ऐसी फ़िक्र तुम्हें लिया की तो नहीं हुई? वो बोला, वो मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, उसे जाने दो और मेरी वजह से बेकसूर लोगों को परेशान मत करो, अगर तुम्हें कोई मसला है तो आकर मुझसे बात करो। यियंग को तो इतना ज़्यादा गुस्सा था, भड़कते हुए बोला कि लिया की जान तुम्हारी वजह से गई, तुम्हें ये एक्सेप्ट करना ही होगा। दूसरी तरफ़ से गुनन उसे ये फजूल बातें करने से मना करता है कि वो सिर्फ़ एक एक्सीडेंट था और उसमें फू की कोई भी गलती नहीं थी। कब तक तुम इस बात की सजा दूसरों को देते रहोगे? जबकि फू बोला, मैं अपनी गलती मानता हूँ, मैं अपनी सारी लाइफ में भी वो इंसिडेंट्स नहीं भुला सकता, पर इसमें जेनिया की क्या गलती? गुनिन भी उसे जेनिया को जाने देने के लिए कह रहा था तो इस पर ये उससे लड़ पड़ा कि तुम्हें तो सिर्फ़ दूसरों की हमदर्दियाँ समेटना आता है। फिर अपने दोस्त को मार खाता हुआ देखकर फू से भी नहीं रहा गया और उसको डिफेंड करने के लिए ये यंग से लड़ पड़ा। इस तरह उन दोनों की अच्छी खासी लड़ाई हो जाती है, खुद तो उसे काफ़ी मारा, लेकिन अपने पार्टनर से भी उसे मार पिटवाई। वही फैटी ने आकर बताया कि जैनिया हमें चकमा देकर हंटेड प्लेस के अंदर चली गई और मुझे गोस्ट से डर लगता है, इसलिए मैं उसे नहीं पकड़ सका। इस पर उसे येयंग से काफ़ी मार पड़ी और यहाँ फोर गुनियन भी उसे ढूँढने के लिए जाने लगे। उन्हें रोककर येयंग बोला कि अगर तुम चाहते हो जो आज हुआ वो दूसरी बार ना हो तो वो ब्रीथिंग सॉन्ग जो तुमने लिया के लिए लिखा कभी भी तुम्हारी जबान पर ना आए। दूसरी तरफ़ जेनिया और फैंग फैंग को हंटेड प्लेस के अंदर दिखाया गया, जहाँ फैंग फैंग को तो काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा था। बाहर जाने का रास्ता ढूंढते ढूंढते जेनिया और फंस गई और यहाँ फैंग फैंग जो कि पहले से ही इतना डरी हुई थी, अब तो उससे भी कुछ नहीं किया जा रहा।
जेनिया जब नीचे गिर जाती है तो वो बेहोश हो गई और एक बड़ा स्टोन उसके ऊपर गिरने ही वाला था, लेकिन सही टाइम पर फू ने आकर उसे बचा लिया। उसे अपने बैग पर उठाकर बाहर लाता है और इस बारे में तो वो जानता ही नहीं था कि यहाँ फैंग फैंग भी मौजूद है। येयंग उसे देखकर तंज करते हुए बोला कि इस बार तो तुम हीरो बन गए, लेकिन याद रखना कि मैं लिया की वजह से तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगा, बल्कि उस हर इंसान को जो तुमसे जुड़ा हुआ है। फू बोला, मैं वादा करता हूँ वो सॉन्ग नहीं गाऊंगा, लेकिन मेरी वजह से बेकसूर लोगों को नुकसान मत पहुंचाओ। जेनिया को लेकर वहां से चला गया और यहाँ येयंग को फैंग फैंग के बारे में याद आया तो उसे ढूंढने के लिए अंदर जाता है। वो काफी डरी सहमी अंदर बैठी हुई थी, उसके पाँव में भी मोच आ गई थी। येयंग ने उसे अपना हाथ दिया कि मुझ पर भरोसा रखो, मैं तुम्हें यहाँ से बाहर ले जाऊंगा। फिर उसे बाहर लाकर अपने साथ बाइक पर बिठाया, उसे खुद को होल्ड करने के लिए कहता है और सेफली हॉस्टल ले जाने लगा। इधर फू ने गुनन को कॉल करके बताया कि मैं जैनिया को ले आया हूँ और जैनिया भी होश में तो आ चुकी थी, पर वो बेहोश होने की एक्टिंग करती है क्योंकि उसे मजा आ रहा था। आज पहली बार फू ने उसकी जान बचाई। जब फू ने उसे नोटिस किया तो उसे ये एक्टिंग बंद करके उठने के लिए कहता है, फिर भी वो नहीं मानी तो फू ने उसे एक जोर की आवाज देकर उठाया। अभी भी वो ऐसे दिखा रही थी जैसे उसे कुछ नहीं पता कि वो यहाँ कैसे आ गई है। फू बोला कि बस बस इस एक्टिंग को संभाल कर रखो, फिर कभी काम आएगी। लेकिन उसके फेस पर चोट के निशान देकर जेनिया को अपनी छोड़कर उसकी फिक्र लग गई, जिस पर वो बोला कि मैं ठीक हूँ, तुम बताओ तुम ठीक हो ना। उसके रूड बिहेव करने पर फू खुद ही उसका फेस पकड़ कर देखने लगा कि ये ने तुम्हें कोई चोट तो नहीं पहुंचाई। एंड जेनिया बोली कि मैं ठीक हूँ या नहीं, इससे तुम्हें क्या लेना देना, वैसे भी तुम्हें क्या फर्क पड़ता है। वो कहने लगा इतनी टिड्डी सी होकर इतनी बड़ी बड़ी बातें करती हो, थोड़ी देर के लिए अपनी जबान बंद नहीं रख सकती। वो भी हार मानने वालों में से तो नहीं थी। बेंच पर खड़े होकर उसे अपने पास आने के लिए कहा। उसका फेस पकड़कर कहने लगी कि तुम्हें क्या लगता है अपनी हाइट की वजह से तुम मुझ पर रोब जमाते फिरोगे। फू उसे पकड़कर नीचे ले आया। जेनिया उससे लड़ने लग जाती है और इसी दौरान उसके पाँव में मोच आ गई। वो कहने लगी कि ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ, जबकि फू बोला कि आराम से बेंच पर बैठो, मुझे चेक करने दो, कितनी केयरलेस हो तुम। चेक करने के साथ साथ उसे बता रहा था कि मुझे यकीन नहीं होता इतनी अगली लड़की को पता नहीं आज मैंने कहाँ कहाँ ढूंढा। जेनिया को उसका अपने लिए केयर करना तो अच्छा लग रहा था, मगर ये बात सुनकर फिर से उससे लड़ने लगी। आफ्टर दैट उसे उठाकर अपने हॉस्टल ले जाने लगा और यहाँ एला तो खड़ी उसका वेट ही करती रह गई, ना तो वो आया और ना ही गुनन। अगली सुबह डैनियल को दिखाया गया जो कि इस म्यूजिक वीडियो को देखकर काफी ज्यादा खुश था, पर फू ने आकर बताया कि मैं इसे रिलीज नहीं करूंगा, फिर चाहे मुझे इसका सारा नुकसान खुद ही क्यों ना उठाना पड़े। डैनियल को भी उसका ये चिल्डिश बिहेवियर समझ में नहीं आता। यहाँ एला को जब पता चला कि रात को फू जैनिया के साथ था तो ये सुनकर उसे और भी ज्यादा गुस्सा आया। गुनन जो कि लाइब्रेरी में कुछ बुक्स देख रहा था और जेनिया उसके पास आकर उसे कुछ पूछना चाहती थी।
वो बेचारा तो इतना ज़्यादा डर गया, कहने लगा तुम आराम से भी तो पूछ सकती हो, इस पोजीशन में क्यों खड़ी हो गई हो। एंड जेनिया ने उसे अपना इंजर्ड लेग दिखाया कि अगर इस तरह खड़ी नहीं होंगी तो फिर मैं गिर जाऊंगी ना। उससे पूछने लगी कि मैं लिया के बारे में जानना चाहती हूँ कि आखिर वो कौन है। कल येयंग उसका नाम लेकर काफी ज्यादा गुस्सा हो रहा था। गुनन पहले तो सोचने लगा, फिर बताया कि मैं ज्यादा कुछ तो नहीं बता सकता, लेकिन लिया के जाने के बाद ना तो फू वैसा रहा जैसे वो पहले हुआ करता था और ना ही येयंग। अगर इस बारे में तुम्हें कुछ और जानना है तो फूफेंग से पता करो। नेक्स्ट सीन में वो अपनी लंगड़ी टांग लेकर फू के पास आई जो कि क्लास में बैठा वीडियो गेम खेल रहा था और उसे देखने के बाद उसकी टांग के बारे में पूछने लगा। जैनिया ने बताया कि अब ठीक हूँ और कुछ ही दिन में ये पटिया शटिया भी उतर जाएंगी। वैसे तुम्हें बता दूं कि आज हम मैथ्स प्रैक्टिस नहीं करेंगे, बल्कि मुझे तुमसे कुछ और डिस्कशन करनी है। इसके बाद प्रोजेक्टर पर उसे येयंग की वीडियो लगाकर बता रही थी कि उसे उसके के पर पनिश कैसे किया जाए। ये देखकर तो फू ने फौरन से मना कर दिया कि मैं उसे किसी किस्म का बदला नहीं लेना चाहता और ना ही तुम उसे कुछ कहोगी, बिकॉज उसने जानबूझकर तुम्हें हर्ट नहीं किया। इस पर जैनिया भी उससे गुस्सा हो गई कि तुम्हें समझ नहीं आ रहा, वो बार बार तुम्हें टारगेट करने की कोशिश कर रहा है और पता नहीं वो लिया नाम की लड़की कौन है जिसका बदला वो तुमसे लेना चाहता था। अब लिया का नाम सुनकर तो फू भी उस पर गुस्सा होने लगा कि तुम अपने काम से काम रखो और मेरे हर मैटर से दूर रहा करो। इतना ज्यादा रूड बिहेवियर तो फू ने आज से पहले कभी भी किसी के साथ नहीं किया। जैनिया को भी इस बात का अंदाजा हो गया कि कुछ ना कुछ बड़ा जरूर है जो वो इतना ज्यादा गुस्सा हो गया। फिर उसके बारे में स्केचेस बना के अपने दिल का बोझ हल्का किया। गुने ने उसके ये स्केचेस फू को दिखाता है कि देखो जरा ताओबी ने तुम्हें कितना बेचारा सा बना दिया है जो हर किसी की मार शौक से खाता हो। फू बोला ये जो भी है बस एक बार मेरे हाथों लग जाए फिर देखना मैं इसे कैसे मजा चिकाता हूँ। जबकि गुनन बोला कि मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि जेनिया के अलावा तुम्हें कोई और भी सताने की हिम्मत करेगा। आफ्टर दैट जेनिया उससे नाराज होती है, उससे बात नहीं करती। इवन के जब टीचर ने फू से क्वेश्चन किया तो तब भी जेनिया ने उसकी हेल्प नहीं की। ऑर्डर्स भी स्टूडेंट्स तक खुद ही ले जाने लगी, उसे ये कहकर कि मुझे तुम्हारी कोई जरूरत नहीं, बस मुझसे दूर रहो। आफ्टर दैट फू ने शनशिंग को मैसेज किया कि मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, हमारा मिलना बहुत जरूरी है। अगले सीन में हम इन दोनों को साथ देखते हैं जहाँ फू ने पहले तो उसकी तारीफ की कि तुम बहुत प्यारी लग रही हो, इसके बाद उसके लिए रेस्टोरेंट की स्पेशल डिश ऑर्डर करवाई, लेकिन उसके खाने का तरीका देखकर फू को जेनिया याद आई जिसके बारे में वो आज भी बताते बताते रुक गया। इसके बाद उसे म्यूजिक वीडियो के बारे में बताया कि मैं उसे रिलीज नहीं करना चाहता क्योंकि अगर मैं रिलीज भी करूं तो किसी की फीलिंग्स हर्ट होंगी। शैनशिंग इस बारे में सुनकर कुछ ज्यादा हैरान नहीं हुई, कहने लगी अगर तुम मुझे इस बारे में नहीं बताना चाहते तो कोई बात नहीं, मैं जानती हूँ तुम्हारी अपनी रीजंस होंगी। बट फू ने उससे नहीं छुपाया, उसे बताता है कि ये सॉन्ग मैंने एक स्पेशल लड़की के लिए लिखा था, आज से तीन साल पहले एक कार एक्सीडेंट में उसकी डेथ हो गई। मैं इस सॉन्ग को रिलीज करके वो पेनफुल मेमोरीज दोबारा से फील नहीं करना चाहता। शैनशिंग ने उसे ये बात बताने पर थैंक यू किया, जिस पर वो बोला कि कोई बात नहीं, हम दोनों दोस्त हैं। वहां से जाने के बाद वो सोच रही थी कि जब मैं जहनिया थी तो तुमने मुझे इंटरफेयर करने से मना कर दिया, और जब मैं शनशिंग बन गई तो तुमने मुझे इतनी आसानी से बता दिया। इसका मतलब तो यही हुआ कि तुम सिर्फ अट्रैक्टिव लड़कियों के साथ ही दोस्ती करना चाहते हो। नेक्स्ट सीन में क्लास में बैठकर गुनन को मैसेज करके उससे एडवाइस लेती है कि मेरा एक दोस्त है, उसने मुझे अपना सीक्रेट नहीं बताया पर एक स्ट्रेंजर को आसानी से बता दिया। वही फू से देखने लगा कि आखिर ये कर क्या रही है एंड जेनिया ने भी उसे ये तांका झांकी करने पर डांट दिया। कहने लगी तुम होते कौन हो मुझसे पूछने वाले, खुद तो मुझे इंटरफेयर करने से मना कर रहे थे। वैसे जेनिया को कुछ इस बात का भी गुस्सा था कि वो मुझे अपना दोस्त तो कहता है पर अपने सीक्रेट्स नहीं बता सकता, ये कैसी दोस्ती हुई भला। गुनन को भी उन दोनों की ये लड़ाई काफी फनी लगती है और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के एट्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि एला अपनी फ्रेंड्स के साथ जेनिया के पास आती है, उसे कहती है कि हमने तुम्हें पहले अच्छे से ट्रीट नहीं किया, उसके लिए हमें माफ कर दो, लेकिन आज से हम तुमसे दोस्ती करना चाहते हैं, बल्कि हम तुम्हारे इस बिजनेस को भी एक्सटेंड करने में तुम्हारी हेल्प करेंगे। जेनिया को वैसे इनका ये अचानक से बदला हुआ रवैया समझ तो नहीं आता, पर जब वो दोस्ती करना चाहती थी तो जेनिया भी पीछे नहीं हटी। इसके बाद एला ने अपनी क्लास में आकर अपनी क्लास वालों को वो स्नैक्स खिलाए जो कि उसने जेनिया से खरीदे। खाते साथ ही उसे स्टमक एक होने लगा और जब देखा तो वो सारे प्रोडक्ट एक्सपायर्ड थे। वैसे ये भी एला की ही प्लानिंग थी। फिर वो प्रोडक्ट लेकर जेनिया के पास वापस आ जाती है, उसे वापस करते हुए कहने लगी कि तुम्हें शर्म नहीं आती, हम तुमसे दोस्ती करना चाहते थे और तुमने हमें एक्सपायर्ड प्रोडक्ट भेजा। जेनिया ने उसे बताया भी कि तुम्हें जरूर गलत फहमी हो गई होगी। उसे क्लियर करने की कोशिश करती है पर अब तक तो एला ने सभी स्टूडेंट में ये बात फैला दी थी। नेक्स्ट सीन में वो दोनों ही इस बात को लेकर काफी ज्यादा परेशान थी और जेनिया को इस बात का शक भी हुआ कि एला वैसे तो इतने अच्छे से बिहेव नहीं करती जितना अच्छे से वो आज कर रही थी। अगली सुबह जेनिया ने उसी रिटेलर को कॉल की जिससे उसने ये सारे प्रोडक्ट्स लिए थे। उसे बताती है कि मैं कुछ ही देर में आपसे मिलने आ रही हूँ। यहाँ फू भी खड़े उससे बात करना चाहता था पर जेनिया तो उससे इतने बुरे तरीके से पेश आई जैसे वो अभी ही इसे खा जाएगी। अभी भी उसे इस पर काफी ज्यादा गुस्सा था और फू बेचारा कहने लगा कि मैं तो बस यहाँ ये पूछने के लिए आया था कि कहीं तुम्हें मेरी हेल्प की जरूरत तो नहीं। वो बोली अपनी ये गुड इंटेंशंस अपने पास रखो, जैसे तुमने मुझे मना किया था ना इंटरफेयर करने से, ऐसे मेरे कामों में भी इंटरफेयर मत करो। अब फू को भी उसके इस बिहेवियर पर काफी गुस्सा आया, कहने लगा हाँ हाँ मैं तो जैसे मरा जा रहा हूँ तुम्हारी हेल्प करने के लिए। नेक्स्ट सीन में जेनिया फेंग फेंग को बताती है कि रिटेलर के पास तो सभी प्रोडक्ट सेम एक्सपायरी डेट के थे और हमारी ऑर्डर रिसिप्ट्स भी कहीं खो चुकी, अब हम कैसे पता लगाए। उन दोनों की ये बातें यहाँ फूफेंग ने भी सुन ली। नेक्स्ट सीन में वो सिक्योरिटी रूम आता है अपनी क्लास की सीसीटीवी रिकॉर्डिंग चेक करने के लिए। वैसे ये रिकॉर्डिंग चेक करना अलाउ नहीं थी पर वो लड़का फूफेंग का फैन निकला, इसलिए उसे फू की बात माननी ही पड़ी। सारी रात जाकर उसने वो रिकॉर्डिंग देखी, यहाँ तक कि उसकी आंखें भी सूज गई थी, पर गुनन के पूछने पर उसे पता लगने नहीं देता।
सिर्फ इतना बताया कि रात के अंधेरे में किसी ने हमारी क्लास में जाकर जेनिया के प्रोडक्ट्स चेंज कर दिए थे ताकि उसे फंसा सके। तुम ये रिकॉर्डिंग सबको दिखाकर उसे इनोसेंट प्रूफ करवा देना, पर प्लीज जेनिया को इस बारे में मत बताना कि ये रिकॉर्डिंग मैंने निकलवाई। गुनन बोला कि एक तो अभी तक मुझे तुम दोनों का रिलेशनशिप समझ में नहीं आया, वैसे तो इतना लड़ते रहते हो और जब हेल्प करने पर आओ तो अपनी हदें ही पार कर देते हो। नेक्स्ट सीन में गुनन ने वो रिकॉर्डिंग सबको दिखाकर बताया कि जेनिया को फंसाने की कोशिश की गई और इसके पीछे किसका हाथ है हम ये भी जल्दी पता लगा लेंगे। इस पर जेनिया तो बड़ी खुश हो जाती है और एला को अपनी फिक्र होने लगी। इसके बाद क्लास में टीचर फू के पास आती है, उसे फौरन से अपने ऑफिस में आने के लिए कहा, जबकि जेनिया को इस बात का अंदाजा पहले से ही था कि जरूर उसके टेस्ट में गंदे मार्क्स आए होंगे हमेशा की तरह। गुनन को बताया कि मैं और फैंग फैंग तुम्हें थैंक यू कहने के लिए डिनर ट्रीट करना चाहते हैं, इसलिए मना मत करना। अगले सीन में हमें दिखाया गया कि एला ने हिस्ट्री रूम की सफाई की जिम्मेदारी जेनिया के हवाले कर दी सिर्फ उसे टॉर्चर करने के लिए, और तो और उसने डोर भी बाहर से लॉक कर दिया। पर यहाँ उसका सामना फू से हुआ और दोनों ही अचानक से एक दूसरे को देखकर काफी ज्यादा डर जाते हैं। फू ने उसे चुप कराया, उसे बताया कि मुझे यहाँ टीचर ने हिस्ट्री बुक्स रीड करने के लिए भेजा था। फिर जब वहाँ से जाने लगा तो उसे पता चला कि वो दोनों तो यहाँ फंस चुके हैं और जेनिया मजे मजे से बुक्स रीड करते हुए अपने पेरेंट्स की इन्फॉर्मेशन लेना चाहती थी। यहाँ उसे पता चला कि उसकी टीचर भी उसके पेरेंट्स के बारे में जानती थी, इसलिए उसने डिसाइड किया कि मैं मजीद इन्फॉर्मेशन अपनी टीचर से लूंगी। फिर यहाँ चूहे को देखकर ऊंचा ऊंचा चिल्लाने लगी, बेचारे फू को भी साथ डरा दिया और तो और उसके बैग पर चढ़ जाती है। उसने इसे काम डाउन किया, बताया कि सिर्फ मेरी तरफ देखो, अपने हेडफोन्स भी पहनाए। जेनिया भी अब उसके आंखों में देखते हुए पीसफुल फील कर रही थी। उसे बताया कि मैं मजीद यहाँ नहीं रुकना चाहती, प्लीज मुझे यहाँ से बाहर ले जाओ। फू ने गुनन को कॉल करके उसे यहाँ बुलाया और एला की प्लानिंग तो उसी पर ही भारी पड़ गई। फिर जब जेनिया ने गुनन से हेल्प मांगी कि मेरा हाथ पकड़कर मुझे लेकर जाओ, मुझसे नहीं चला जा रहा, तो इस पर फू को काफी ज्यादा गुस्सा आया कि उसने मेरे बजाय गुनन से हेल्प मांगी। अगली सुबह जेनिया गुनन के साथ बाहर आई थी उसे थैंक यू करने के लिए, और गुनन भी उसे बता देना चाहता था कि वो रिकॉर्डिंग मैंने नहीं बल्कि फूफेंग ने निकलवाई थी। पर जब फू ने उन दोनों को साथ देखा तो वो फिर से जेलस हो गया। गुनन ने उसे और एला को अपने पास बैठने के लिए कहा तो इस पर जेनिया फौरन से बोली बिल्कुल नहीं, बाकी जगह खत्म तो नहीं हो गई, कहीं और जाकर बैठ जाओ, वैसे भी मैं और गुनन कुछ प्राइवेट बात करना चाहते हैं। अब तो जानबूझकर भी फू वहाँ से नहीं जाता और जेलस के मारे उसके पास बैठ गया। जेनिया ने उन दोनों को बताया कि मैंने ही यहाँ गुनन को इनवाइट किया था उसे थैंक यू करने के लिए। इसके बाद जब वो सभी ड्रिंक करने लगे तो फू ने जेनिया को ड्रिंक करने से मना किया और गुनन बोला कि जेनिया के लिए मैं ड्रिंक कर लेता हूँ। अब ये तो उसे और भी ज्यादा बुरा लगा, वो भी एला के लिए ड्रिंक करने लगता है। हालांकि उसे थोड़ी सी ड्रिंक भी बर्दाश्त नहीं होती और उसने इतनी ज्यादा कर ली। एला के जाने के बाद गुनन ने जेनिया को बताया कि वो सीसीटीवी रिकॉर्डिंग मैंने नहीं बल्कि फू ने निकलवाई थी क्योंकि वो तुम्हारी हेल्प करना चाहता था। इस पर जेनिया को भी बुरा लगा कि उसने मेरी हेल्प करनी चाहिए और मैंने उसे कितनी बुरी तरह से बिहेव किया। उसके जाने के बाद जब फू जेनिया के बारे में पूछता है तो गुनन ने बताया कि वो तो स्कूल वापस चली गई और वो भी उसके पीछे आने लगा ये कहकर कि मुझे उससे बात करनी है।
उससे तो ठीक से चला भी नहीं जा रहा था और यहाँ स्कूल पहुंचकर गुनन को वॉलीबॉल के लिए चैलेंज कर दिया। इतना अच्छा तो उसने आज से पहले कभी भी नहीं खेला जितना अच्छे से वो आज रंग होकर खेल रहा था। गुनन हैरान होने के साथ साथ उसके साथ खेलते खेलते भी थक गया। इसके बाद वो गर्ल्स हॉस्टल चला गया। सबके डोर पर नॉक करते हुए जेनिया को ऊँची ऊँची आवाजें लगा रहा था, जबकि जेनिया को लगा कि शायद यहाँ कोई लड़का आकर किसी लड़की को प्रपोज करने वाला है, चलो जरा हम भी देखें मजा आएगा। जब यहाँ कर देखा तो वो तो फू था जो स्पीकर में उसे ऊँची ऊँची आवाजें लगा रहा था। जेनिया इसके पास आकर इसे डांटने लगी कि तुम रात के इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो। वो बोला, आराम से बोलो, किसी को पता लगने ना दो कि मैं यहाँ आया हूँ, मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता था। जेनिया ने उससे पूछने के लिए कहा और वो बोला कि तुम्हारा उस गुनन और हान से क्या रिलेशनशिप है। जेनिया कहने लगी, क्या मतलब है तुम्हारा, वो दोनों सिर्फ मेरा बिजनेस एक्सटेंड करने में मेरी हेल्प कर रहे हैं। इस पर फू ने उसे अपना वॉलेट, अपना सब कुछ निकाल के दे दिया कि तुम्हें पैसों की जरूरत है ना, ये देखो मेरे पास बहुत है, तुम सारे रख लो, लेकिन क्या तुम प्लीज उन दोनों को मेरी खातिर नहीं छोड़ सकती, क्योंकि तुम सिर्फ मेरी हो। उसे किस भी करने ही वाला था लेकिन लकीली बच गई। एंड टाइम पर गुनन भी पहुंच जाता है उसे संभालने के लिए। कहने लगा कि फू ड्रंक था, मुझे बता रहा था कि तुमसे कुछ जरूरी बात करना चाहता है, क्या इसने तुम्हें कुछ बताया? बट जेनिया ने फू की कही हुई बातें गुनन को नहीं बताई और उसको यहाँ से ले जाने के लिए कहा। इसके बाद हमें अगली सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ क्लास के सभी स्टूडेंट्स इन दोनों के बारे में बातें कर रहे थे और जेनिया तो बेचारी इतनी ज्यादा एम्बेरस थी कि उन्हें कुछ कह भी नहीं पा रही। वही फू भी आ जाता है, उसे भी अपने रात के किए हुए सारे कारनामे याद थे। इन सबको इग्नोर करते हुए अपनी सीट पर चला गया। जेनिया के लिए भी उसे फेस करना मुश्किल हो रहा था, उसके साथ भी नहीं बैठना चाहती, पर क्या करती जब उसकी सीट ही यही है। उसे उसका दिया हुआ वॉलेट पकड़ाया और दोनों ही फौरन से अपने अपने कामों में बिजी हो गए। दूसरी तरफ से गुनन उनके लिए ब्रेकफास्ट लेकर आता है। फू से कहने लगा कि स्टडी पर फोकस करना अच्छी बात है, लेकिन तुमने बुक उल्टी पकड़ी हुई है। जबकि जेनिया ने तो एम्बेरस के मारे अपनी पूरी बुक पर ही कलर कर दिया। फिर फू इशारों इशारों में गुनन को यहाँ से दफा होने के लिए कह रहा था और वो भी उसकी बात समझ गया। नेक्स्ट सीन में हमें डैनियल को दिखाया गया जो जेनिया को वो पिक्चर दिखा रहा था जो कि कल रात ली गई थी। बताता है कि मैं जानता हूँ फू इतनी अगली लड़की को पसंद तो नहीं कर सकता, पर तुम दोनों की इस लड़ने झगड़ने से मीडिया वाले क्या सोचेंगे। अब बाकी सब तो ठीक था, लेकिन डैनियल ने जेनिया को अगली कहकर अपनी लिमिट ही पार कर दी, इसलिए जेनिया भी उससे लड़ पड़ी। खैर डैनियल ने मजीद बताया कि कल फू की मीडिया कॉन्फ्रेंस है और तुम दोनों को सबके सामने फ्रेंडली बिहेव करना होगा ताकि सबको लगे कि तुम सिर्फ उसके असिस्टेंट हो, इसके अलावा और कुछ भी नहीं, और खबरदार अगर तुम दोनों दोबारा लड़े तो। इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के नाइन्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि डैनियल फू को समझा रहा था कि लास्ट टाइम भी तुमने म्यूजिक वीडियो को रिलीज करने से मना कर दिया था, अब तुम्हें एक नया मौका मिला है शूटिंग करने का, तो इसको हाथ से जाने मत देना। और वैसे भी बॉस ने इसके लिए काफी हार्ड वर्क किया है। फू मानने वाला तो नहीं था, पर जब डैनियल ने बताया कि जेनिया भी तुम्हारे साथ जाएगी तुम्हारी असिस्टेंट बनकर, तो इस पर वो फौरन से राजी हो गया। नेक्स्ट सीन में हमें इन्हें शूटिंग पर जाते हुए दिखाया गया। डैनियल भी इनके साथ जाने वाला था, पर अचानक से बॉस की कॉल आ गई, इसलिए उसको यही रुकना पड़ा। बट जाने से पहले इन दोनों को समझा दिया कि अगर तुम दोनों हम्बल रहोगे, फ्रेंडली बिहेव करोगे तो कुछ भी बुरा नहीं होगा। इसके बाद जाते हुए रास्ते में जेनिया ने फू से पूछा कि वो जो कल रात तुम हमारे हॉस्टल में आए थे और तुम जो बता रहे थे कि मैं, अब इससे पहले कि जेनिया अपना सेंटेंस कंप्लीट करती, फू फौरन से बोला मैंने तुम्हें यही कहा था कि तुम सिर्फ मेरी असिस्टेंट हो, ज्यादा खुशफहमियां पालने की जरूरत नहीं और ना ही मुझे एम्बेरस करो। जेनिया के लिए भी ये मानना थोड़ा मुश्किल था कि आधी रात को तुम मुझे सिर्फ ये बताने के लिए आए थे। शूटिंग लोकेशन पर पहुंचने के बाद काफी सारे रिपोर्टर्स उसके सामने आ जाते हैं और सभी सिर्फ एक सवाल पूछ रहे थे कि तुम्हारा जेनिया से क्या रिलेशनशिप है। फू उनके इस सवाल को इग्नोर करके शूटिंग के बारे में बात करना चाहता था और यहाँ जेनिया बताने लगी कि क्या तुम लोगों को लगता है कि फू मुझ जैसी अगली लड़की को सेलेक्ट करेगा, मैं सिर्फ इसकी असिस्टेंट हूँ, इससे ज्यादा और कुछ भी नहीं। फिर फू को उन लोगों से बचाते हुए वहाँ से ले गई। डायरेक्टर ने उसे शूटिंग करने के लिए स्क्रिप्ट पकड़ाई, मगर सीन रिकॉर्ड करने में अभी टाइम था, इसलिए दोनों को वही बैठकर वेट करना पड़ा। इतना टाइम वेट करने के बाद जेनिया से और वेट भी नहीं किया जा रहा। वो स्टाफ से पूछती है कि और कितना टाइम बाकी है, यहाँ कोई हीटर भी नहीं है, इतनी ठंड है तो हम कैसे वेट करें। जबकि फू जानता था कि शूटिंग के दौरान ऐसी बातों को झेलना कोई बड़ी बात नहीं। उसने जेनिया को अपना कोट पहना दिया ये कहकर कि मुझे ठंड नहीं लग रही, और वैसे भी किसी को ये तो ना लगे ना कि मैं अपनी असिस्टेंट से अच्छे से बिहेव नहीं करता। मजीद वेट करने के बाद फू की टर्न आ जाती है और स्टाफ ने आकर बताया कि तुम्हारे सीन्स में थोड़ा चेंज आ गया है, अब तुम्हें स्विमिंग पूल में कूदना होगा। उस बेचारे को तो वैसे भी स्विमिंग करनी नहीं आती और स्टाफ से ये सुनने के बाद तो उसकी जैसे जान ही निकल रही थी। ना चाहते हुए भी उसे ये सीन रिकॉर्ड करना पड़ा। यहाँ खड़ी जेनिया को भी उसके लिए काफी बुरा लग रहा था और सिर्फ एक बार नहीं बल्कि उसे ये सीन कई बार रिपीट करवाया गया। जेनिया फौरन से उसके पास जाती है, टॉवल से सुखाने में उसकी हेल्प करने लगी और बताया कि मुझे लगता है ये लोग ये सब कुछ जानबूझकर कर रहे हैं। इसके बावजूद भी फू ने उसे यहाँ तमाशा बनाने से मना किया, बट जेनिया ने डायरेक्टर के पास जाकर बताया कि फू की जगह ये वाला स्टंट मैं प्ले करना चाहती हूँ। फिर फू को भी समझाया कि तुम फिक्र नहीं करो, मैंने स्विमिंग सीख ली है, मैं ये वाला स्टंट अच्छे से कर लूंगी। फिर सीन रिकॉर्ड करती है और उसे भी फू की तरह ये वाला सीन कई बार रिपीट करना पड़ा। अब तो फू को भी इस बात का यकीन हो गया था कि शायद डायरेक्टर जानबूझकर जेनिया को इरिटेट करना चाह रहा है। इतनी बार कोशिश करने के बाद उसने फाइनली कर दिखाया, पर अब उसका सारा मेकअप जा चुका था और वो बिल्कुल शनशिंग की तरह लग रही थी, इसलिए वो फू को भी अपने पास आने नहीं देती। यहाँ सीन शिफ्ट होकर फेंग फेंग पर आता है, जो कि एक रेस्टोरेंट में पार्ट टाइम जॉब कर रही थी और वही कुछ बैड बॉयज उसे छेड़ने लगे। जब यिंग ने देखा तो फेंग फेंग को वहाँ से जाने के लिए कहा, सिर्फ अपना नाम बताने की देर थी कि वो लड़के भी खुद ब खुद वहाँ से भाग गए। रास्ते में कोई और उसे परेशान ना करे इसलिए उसने कहा कि मैं खुद ही तुम्हें घर छोड़ आता हूँ। यहाँ जब उसके डैड ने इन दोनों को साथ देखा तो यिंग को भी डिनर पर इनवाइट कर दिया, जबकि फेंग फेंग को इस बात की हेजिटेशन हो रही थी कि यिंग तो एक रिच फैमिली से है, पता नहीं उसे हमारे घर आना अच्छा भी लगेगा या नहीं। पर यिंग उनके साथ डिनर करते हुए काफी कंफर्टेबल लगा, बिल्कुल ऐसे ही जैसे आज पहली बार उसे फैमिली वाली फीलिंग्स आई हो। अगली सुबह हम जैनिया को देखते हैं जिसे फू ने एक सीक्रेट जगह बुला लिया था, उसे सिर्फ ये पूछने के लिए कि तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना। उसे भी सुनकर जरा अजीब लगा कि फू इस तरह का बिहेव क्यों कर रहा है, वैसे तो वो हर बार डायरेक्टली ही कह देता था। फिर फू ने उसे ऊपर बुलाया, एक नई जगह दिखाई, उसे थैंक यू करता है सिर्फ इसलिए कि कल तुम मेरी असिस्टेंट बनकर मेरे साथ गई थी। उसे एक छोटा सा प्लांट भी दिया, ये कहकर कि इसका नाम भी जेनिया है, तुम्हें पता है क्यों? क्योंकि ये भी बिल्कुल अगली है तुम्हारी तरह। वो इसलिए भी माइंड नहीं करती क्योंकि ये पहली बार तो नहीं जब फू ने उसे अगली कहा हो, बल्कि उल्टा उसी का ही मजाक उड़ाने लगी। नेक्स्ट सीन में जेनिया उस प्लांट को देख देख कर मुस्कुरा रही थी बिकॉज वो अगली ही सही पर उसे फू ने दिया था। दूसरी तरफ फेंग फेंग को उदास देखकर उसके पास आकर पूछा कि ये लड़कों वाली जैकेट किसकी है जिसे तुम कब से घूर घूर कर देख रही हो। पर फेंग फेंग ने बात बदल कर उसे सोने के लिए कहा। इसके बाद हमें अगली सुबह का सीन दिखाया जाता है जहां फिर से ये दोनों छोटी छोटी सी बातों पर लड़ने लगे। बेचारे फू को भी समझ नहीं आती कि कभी तो ये लड़की मेरे लिए इतना ज्यादा फिक्रमंद होती है और कभी ऐसे बिहेव करती है जैसे अभी ही मुझे खा जाएगी। उसे बताता है कि तुम्हें शनशिंग से ही कुछ सीख लेना चाहिए, कितनी प्यारी है वो, कितनी अच्छे से बिहेव करती है, किसी दिन तुम्हें भी उससे मिलवाऊंगा। गुनन भी उसकी तारीफें करने लगा, वो तो पहले से ही शनशिंग पर फ्लैट था। जेनिया बोली कि तुम दोनों उसके ख्वाब देखने से पहले शीशे में अपनी शक्लें तो देख लो। वैसे सच्ची सच्ची बताओ, तुम लोगों को उस लड़की में कुछ गड़बड़ नहीं लगता? वो अचानक से आती है, अचानक से गायब हो जाती है और फिर उसके कॉन्टैक्ट का भी कोई अता पता नहीं। इसके अलावा वो लड़की इतने लंबे लंबे कपड़े पहनती है, उसकी टांगे भी नजर नहीं आती, क्या पता वो कोई चुड़ैल ही हो। गुनन और फू तो वाकई पूरी तरह से उसकी बातों में आ गए थे। जेनिया ने उन दोनों को इतनी बुरी तरह से डराया कि बेचारों की चीखें ही निकल गई। जेनिया को बड़ा मजा आया इन दोनों को चुड़ैल से डरते हुए देखकर, जबकि ये दोनों बेचारे तो काफी ज्यादा एम्बेरस हो जाते हैं। इसके बाद जेनिया ने फेंग फेंग को वो जैकेट यिंग को देते हुए देख लिया और उससे शक होने लगा कि कहीं इन दोनों के बीच में कुछ चल तो नहीं रहा, और इसने उसे क्लियर कर दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं है, बस उसने मेरी हेल्प की थी और उसका जैकेट मेरे पास रह गया था। यहाँ टीचर को देखकर जेनिया उनसे अपने डैड के बारे में पूछती है, उन्हें यह कहकर कि मैं पुराने सीनियर्स के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना चाहती हूँ। टीचर ने उसे थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन देकर मजीद ये बताया कि बाकी की इन्फॉर्मेशन तुम्हें इन्फॉर्मेशन रूम से मिल जाएगी। नेक्स्ट सीन में जेनिया ने नोटिस बोर्ड पर देखा कि एक ड्रामा प्ले होने वाला था जिसके कैरेक्टर्स के नेम पहले से ही लिख रखे थे और जेनिया का नाम भी उसमें ऐड था। टीचर जेनिस की इंचार्ज थी, गुनन को डायरेक्टर बनाया और बेचारी जेनिया को तो एक छोटा सा रोल दे रखा था। एला को फीमेल लीड का रोल मिला और फू मेल लीड का रोल प्ले करने वाला था, लेकिन प्रैक्टिस करते वक्त एला एक्साइटमेंट के मारे ओवर एक्टिंग स्टार्ट कर देती, जो ना तो टीचर को पसंद आया और ना ही गुनन को। जेनिया को भी इसके ओवर एक्टिंग पर काफी ज्यादा हंसी आ रही थी और इसके बार बार रिपीट करने की वजह से उन लोगों को भी वही खड़े रहना पड़ा। ब्रेक के दौरान जेनिया ने टीचर को आइडिया दिया कि क्यों ना फूफेंग ही फीमेल लीड का रोल प्ले करे, आपको नहीं पता वो लड़की बनकर कितना प्यारा लगता है। गुनन को भी उसका ये आइडिया पसंद आया बिकॉज वो पहले भी फू को लड़की के रूप में देख चुका था, पर फू को काफी ज्यादा गुस्सा आया, वो इस बात पर जेनिया से लड़ पड़ा।
उन दोनों की ये क्यूट सी लड़ाई देखकर टीचर को उन दोनों की केमिस्ट्री काफी पसंद आई। कहने लगी, मैंने डिसाइड कर लिया है, फू फीमेल लीड का रोल प्ले करेगा जबकि जेनिया मेल लीड का। इससे जेनिया को तो कोई मसला नहीं था और फू भी टीचर की बात को कैसे मना करता। यहाँ एला को तो पता ही नहीं था कि उसके पीछे सीन में कितना बड़ा चेंज आ गया है। उसे जेनिया का रोल प्ले करते हुए काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था। फिर प्रैक्टिस के दौरान जेनिया ने नोटिस किया कि फू की तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही और जब उसे हाथ लगा कर देखा तो काफी तेज बुखार था। टीचर ने गुनन को फू को वहाँ से ले जाने के लिए कहा और बाकी सबको भी आज के लिए ब्रेक दे दी। नेक्स्ट सीन में जेनिया काफी वरीड थी उसके लिए, उसे लग रहा था कि शायद कल पानी में भीगने की वजह से उसे बुखार हुआ। फिर गुनन को देखकर फौरन से उसके बारे में पूछती है और उसने बताया कि हाँ फू बिल्कुल ठीक है, बस थोड़ा सा बुखार था, लेकिन तुम उसके बारे में इतना परेशान क्यों हो रही हो, सब ठीक तो है ना? एंड जेनिया बोली कि हाँ वो मेरा दोस्त है, दोस्त के बारे में पूछना तो नॉर्मल बात है। जबकि उसे खुद भी ये बात फील हुई कि जितना ज्यादा वो परेशान हो रही है इतना सिर्फ एक दोस्त तो नहीं हो सकता। यहाँ फू के काफी सारे फैंस उसके लिए गिफ्ट लेकर आए थे और वो चाहते थे कि जेनिया हमारे गिफ्ट उसके घर लेकर जाए। गुनन बोला कि तुम ही उसके असिस्टेंट बनने के लिए राजी हुई थी, अब अपना ये वाला फर्ज भी अदा करो। बेचारी को बारिश में भी वो सारे गिफ्ट्स लेकर फू के घर आना पड़ा, आखिर ये उसका फर्ज था। यहाँ बड़ी मुसीबत ये थी कि उसे फू के डैड की नजरों से भी बचना पड़ा, बिकॉज वो पहले भी जेनिया से मिल चुका था जब फू से अपनी गर्लफ्रेंड बनाकर लाया था। किसी भी तरह करके उसके रूम में पहुंच जाती है, गिफ्ट एक साइड पर रख दिए और धीरे धीरे से फू के ऊपर ब्लैंकेट ठीक करने लगी। इसी दौरान फू ने पूरा ब्लैंकेट ही खुद से हटा दिया जबकि उसने शॉर्ट्स पहन रखी थी और जेनिया को उसे ऐसे देखते हुए काफी शर्म आ रही थी। इसके बावजूद भी उसकी तबीयत के बारे में सोचकर उस पर ब्लैंकेट ओढ़ने की कोशिश करती है और यहाँ फू को भी जाग आ गई। इसे डांटते हुए बोला कि तुम मेरे सोते हुए मेरा फायदा उठाने की कोशिश कर रही थी। जेनिया को भी गुस्सा आया, कहने लगी तुम अपनी बकवास बंद करो, एक तो मैं तुम्हारा भला चाह रही थी और ऊपर से तुम फजूल बोल रहे हो। तुम्हारे फैंस ने मुझे कुछ गिफ्ट दिए थे जो मैंने वहाँ पर लाकर रख दिए हैं, अब मैं वापस जा रही हूँ। बारिश में भीगने की वजह से फू ने उसे बताया कि तुम मेरे कपड़े चेंज कर लो, जब तुम्हारे कपड़े सूख जाएंगे तो तब चली जाना। फिर उसे इन कपड़ों में देखकर फू उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगा और क्यों ना होता, आखिर जेनिया ने इससे पहले कभी भी उसके सामने ऐसी ड्रेसिंग नहीं की थी। यहाँ एक और मुसीबत नाजिल हो जाती है एला के रूप में और जेनिया को समझ नहीं आती कि मैं कहाँ चुप हूँ, बिकॉज वो नहीं चाहती थी कि एला मुझे इन कपड़ों में देखे। जाहिर सी बात है कि फू भी ऐसा नहीं चाहता। इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के टेंथ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि जैसे ही एला रूम में इंटर होती है, फू ने जेनिया को अपने साथ ब्लैंकेट में छुपा लिया था। अपने साथ साथ वो रूम की सफाई के लिए मैट्स भी लेकर आई थी और उसका इरादा था कि आज का दिन यही रुककर वो फू का ख्याल रखेगी।
जबकि फू बेचारा जेनिया को बचाता रहा। इवन के एला ने उसका ब्लैंकेट चेंज करवाने की भी कोशिश की, मगर फू करने नहीं देता। उससे रिक्वेस्ट की कि मुझे डॉक्टर ने आराम करने के लिए कहा है, प्लीज तुम इन सबको यहाँ से ले जाओ, मैं अकेले बेटर फील करूंगा। एला भी उसकी बात मान जाती है, पर जाते जाते उसने जेनिया के पाँव देख लिए थे जिसके नेल्स पर नेल पॉलिश लगी हुई थी। इस बार भी उसे खुद को बचाने के लिए एक्टिंग करनी पड़ी। जब जेनिया बाहर आती है तो उसे डांटने लगी कि तुम्हारी वजह से मुझे कितना कुछ झेलना पड़ा। वही गुनन की कॉल आती है जिसने फौरन से जेनिया को स्कूल प्रैक्टिस करने के लिए बुला लिया। नेक्स्ट सीन स्कूल का दिखाया गया जहां प्रैक्टिस करते हुए जेनिया को वायलिन प्ले करना था और वो भी काफी कॉन्फिडेंटली प्ले करने के लिए चली गई। उसकी ये ट्यून टीचर चैन को भी सुनी सुनाई लगी और गुनन को तो इसे फौरन से शनशिंग की याद आई, बल्कि उसे तो पूरी सच्चाई का भी पता लग गया कि जेनिया ही शनशिंग है, पर वो जेनिया बन के अपनी सच्चाई क्यों छुपाना चाहती है। उस बेचारे को तो ज्यादा बुरा इसलिए भी लगा कि वो शनशिंग को पसंद करता था और फू जेनिया को लाइक करता है, जबकि वो दोनों ही एक लड़की निकली। फूस की उदासी की वजह पूछ रहा था, जिस पर गुनन बोला कि तुम जानते हो ना हमने कभी भी लड़ाई नहीं की, पर अगर ऐसा कभी फ्यूचर में हुआ तो तुम क्या करोगे। इस पर फू ने काफी फ्रेंडली आंसर किया कि ऐसा कभी भी नहीं होगा, हमारी जिस चीज पर लड़ाई होगी वो चीज मैं तुम्हें दे दूंगा। अब इससे पहले कि गुनन उसे कुछ कह पाता, यहाँ फू को अपनी कंपनी की तरफ से कॉल आ जाती है। उसे बताया कि तुम्हारे कुछ फैंस ने हमारा कंप्यूटर हैक कर लिया था और तुम्हारा ब्रीथिंग सॉन्ग भी रिलीज कर दिया है जिसे तुम रिलीज नहीं करना चाहते थे। I hope कि ये तुम्हारे लिए ज्यादा परेशानी की बात नहीं होगी। नेक्स्ट सीन में हम जेनिया और फू को एक साथ बास्केटबॉल खेलते हुए देखते हैं। वही ये यंग आया जो उसे कहने लगा कि मैंने तुम्हें मना किया था ना कि तुम ब्रीथिंग सॉन्ग को रिलीज नहीं करोगे। अब चाहे फू उसे जितना मर्जी समझाता कि मैंने अपना वादा नहीं तोड़ा, बल्कि फैंस ने कंप्यूटर को हैक करके उस सॉन्ग को रिलीज किया, पर ये यंग उसकी बात मानने वाला नहीं था। जेनिया भी ये यंग को रोकती है फू को नुकसान पहुंचाने से और वो ये कहते हुए चला गया कि अब जो बुरा मैं तुम्हारे साथ करूंगा उसके लिए मुझे जिम्मेदार मत ठहराना। जेनिया भी फू से पूछती है कि आखिर तुमने उसे ऐसा वादा क्यों किया था, और वो इसे इस बारे में सोचने से मना करके वहां से चला गया। नेक्स्ट सीन में येयंग को दिखाया गया जो कि एक बार में बैठा ड्रिंक कर रहा था और फेंग फेंग भी उसी बार में पार्ट टाइम जॉब करती है। उसे इतना ज्यादा ड्रिंक करते हुए देखकर ये भी उसके बारे में परेशान हो गई, पर मैनेजर ने बताया कि ये तो रूटीन की बात है, वो अक्सर यहाँ आकर ड्रिंक करता रहता है। ड्रंक होने की वजह से येयंग ने फेंग फेंग को भी लिया समझ लिया था और ऐसा लगता है कि लिया उसके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। फिर अगली सुबह का सीन दिखाया गया, फेंग फेंग ने उस पर अपना कोट ओढ़ दिया था और उसके लिए खाने को भी रखा, और जब वो यही कोट वापस करने के लिए फेंग फेंग की क्लास में जाता है तो जेनिया को फिर से शक होने लगा कि कुछ ना कुछ तो इन दोनों के बीच में चल रहा है। नेक्स्ट सीन हमें स्कूल हॉल का दिखाया गया जहां फाइनली आज ड्रामा प्ले होने वाला था, जिसमें फू एक प्यारी सी लड़की बनी थी और जेनिया को अगली मैन बनाया गया। फू तो ये रोल प्ले कर लेगा, पर जेनिया को थोड़ा सा डर लग रहा था, जिस पर गुनन ने उसे मोटिवेट किया कि मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, तुम ये कर लोगी। फिर स्टेज पर जाने से पहले जेनिया पानी पीती है और पीने के बाद उसे पता चला कि ये पानी नहीं बल्कि अल्कोहल था। पर अब क्या हो सकता था, स्टेज पर जाने की उसकी बारी भी आ चुकी। इस ड्रामा में एला को विलन का रोल दिया गया था, जहां वो अगली मैन से उसकी ब्यूटीफुल गर्लफ्रेंड को चुराने के लिए आई थी, पर वो ऐसा होने नहीं देता, उससे लड़ पड़ा, डरा धमका कर उसे यहाँ से भगा दिया।
उसके भागने के बाद ब्यूटी अपने अगली मैन के पास आती है, उसे बताती है कि तुम्हें कुछ नहीं होगा, मैं तुम्हें बचा लूंगी। और वो बोला कि अब बहुत देर हो चुकी, मुझे इस दुनिया से जाना होगा, पर इससे पहले मैं तुम्हें ये बताना चाहता हूँ कि मैं तुमसे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ। फिर सबके सामने जैनिया ने उसे किस कर दी। एक तो ये कि वो ड्रंक थी और दूसरी बात ये कि ये किस सीन का पार्ट नहीं था। सभी काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं, कोई जेलस हो रहा था तो कोई इन्हें अप्रिशिएट करता है, पर जो भी था ये प्ले काफी अच्छा रहा। जेनिया प्ले खत्म होने के बाद भी नहीं उठती तो इस पर फू समझ गया कि वो ड्रंक थी। नेक्स्ट सीन में जब उसे होश आता है तो उसे इस बात का दुख हुआ कि मैंने इंपॉर्टेंट सीन्स मिस कर दिए और फैंग फैंग ने भी उसे बताया कि अगर तुम केयरलेसली ड्रिंक ना करती तो सब कुछ इंजॉय कर पाती। अब वो क्लास लेने के लिए जाने ही वाली थी, जिस पर फैंग फैंग ने बताया कि टीचर चैन की तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए उन्होंने आज की क्लासेस के लिए ऑफ दे दिया। इसके बाद टीचर चैन की तबीयत पूछने के लिए उसके घर जाती है। उसे इस बात की उम्मीद थी कि अपने पेरेंट्स के बारे में कुछ मजीद जान पाएगी। टीचर ने उसको यहाँ आने पर थैंक यू किया, उसे बताया कि तुम्हारे एडिशनल सीन ने इस प्ले को रियल बना दिया था, जबकि उसे तो डर लग रहा था कि पता नहीं इस पर टीचर का क्या रिएक्शन होगा। फिर टीचर चैन उसके लिए फ्रूट काटने को जाती है और यहाँ जेनिया ने उनके घर में अपने मॉम डैड की पिक्चर देख ली, जिसे देखने के बाद उसकी आंखों से आंसू आने लगे। टीचर चैन ने उसे ऐसे रोते हुए देखकर उससे पूछा कि क्या तुम इन दोनों को जानती हो, जिस पर जेनिया ने भी सच सच बता दिया कि हाँ ये दोनों मेरे पेरेंट्स हैं। उन्हें पहले भी थोड़ा बहुत शक तो हुआ ही था क्योंकि जेनिया उन्हें बिल्कुल अपनी मोम की तरह दिखती थी। आफ्टर दैट उसे 20 साल पहले की कहानी बताने लगी जहां टीचर चैन को क्लास में सब बुले किया करते थे और जेनिया की मोम यू बहुत ब्रेव लेडी थी। उसने सबको मना कर दिया कि खबरदार आज के बाद किसी ने चैन को बुले करने की कोशिश की तो क्योंकि वो मेरी बेस्ट फ्रेंड है। इस तरह वो दोनों पहली बार दोस्त बनी थी और उसकी इसी ब्रेवनेस की वजह से जेनिया भी उसको यू की तरह लगी। जब जेनिया ने बताया कि मेरी मोम की कुछ साल पहले डेथ हो गई और मैं अपने डैड के बारे में नहीं जानती कि वो कहाँ चले गए, मैं जब भी अपने ग्रैंडपा से डैड के बारे में पूछती हूँ तो वो मुझे डांट देते हैं। वो कहते हैं कि मेरे डैड अच्छे इंसान नहीं थे बल्कि उनकी वजह से मेरी मोम की जान गई। टीचर चैन को भी ये बात सुनकर उसका यकीन नहीं आता, कहने लगी कि तुम्हारा डैड बहुत अच्छा इंसान था, उन्होंने हमेशा तुम्हारी मोम को सबसे ज्यादा प्यार किया। फ्लैशबैक से हमें डांस पार्टी का सीन दिखाया जाता है जहां यू का डांस पार्टनर अभी तक नहीं आया और वो खड़ी उसका वेट कर रही थी। कुछ देर में उसके पास एक लड़का आया जिसने बताया कि मेरे दोस्त की तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए उसने मुझे तुम्हारा डांस पार्टनर बनने के लिए कहा। इससे पहले जियाओ ने कभी भी डांस नहीं किया था, इसलिए पार्टी स्टार्ट होने से पहले यू उसे डांस करना सिखाती है। प्रैक्टिस करने के बाद तो वो कुछ ना कुछ सीख ही गया था, पर यू को नर्वसनेस हो रही थी कि पता नहीं वो अच्छे से कर पाएगी या नहीं। इस पर जियाओ ने उसे मोटिवेट किया कि अगर तुम मुझे डांस करना सिखा सकती हो तो मुझे यकीन है कि तुम खुद भी अच्छे से कर पाओगी। और फिर उन दोनों ने इतने अच्छे से परफॉर्म किया कि फर्स्ट विनर की ट्रॉफी भी अपने नाम कर ली। धीरे धीरे वो दोनों अच्छे दोस्त बन गए, ज्यादा से ज्यादा टाइम वो दोनों एक साथ स्पेंड किया करते थे। इवन के ग्रेजुएशन के बाद जियाओ ने मौका हाथ से जाने नहीं दिया और यू को शादी के लिए प्रपोज कर दिया। इस पर यू की खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं था, बल्कि हम सभी उसके लिए काफी ज्यादा खुश थे।
जियाओ ने उससे वादा कर लिया था कि मैं कुछ ही दिनों में तुमसे शादी कर लूँगा। इसके बाद मुझे स्कूल में जॉब मिल गई, मैं अपने कामों में बिजी हो गई और धीरे धीरे मेरा उनसे कॉन्टेक्ट ख़त्म हो गया। इसलिए मैं नहीं जानती कि वो दोनों कहाँ चले गए और उनकी लाइफ में मजीद क्या हुआ। लेकिन अगर तुम आगे का सच जानना चाहती हो तो सिर्फ एक इंसान ही तुम्हें सच बता सकता है और वो तुम्हारा ग्रैंड पा है। जैनिया ने उनको थैंक यू किया कि आज मेरे पेरेंट्स के बारे में आपने मुझे जितना भी कुछ बताया मुझे जान के बहुत खुशी हुई। वहां से आने के बाद जैनिया सोच रही थी कि आखिर ऐसी क्या बात है जो अब तक मेरे ग्रैंडपा ने मुझसे छुपा कर रखी है और मेरे डैड के बारे में बात भी नहीं करना चाहते। यही सोचते सोचते उसने ग्रैंडपा से पूछने के लिए उन्हें कॉल मिलाई और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के इलेवेंथ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया जैनिया अपने ग्रैंडपा को कॉल करके उनसे पूछती है कि आपने मेरे मॉम डैड के बारे में मुझसे अब तक जो कुछ भी छुपा कर रखा अब आपको बताना होगा। ग्रैंडपा अभी भी बताने के लिए तैयार नहीं थे, पर जिस अंदाज से जैनिया पूछ रही थी वो ये तो जरूर समझ गए कि जैनिया मैंगडी कॉलेज पहुंच चुकी है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया जैनिया फैंग फैंग को बता रही थी कि टीचर चैन इतनी भी बुरी नहीं जितना हम स्टूडेंट्स उन्हें समझते हैं। चलो अब मुझे सोने दो, वैसे भी कल सुबह मुझे किसी स्पेशल पर्सन से मिलने जाना है। इस पर फैंग फैंग को तो लगा कि शायद वो फू की बात कर रही है। उसके पीछे ही पड़ गई कि आजकल तुम फू से कुछ ज्यादा ही मिलने नहीं लग गई, कहीं तुम्हें उससे प्यार तो नहीं हो गया। जैनिया बोली कि आप फजूल बातें कर रही हो, मैं सिर्फ उसकी असिस्टेंट हूँ और हम क्लास फेलोज भी तो है, क्या बुरा हुआ अगर मैं उससे मिलूँ तो। वैसे एक बात बताओ, हमें कैसे पता चलेगा कि हमें किसी से प्यार हो गया है? फैंग फैंग ने बताया कि जब तुम्हें किसी के सामने प्रिटेंड ना करना पड़े, तुम रियल में उसकी केयर करो तो समझ जाना कि तुम्हें उससे प्यार हो गया। नेक्स्ट सीन में गुनन और फू को दिखाया गया, जहां गुनन उसे बता रहा था कि अगले हफ्ते मेरी ग्रैंड माँ की बर्थडे आने वाली है, उनके लिए गिफ्ट लेने तुम भी मेरे साथ चलना। पर जिस तरह का मायूस चेहरा उसने बनाया हुआ था, इस पर फू कहने लगा कि तुम्हारी ग्रैंड माँ की बर्थडे तो हर साल आकर गुजर जाती है, पर अभी तक तुमने अपने लिए गर्लफ्रेंड नहीं ढूंढी। मैं जानता हूँ कि तुम शनशिंग को लाइक करते हो, पर उसे बता क्यों नहीं देते और कब तक इंतजार करोगे। बेचारा गुनन जो कि ये जान चुका था कि जेनिया ही शनशिंग है, अब तो उसका शनशिंग का नाम लेने को भी दिल नहीं करता। अगली सुबह जेनिया टीचर चैन से मिलने के लिए गई थी और वही वो स्पेशल पर्सन थी जिसके बारे में उसने फेंग फेंग को बताया था। उनके जाने के बाद यहाँ गुनन और फू आते हैं, जिनकी बाई चांस शनशिंग पर नजर पड़ी और फू सोचने लगा कि इस बार तो वो शनशिंग और गुनन की सेटिंग करवा कर ही रहेगा। उसे बताया कि गुनन एक लड़की को प्रपोज करने वाला है, इसमें हमें तुम्हारी हेल्प चाहिए। और वो खड़ा होकर कहने लगा कि नहीं, मैं नहीं बल्कि फू प्रपोज करने वाला है, तुम इसे गाइड कर दो, तब तक मैं अपनी दादी माँ के लिए गिफ्ट लेकर आता हूँ। फू को भी उसका ये बिहेवियर समझ में नहीं आया कि वो शनशिंग को लाइक भी करता है और उसको बताने से भी डर रहा है। अब उसने बात छेड़ दी थी तो फू को भी बताना पड़ा कि हाँ, मेरी एक पागल सी दोस्त है जिसके सामने मुझे कभी भी प्रिटेंड नहीं करना पड़ता और वो भी जैसी है मुझे वैसी ही पसंद है, थोड़ी सी पागल जरूर है पर बहुत अच्छी है। किसी दिन आपको भी उससे मिलवाऊंगा, थोड़े से लड़कियों वाले शौक उसको भी सिखा देना, बस इतनी सी कमी है। इसके बाद वो बहाना करके वहां से चली गई और मेकअप शेकअप करके अपने जेनिया वाले रूप में वापस आ जाती है।
वापस जाते हुए सामने से फू और गुनेन आ रहे थे, उनसे चुपके छुपाते हुए जाने ही लगी थी कि फू ने उसे पहचान लिया और साथ ही उससे पूछने लगा कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, जिस पर जैनिया ने बहाना कर दिया कि मैं यहाँ पार्ट टाइम जॉब ढूंढने आई थी। फू उसे अप्लाई भी करने नहीं देता और उसे अपने साथ ही ले गया। गुनेन ने जैनिया को भी अपनी दादी माँ के बर्थडे पार्टी में इनवाइट कर दिया, उसे ये कहकर कि अगर तुम चाहो तो साथ फेंग फेंग को भी ला सकती हो। नेक्स्ट सीन में हम जेनिया और फेंग फेंग को पार्टी में आते हुए देखते हैं, जहां जेनिया को तो इन्हें देखकर काफी ज्यादा गुस्सा आया। इन्हें टोंट मारते हुए कहने लगी कि तुम्हें यहाँ इंटर होने किसने दिया, यकीनन तुम यहाँ मांगने ही आई होगी, पर तुम्हें बता दूं कि यहाँ तुम्हारा बिजनेस नहीं चलने वाला। जेनिया ने भी उसे अच्छी खासी सुनाकर उसका मुंह बंद कर दिया। दूसरी तरफ से फू आता है जो जेनिया को इन कपड़ों में देखकर उसकी तारीफ करने लगा, जबकि एला को तो लग रहा था कि शायद फू मेरी तारीफ कर रहा है। वही गुनन ने इन दोनों को अपनी बचपन की फ्रेंड तेगना से मिलवाया, जो कि एटीट्यूड में बिल्कुल एला की तरह ही थी। ये देखकर उसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुआ कि जेनिया ने उसकी तरह ड्रेस पहन रखी है। इसके बाद बाय मिस्टेक जेनिया से तेगना की ड्रेस के ऊपर ड्रिंक गिर गई और एला ने तो इसको बड़ा तमाशा बना दिया। गुनन के स्टेप ब्रदर ने भी जब देखा तो वो जेनिया को डांटने लगा, उसे बताता है कि तुम्हें सबके सामने तेगना से माफी मांगनी होगी, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि वो गुनन की दोस्त थी और गुनन उसे अच्छा नहीं लगता। ये देखकर फू कहने लगा कि जेनिया किसी से भी माफी नहीं मांगेगी, बिकॉज वो जानता था कि वो कभी भी जानबूझकर किसी को हर्ट नहीं करती। पार्टी छोड़कर जाने के लिए गुनन को सॉरी करता है और जेनिया का हाथ पकड़कर उसे वहां से ले गया। उसे ये जानकर काफी अच्छा लगा कि फू को उस पर इतना ज्यादा भरोसा है। उसके सामने सिली एक्ट्स करती रही और फू को भी उसके ये एक्ट्स काफी क्यूट लग रहे थे। इसके बाद वो जेनिया को बास्केटबॉल ग्राउंड ले आया, उसे दिखाने के लिए कि मैं कितने अच्छे से खेल सकता हूँ, पर पता नहीं मुझे लोगों के सामने क्या हो जाता है। जेनिया भी उसे इतना अच्छे से खेलते हुए देखकर खुश हो गई, उसे अप्रिशिएट किया, बताया कि तुम्हें किसी से भी डरने की कोई जरूरत नहीं। कहीं ना कहीं फू भी अपनी इस लाइफ से तंग आ गया था कि वो फेमस तो जरूर है पर ऐसा कुछ भी नहीं कर सकता जो उसका दिल चाहे। और तो और उसे ये बात भी सबसे छुपानी पड़ी कि मुझे बास्केटबॉल खेलना आता है, इसीलिए उसे जेनिया से भी जेलसी होती है कि तुम्हारी लाइफ में ऐसा कुछ भी नहीं जो तुम्हें लोगों से छुपाना पड़े। जेनिया बोली, तुम ऐसा कैसे कह सकते हो कि मेरी लाइफ में कोई सीक्रेट नहीं, क्या पता मैंने भी तुमसे कोई बड़ी बात छुपा कर रखी हो। इसके साथ ही जेनिया को चूहे की आवाज सुनाई दी और वो तो डर के मारे फिर से फू के बैग पर चढ़ गई। उसे सुनाने लगी कि यह सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ, क्योंकि जब भी तुम मेरे पास होते हो तो ऐसा कुछ ना कुछ जरूर हो जाता है, तो फिर तुम्हारी वजह से ही हुआ ना। फू भी आज उसका ये डर खत्म करना चाहता था, उसे उठाकर चूहे के पास लेकर जाता है, पर जब जाकर देखा तो वो कोई चूहा नहीं बल्कि एक छोटी सी बिल्ली थी। अगली सुबह टीचर चेन ने जेनिया को अपने ऑफिस में बुलाया और जब उसने जाकर देखा तो उसके ग्रैंडपा उससे मिलने के लिए उसके कॉलेज आए हुए थे।
अब ना चाहते हुए भी उसे अपने ग्रैंड पा से मिलना पड़ा और वो तो इसे इस हुलिया में देखकर उस पर काफी ज्यादा गुस्सा होने लगे कि ये तुमने अपना क्या हशर बना रखा है। इस हुलिये में तो यहाँ के लोग सिर्फ तुम्हारा मजाक ही उड़ा सकते हैं, तुम अभी के अभी मेरे साथ चलोगी। जेनिया ने उन्हें काफी समझाया कि इस हुलिया में मैं जैसी मर्जी चाहिए अपनी जिंदगी गुजार सकती हूँ, कोई मुझे कुछ भी नहीं कह सकता। एट द एंड वही एनुअल ब्यूटी कंपटीशन का लोगो देखकर अपने ग्रैंडपा से कहने लगी कि अगर मैंने इसमें फर्स्ट प्राइज हासिल ना किया तो मैं आपसे वादा करती हूँ कि मैं आपके पास वापस चली आऊंगी। उसकी ये शर्त तो ग्रैंडपा फौरन से मान गए बिकॉज वो जानते थे कि इस हुलिये के साथ तो उसे फर्स्ट प्राइज कभी भी नहीं मिलने वाला। इसके बाद जब वो ब्यूटी कंपटीशन के लिए अपना फॉर्म सबमिट कराती है तो हान भी उसका मजाक उड़ाने लगा कि यहाँ कोई कॉमेडी शो नहीं हो रहा, अच्छा होगा कि तुम ना ही अप्लाई करो। एला भी उसे टोंट मारने लगी कि ये कंपटीशन तो सिर्फ मैं ही जीतूंगी, तुम्हें बता दूं कि तुम्हारी सारी मेहनत जाया जाने वाली है। लेकिन चाहे जो मर्जी हो, कोई कुछ भी कहे, जेनिया की मोटिवेशन कम होने वाली नहीं थी बिकॉज वो जानती है कि ब्यूटी का मतलब सिर्फ आउटसाइड ब्यूटी नहीं होता। ये बात जब क्लास के लड़कों को पता चली तो उन्होंने डिसाइड किया कि चाहे जो मर्जी हो जाए हम अपनी क्लास फेलो जेनिया को पूरा पूरा सपोर्ट करेंगे। जबकि फू ने उसे इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया बिकॉज वो जानता था कि शायद जेनिया हर्ट हो जाएगी और उसका रिएक्शन तो ऐसा था जैसे वो अभी ही फू को काट कर खा जाए। उसे बताती है कि तुम होते कौन हो मुझे रोकने वाले। फिर गुनन को अपने साथ लेकर जाती है, उसे बताया कि मैं तुमसे कुछ प्राइवेट बात करना चाहती हूँ और इस पर फू को तो काफी ज्यादा गुस्सा आया। जैसे ही गुनन वहाँ से वापस आया फू फौरन से उसे पूछने लगा कि जेनिया ने तुमसे क्या प्राइवेट बात की। उसकी ये बेचैनी देखकर गुनन को भी उस पर शक हो जाता है कि कहीं तुम्हें जेनिया से प्यार व्यार तो नहीं हो गया जो इतनी फिक्र हो रही है। उसने फौरन से बात बदल दी, कहने लगा जेनिया मेरी असिस्टेंट है, अब इतना हक तो मेरा भी बनता है कि उसके बारे में पूछ सकूं। गुनन ने बताया कि जेनिया इस कंपटीशन को जीतना चाहती है इसलिए उसने मेरी हेल्प मांगी, वो चाहती है कि मैं उसके लिए एक सॉन्ग लिखूं। नेक्स्ट सीन में जब जेनिया गुनन के साथ सॉन्ग की प्रैक्टिस करने वाली थी तो फू भी वही मौजूद था और उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। फिर जब जेनिया ड्रेस चेंज करके आती है तो ये दोनों तो उसे देखकर पहली नजर में ही फ्लैट हो गए। जेनिया ने फू को बताया कि हम दोनों यहाँ प्रैक्टिस करने वाले हैं, अगर तुम खामोशी से बैठ सकते हो तो बैठ जाओ, नहीं तो आराम से उठकर यहाँ से चले जाना। उस बेचारे को तो इसलिए भी गुस्सा आ रहा था कि जेनिया ने हेल्प के लिए मुझसे नहीं पूछा और दूसरा उसे गुनन से भी जेलसी हो रही थी। अगले दिन जब ये दोनों फिर से प्रैक्टिस कर रहे थे तो एला ने आकर बताया कि चेयरमैन गुनन स्टूडेंट्स की तरफ से हमें तुम्हारी काफी कंप्लेन आई है बिकॉज तुम स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हो और किसी भी पार्टिसिपेंट की हेल्प नहीं कर सकते। जेनिया भी समझ गई कि एला ये सब कुछ सिर्फ मुझे टफ टाइम देने के लिए कर रही है। गुनन को थैंक यू किया, उसे बताया कि तुमने मेरी जितनी भी हेल्प की बस इतना ही काफी था। नेक्स्ट सीन में वो हेल्प लेने के लिए फू के पास जाती है और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ।
Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के ट्वेल्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है कि जेनिया फू से हेल्प मांगते हुए उसे बताती है कि अगर तुमने मेरी हेल्प नहीं की तो तुम आइंदा मुझे स्कूल में कभी भी नहीं देख सकोगे। क्यों नहीं देख सकोगे ये वजह नहीं बताती और फू भी दिल ही दिल में कहता है कि मैं जानता था तुम मेरे पास हेल्प लेने जरूर आओगी। कहने लगा मैं तुम्हारी हेल्प कर देता लेकिन फिलहाल मैं तुम्हारी हेल्प करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं। असल में वो चाहता था कि जैनिया उसकी थोड़ी सी मिन्नतें करे, उसके सामने अपना सर झुकाए, पर जैनिया तो उसे कुछ भी कहे बगैर वहां से चली गई। इसके बाद अगली सुबह का सीन दिखाया गया जहां ये कंपटीशन आज होने ही वाला था और सबने अपनी अपनी प्रिपरेशंस कंप्लीट कर ली थी। जितनी भी पार्टिसिपेंट्स थी वो सभी अपने मेकअप और ड्रेसिंग में मसरूफ थी। फिर जैसे ही वो लोग जैनिया को देखते हैं उसे देखकर टोंट मारने लगे कि पता नहीं कैसी कैसी लड़कियां आ जाती हैं। पर जैनिया को इन सब की बातों से बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ा। वो इनको इग्नोर करके अपने खाने में मसरूफ हो गई। आखिर वो जानती थी कि उसे मेकअप से ज्यादा एनर्जी की जरूरत है। दूसरी तरफ हॉल का सीन दिखाया गया जहां सभी पार्टिसिपेंट्स को फर्स्ट राउंड के लिए बुलाया जा रहा था जिसमें उन्होंने अपने थॉट्स बताने थे। जेनिया को कोई और सपोर्ट करे या ना करे या फिर उसकी फर्स्ट प्राइज आ सके या नहीं, लेकिन उसके क्लास फेलोज उसे जरूर सपोर्ट कर रहे थे। यहाँ एक पार्टिसिपेंट का भूख से बुरा हाल हो रहा था और जेनिया के पूछने पर उसने बताया कि मैंने दो दिन से कुछ भी नहीं खाया था ताकि मैं अपनी बॉडी फिगर को मेंटेन रख सकूं। तो वही एक जज ग्रैंडपा से मिला हुआ था जेनिया को फर्स्ट प्राइज ना देने के लिए ताकि वो अपने घर वापस चली जाए। इसके बाद जब जेनिया की टर्न आई तो एला की फ्रेंड ने क्वेश्चन किया कि तुम्हें किस चीज ने मोटिवेट किया कि तुम इस कंपटीशन में पार्ट लो, हालांकि तुम जानती हो कि तुम हार जाओगी। वो भी वही पहुंच आया। यहाँ हान और गुनन को उस लड़की का ये क्वेश्चन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा और गुनन ने उसे ऐसे सवाल करने से मना कर दिया। जेनिया बोली कोई बात नहीं, मैं इसके इस सवाल का जवाब दे सकती हूँ। उसे एक लंबा चौड़ा लेक्चर देने लगी कि इंसान की खूबसूरती सिर्फ उसका आउटर लुक नहीं होता और वैसे भी इस बात को आज तक दुनिया में कौन प्रूव करके दिखा सका, बल्कि खूबसूरती तो वो होती है जिसे आप फील कर सको। सभी को उसका ये लेक्चर काफी अच्छा लगा। फू ने उसके लिए सबसे पहले क्लैपिंग की। उसके क्लास फेलोज भी उसे काफी सपोर्ट करते रहे। ग्रैंडपा भी अपनी जेनिया को मान ही गया कि ये यकीनन मेरा ही खून है जो कभी भी हार नहीं मानेगी। नेक्स्ट राउंड में जेनिया को अपना सॉन्ग प्ले करके दिखाना था जिसकी उसे अच्छे से प्रैक्टिस नहीं थी, लेकिन वो फिर भी कोशिश करती रही। जब उसने नोटिस किया तो फू उसकी हेल्प करने के लिए पहुंच गया था। हालांकि उसे फू से यहाँ आने की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी, लेकिन जो भी है जेनिया को उसका यहाँ आना काफी अच्छा लगा और दोनों ने काफी अच्छे से परफॉर्म भी किया। आफ्टर that जेनिया ने उसे यहाँ आने पर थैंक यू किया, जिस पर फू बोला कि कंपटीशन में चाहे जो मर्जी हो, लेकिन आज के बाद मेरे दिल में मिस ब्यूटी तुम बन गई। एला को इन्हें देख देख कर गुस्सा आ रहा था और गुनन बेचारे को इस बात का दुख होता है कि पहली बार मैंने किसी लड़की को पसंद किया, वो भी किसी और की हो गई। आखिरकार हमारे कंपटीशन का रिजल्ट आउट हो जाता है जिसमें मिस ब्यूटी के लिए एला को ही नॉमिनेट किया और वो भी सिर्फ और सिर्फ ग्रैंडपा के कहने पर। फिर जब फू ने उससे इशारा करके ऑल इज वेल कहा तो जेनिया को भी ये कंपटीशन हारने का कोई दुख नहीं था।
एला ये कंपटीशन जीत कर भी नहीं जीत पाई और ग्रैंडपा को भी इस बात का अंदाजा हो गया था कि मैंने अपनी ग्रैंड चाइल्ड को लाइट ले लिया था। नेक्स्ट सीन में हमें जैनिया को अपनी पैकिंग करते हुए दिखाया गया क्योंकि अब उसे अपने वादे के मुताबिक यहाँ से वापस जाना था। फैंग फैंग के पूछने पर भी उसे वजह नहीं बताई। वहीं ग्रैंडपा की कॉल आई जो उसे बता रहा था कि तुम्हें वापस आने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि मैं जान गया हूँ कि तुम वहाँ रहकर भी अपनी हिफाजत कर सकती हो, लेकिन तुम इस सीक्रेट के बारे में वहाँ किसी को नहीं बताओगी। जेनिया भी खुशी से फैंग फैंग को हक कर देती है कि अब मैं यहाँ से कहीं नहीं जाने वाली। नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है। शनशिंग को कॉल आई कि तुम्हें फू के साथ अगले हफ्ते एक और शूटिंग करने के लिए जाना होगा और उसे ये सोच सोच कर गुस्सा आ रहा था कि पता नहीं ये झूठ मैं कब तक दूसरों से छुपाऊंगी। इसके बाद जब वो क्लास में आती है तो स्टूडेंट्स एक एनुअल ट्रिप के बारे में बात कर रहे थे और उसकी खास बात ये थी कि जो भी इस ट्रिप पर आज तक गया है उसे उसका सच्चा प्यार मिल गया। वैसे तो जैनिया ऐसी फजूल बातों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करती, लेकिन जब क्लास फेलो ने उसे कुछ कपल्स दिखाए जो कि उसी ट्रिप में जाकर बने थे तो उसे भी थोड़ा थोड़ा यकीन होने लगा। मगर उसे इस बात का दुख था कि वो दोनों शूटिंग की वजह से नहीं जा पाएंगे। ऊपर से टीचर ने भी बता दिया कि जिसके पास कोई वैलिड रीजन ना हो वो इस ट्रिप पर जाने के लिए मना नहीं कर सकता। ये बात सुनकर जैनिया खुश हो जाती है क्योंकि उसे इस बात की उम्मीद थी कि फू कंपनी में कॉल करके शूटिंग कैंसिल करवा देगा और उसने बिल्कुल वैसा ही किया। जैनिया भी वही खड़े वेट करती है कि अब थोड़ी देर में उसे भी कॉल आ जाएगी कि शूटिंग कैंसिल हो गई है। अनफॉर्चुनेटली उसे डैनियल की कॉल आई जिसने बताया कि शूटिंग कैंसिल वैंसिल कोई नहीं हुई, बल्कि टाइम पर आकर शूटिंग कंप्लीट करनी है ताकि फू अपने स्कूल ट्रिप पर जा सके। ये सुनकर तो उस बेचारी को काफी ज्यादा गुस्सा आ गया और इधर फू ने नोटिस किया कि आज ये इतना पोलाइटली किससे बात कर रही है, वैसे तो ऐसे कभी भी बात नहीं करती। जैनिया फू को सुनाने लगी कि ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है, जबकि वो तो जानता भी नहीं था कि आखिर मैंने किया क्या है। इसके बाद वो टीचर के पास जाती है, उन्हें किसी भी तरह करके राजी किया कि मुझे कुछ जरूरी काम है, मैं वादा करती हूँ कि उसे कंप्लीट करने के बाद मैं ट्रिप पर आ जाऊंगी। इसके बाद हमें शूटिंग का सीन दिखाया गया जो कि कुछ ही देर में कंप्लीट हो गई थी और अब फू को अपने स्कूल ट्रिप पर जाना था। शैनशिंग को लेने के लिए अभी तक गाड़ी नहीं आई जो कि रास्ते में खराब हो चुकी थी, इसलिए फू ने उसे कहा कि क्यों ना तुम भी हमारे साथ चलो, वो जगह काफी अच्छी है, तुम्हें बहुत मजा आएगा और फिर वहाँ गुनन भी तो है, तुम उससे भी मिल लेना। जैनिया ने उसके साथ जाने से मना कर दिया क्योंकि अगर शैनशिंग उसके साथ चली गई तो फिर जैनिया का क्या होगा, पर फू के इतना इंसिस्ट करने के बाद इसे भी उसके साथ जाना ही पड़ा। वैसे उसने ये सब कुछ गुनन के लिए किया था ताकि वो शैनशिंग के साथ ज्यादा से ज्यादा टाइम स्पेंड कर सके। बाकी सबको भी शैनशिंग से मिलकर काफी अच्छा लगा, पर एला को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। कहने लगी कि क्या वो जैनिया काफी नहीं थी जो अब ये भी पहुंच आई मुझे परेशान करने के लिए। आफ्टर that फू ने जैनिया का पूछा, जिस पर फैंग फैंग ने बताया कि बस वो अपना काम खत्म करके आती ही होगी। उसे कॉल करने लगी और यहाँ शैनशिंग ने अपना फोन साइलेंट पर लगा दिया। गुनन ने भी इस बात को नोटिस किया, वैसे तो वो पहले से ही जानता था कि जैनिया ही शैनशिंग है।
जबकि फूट कर उसे ढूँढने के लिए जाने लगा, ये कहकर कि ये नई जगह है, कहीं वो खो ना जाए। बेचारी जैनिया भी फू को परेशान नहीं करना चाहती थी, फ़ौरन से वॉशरूम का बहाना जाकर वहाँ अपना हुलिया चेंज कर देती है और फू के सामने आ गई। कहने लगी, मैं रास्ता भूल गई थी और पता नहीं कैसे मुझे चोट भी लग गई। इस पर फू से डांटने लगा कि तुम कितनी केयरलेस हो, अब बैठो जरा मुझे चेक करने दो। हमेशा की तरह जैनिया उससे नोक झोंक करने के लिए तैयार बैठी थी एंड फूस को चुप करवा कर कहने लगा कि कभी तो अपना मुँह बंद कर लिया करो, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें किसी से मिलवाना चाहता हूँ। यहाँ कर देखा तो इस बार शैनशिंग गायब थी और इस पर फूगुनन को डांटने लगा कि तुम इतने लापरवाह कैसे हो सकते हो, अगर वो गुम हो गई तो। बेचारी जैनिया की तो ड्रिंक ही गले में फंस जाती है कि अभी तो मैं जैनिया बन के आई थी, क्या अब मुझे दोबारा शैनशिंग बनना पड़ेगा। पर फू कोई खतरा मोल लेना नहीं चाहता था, इसलिए उसे शैनशिंग को ढूँढने के लिए जाना पड़ा और यहाँ जैनिया को भी वॉशरूम का बहाना करके वहाँ से भागना पड़ा। जल्दी से अपना हुलिया चेंज किया, शैनशिंग बनकर फू के सामने आई, उसे बताया कि मैं बस यहाँ की सीनरी देख रही थी। उसे ढूंढ कर लाने के बाद अब जैनिया गायब थी और फू उसे ढूँढने के लिए जाता है। बेचारी जैनिया को ये आंख मचोली खेलनी पड़ी। इस सब में गुनन अपने आप को बहुत बेबस फील कर रहा था क्योंकि वो तो सब कुछ जानता था, इसके बावजूद भी ना वो जैनिया को कुछ कह सकता है और ना ही फू को। खैर, काफ़ी देर तक तो वो भी इन दोनों की ये आंख मचोली देखता रहा और आखिरकार तंग आकर वो शैनशिंग को जैनिया बुला देता है। कहने लगा कि अब एक्टिंग करना बंद कर दो, मैं सब कुछ सच सच जानता हूँ। अब जब वो सब कुछ जान गया था तो जैनिया भी उससे मजीद कुछ नहीं छुपाती, उसे सच सच बता दिया कि मैं यहाँ सिर्फ़ अपने डैड के बारे में इंफॉर्मेशन लेने आई हूँ। जिस दिन मुझे उनके बारे में इंफॉर्मेशन मिल गई मैं यहाँ से चली जाऊँगी, लेकिन तब तक तुम मेरे सीक्रेट के बारे में किसी को कुछ मत बताना। इवन के वो फू को भी इस बारे में कुछ नहीं बताना चाहती थी और गुनन को भी इस बारे में उसे बताने से मना किया, क्योंकि एक दिन वो डायरेक्टली गायब हो जाएगी और इस तरह फू को पता लग ही जाएगा। गुनन ने उससे वादा किया कि मैं इस बारे में किसी को कुछ नहीं बताऊँगा और अगर कभी भी तुम्हें मेरी हेल्प की ज़रूरत पड़े तो मैं हमेशा तुम्हारे लिए हाजिर हूँ। इसके बाद जब ये दोनों फू के पास वापस आते हैं और वो जेनिया के बारे में पूछने लगा तो इस पर गुनन ने बताया कि वो सो गई है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा थक गई थी। मेरे ख्याल से तुम्हें भी उसे सोने देना चाहिए और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज़ के थर्टींथ एपिसोड की तरफ़। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है कि सभी माउंटेन के टॉप पर जाकर टूटते हुए तारे देखना चाहते थे ताकि अपने अपने लिए विश कर सके। फू जेनिया को वहाँ अकेले छोड़कर नहीं जाना चाहता था, मगर गुनन और एला ने किसी भी तरह करके उसे अपने साथ जाने के लिए राज़ी किया। काफ़ी रास्ता तय करने के बाद भी ये लोग माउंटेन के टॉप पर नहीं पहुँचते, अंधेरा भी होने वाला था और ये रास्ता भी खतरे से खाली नहीं है, इसलिए गुनन ने डिसाइड किया कि हमें अपनी सेफ्टी के लिए वापस जाना चाहिए। बाकी सब भी उसकी बात मान जाते हैं। फिर वापस आते समय शनशिंग का पाँव फिसल जाता है, वो नीचे गिर गई और फू भी उसको बचाते बचाते उसके साथ गिर पड़ा। एला फू के लिए काफ़ी ज़्यादा वरीड हो गई, उसे समझ नहीं आती कि मैं इन दोनों को कैसे बचाऊं और उसे ऐसे पैनिक करता हुआ देखकर हान और गुनन उसे समझाने लगे कि इस वक्त हमें पैनिक नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें इन दोनों की हेल्प करने के लिए फ़ौरन से रेस्क्यू टीम को बुलाना होगा।
इधर फोर जैनिया को दिखाया जाता है, जिनकी जान तो बच चुकी थी, बस छोटी मोटी खरोशी आई है और गिरने की वजह से बेहोश हो गए थे। जैसे ही वो दोनों होश में आते हैं तो जैनिया ने देखा कि फू को काफ़ी ज़्यादा चोटें लगी थी, उसे संभालने लगी, जिस पर फू बोला कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। जैनिया को इस बात के लिए डर भी लग रहा था कि वो दोनों यहाँ अकेले हैं और पता नहीं कब तक रहना पड़ेगा, क्योंकि वो दोनों अपना फ़ोन भी खो चुके थे। आफ्टर दैट दोनों हेल्प के लिए गुनन को आवाज़ें लगाने लगे, लेकिन काफ़ी नीचे गिरने की वजह से उन दोनों की आवाज़ें भी उस तक नहीं पहुँचती। ये देखकर फूशन को समझाने लगा कि तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हारे पास हूँ और वैसे भी वो लोग हमें जल्दी ही ढूंढ लेंगे। टेम्परेचर लो होने की वजह से वहाँ काफ़ी ज़्यादा ठंड थी, इसलिए फू ने उसे अपनी जैकेट पहना दी, उसे बातों में लगा दिया ताकि उसे डर ना लगे। कहने लगा, कितना रोमांटिक लग रहा है ना सब कुछ। अच्छा होता तुम्हारे साथ गुनन होता तो उसे भी हीरो वाली फीलिंग्स आती। इस बात पे जैनिया को भी हँसी आ गई कि हम मुसीबत में फंस गए हैं और अभी भी तुम्हें मज़ाक सूझ रहा है। इसके बाद फू जैनिया को लगी हुई खरोश देख रहा था और उसने बगैर कुछ सोचे समझे उसे बोल दिया कि मैं तुम्हें लाइक करती हूँ। फू पहले तो उसकी बात सुनकर स्पीचलेस हो गया, फिर उसे बताने लगा कि मैं पहले से ही किसी को पसंद करता हूँ। गुनन भी इन दोनों को ढूंढते ढूंढते यहाँ तक पहुँच आया और उसको अपनी पसंद के बारे में बताते हुए चुपके से सुनने लगा। फू ने बताया कि जैनिया ही वो लड़की है जिससे मैं प्यार करता हूँ। मैं नहीं जानता कि ये सब कुछ कब और कैसे हो गया, लेकिन जब मैं उसके पास होता हूँ तो मैं भूल जाता हूँ कि मैं एक मॉडल हूँ। हाँ थोड़ी सी जिद्दी है वो, थोड़ी सी पागल, पर धीरे धीरे वो मेरी ज़िंदगी का बहुत अहम हिस्सा बन गई। मैं जानता भी नहीं था कि वो मेरे लिए इतनी ज़्यादा स्पेशल हो जाएगी। उससे दूसरे मेल फ्रेंड्स के साथ बातें करते हुए देखकर मुझे जलसी होने लगी। उसे प्रोटेक्ट करना अच्छा लगता है मुझे। तभी मुझे रियलाइज़ हुआ कि शायद मुझे उससे प्यार हो गया। इधर शनशिंग को भी ये जानकर खुशी हुई कि जैनिया जिस तरह भी है, फू ने उसे उसी तरह ही पसंद किया। एंड फू से सॉरी करने लगा कि शायद मैंने तुम्हें हर्ट कर दिया, पर तुम्हें एक बात बताऊँ, मेरा दोस्त गुनन बहुत अच्छा है, तुम्हें उसे एक चांस देना चाहिए। यहाँ गुनन के मुँह से आवाज़ निकल जाती है उसे रोकने के लिए और उन दोनों को भी पता चल गया कि वो हमें ढूंढते ढूंढते यहाँ तक आ चुका। कहने लगा कि मैंने कुछ ज़्यादा नहीं सुना और एला को कॉल करके बताया कि तुम्हें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, ये दोनों बिल्कुल ठीक हैं। नेक्स्ट सीन हमें स्कूल का दिखाया जाता है, जहाँ फू फैंग फैंग को देखकर उसे जेनिया के बारे में पूछने लगा कि मुझे कब से नज़र नहीं आई, वो ठीक तो है ना? जिस पर उसने बताया कि जेनिया की तबीयत कुछ ठीक नहीं है, इसलिए आज वो क्लासेस लेने भी नहीं आएगी। जबकि जैनिया ये जानने के बाद के फू उसे लाइक करता है, उसे जानबूझकर फेस नहीं करना चाहती। इधर फू का भी क्लासेस लेने को दिल नहीं करता जब उसे जैनिया की तबीयत का पता चला और ये भी कि आज वो सारा दिन क्लास में नहीं आएगी। दूसरी तरफ़ मिस्टर जाओ को दिखाया गया, जिसे काफ़ी ज़ोर की आई थी, वो वॉशरूम में जा ही रहा था कि सामने उसे एक प्यारी सी लेडी खड़ी हुई नज़र आई और वो कोई और नहीं बल्कि हमारा फू ही था। ये देखकर उस बेचारे को तो लगा कि शायद गलत जगह आ गया। इसके बाद फू जाता है गर्ल्स हॉस्टल जैनिया से मिलने के लिए और वहाँ भी उसे हॉस्टल इंचार्ज ने रोक दिया। पर अच्छी बात यह थी कि इसे देखने के बावजूद भी इसे पहचान नहीं सकी और फूस को चकमा देते हुए वहाँ से निकल गया।
इधर जैनिया उसकी आवाज़ सुनकर शॉक्ड हो जाती है कि अब ये कहाँ से टपक पड़ा, मैं इसी से बचने के लिए तो क्लासेस भी लेने नहीं जा रही। सोने का नाटक करने लगी और फू इसके पास आकर इसे जगाता है। फिर जैनिया अचानक से इसे लड़की वाले रूप में देखकर तो काफी ज्यादा डर गई। उसे डांटने लगी कि तुम्हें लड़की बनने का इतना ज्यादा शौक हो गया, अगर यहाँ तुम्हें किसी ने देख लिया तो तुम्हें पता है कितनी बड़ी मुसीबत बन जाएगी। फू बोला, अगर मैं लड़की ना बनता तो यहाँ कैसे आता, तुम्हारी तबीयत खराब थी इसलिए तुम्हारे लिए खाने को लेकर आया हूँ, और एक तुम हो ऊपर से मुझे डांट भी रही हो। आफ्टर दैट ये जानने के बाद के फू उसके लिए अपने हाथों से बनाकर लेकर आया है, जैनिया को भी काफी ज्यादा अच्छा लगा और फू उसकी आंखों में देखकर उसे डांट रहा था कि तुम हमेशा खुद को चोट लगवा देती हो या फिर बीमार होकर बैठ जाती हो और ऐसे प्रिटेंड करती हो जैसे कुछ भी नहीं हुआ। यहाँ एंट्री होती है हमारी फैंग फैंग की, जिसने फू को देखते ही उसे एक आवारा लड़का समझ लिया और ये भी मुंह छुपाते हुए वहां से भाग निकला। बेचारी जैनिया उसे क्या समझाती, अब तक तो उसके शोर से पूरे हॉस्टल को पता चल चुका था। नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया गया जहां क्लास में भी सब इसी बारे में बात कर रहे थे, लेकिन अच्छी बात यह थी कि फैंग फैंग उसे पहचान नहीं सकी थी सिवाय इसके कि उसने लड़कियों वाले कपड़े पहन रखे थे। दूसरी तरफ यहाँ गुनिन को भी कुछ न कुछ इस बात का अंदाजा तो था कि वो जरूर फू ही होगा, पर उसे चिढ़ाते हुए कहने लगा कि तुम तो उस लड़के के बारे में कुछ नहीं जानते होगे। फू भी ऐसे दिखा रहा था जैसे उसे कुछ नहीं पता और जैनिया के आने के बाद गुनन उससे भी पूछने लगा कि तुम्हें उस बदतमीज लड़के ने ज्यादा तंग तो नहीं किया ना। अब ये बेचारी उस लड़के के बारे में क्या ही बताती। दूसरी तरफ से क्लास प्रेसिडेंट ने आकर बताया कि तुम्हें मिस चैन बुला रही है और पता नहीं क्यों वो काफी सीरियस लग रही थी। जब जेनिया टीचर चैन के पास जाती है तो वो बोली कि तुम यहाँ सिर्फ अपने फादर की इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आई थी ना, उनके बारे में सर्च करते हुए मुझे एक बड़ी इन्फॉर्मेशन मिली है और वो ये कि तुम्हारे मॉम डैड की एक कार एक्सीडेंट में मौत हो गई थी। मैं नहीं जानती कि मैंगडी कॉलेज ने इस बात को क्यों छुपा कर रखा, लेकिन तुम्हारे ग्रैंडपा ने जरूर तुम्हारी बेहतरी के लिए ही तुम्हें नहीं बताया। जैनिया को ये जानकर काफी बड़ा सदमा लगता है। वो वहां से भागते हुए बाहर आई और अपने ग्रैंडपा को कॉल करके उनसे पूछने लगी कि आखिर आपने मुझे सच्चाई क्यों नहीं बताई, आपने हमेशा मुझसे झूठ बोला कि मेरी मॉम की डेथ इलनेस की वजह से हुई और मेरे डैड उसे छोड़कर चले गए थे। ग्रैंडपा उसे क्लियर करने की कोशिश करते हैं पर जैनिया और कुछ भी नहीं सुनना चाहती थी और एट लास्ट वो ये भी जान गई कि मेरे मॉम डैड ने मुझे मैंगडी कॉलेज आने के लिए क्यों कहा था। रोते हुए रोड के बीच बैठ जाती है और उसके फ्रेंड्स भी उसे ढूंढते ढूंढते यहाँ तक पहुंच आए। उससे रोने की वजह पूछते हैं, जिस पर जैनिया बोली कि मेरे डैड इस दुनिया में नहीं रहे। आफ्टर दैट जैनिया ने उन तीनों को पूरी बात बताई कि मैं यहाँ सिर्फ अपने डैड की इन्फॉर्मेशन लेने के लिए आई थी, अब जब वो ही नहीं रहे तो शायद मेरा भी यहाँ रुकने का कोई मतलब नहीं। लेकिन फू अभी तक भी ये बात नहीं जानता कि शनशिंग ही जैनिया है। उसे रोकने के लिए कहता है, बताता है कि प्लीज हमारी खातिर यहाँ से मत जाओ। उन तीनों के इंसिस्ट करने पर जैनिया भी वहीं रुक जाती है। तो दूसरी तरफ एला ने उसे बर्डनाइज करने के लिए फिर से काफी ज्यादा काम पकड़ा दिया। आज वो जितनी मर्जी बातें सुनाए जैनिया उससे बहस करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं थी और ये बात गुनन भी अच्छे से जानता था। उसके हाथ से फाइल लेते हुए कहने लगा कि तुम अपने रूम में जाकर रेस्ट करो, तुम्हारे लिए ये काम मैं कर दूंगा।
इसके बाद उसे जेनिया की डाटा फ़ाइल मिली, जिसमें से उसने ज़रूर कुछ इंपॉर्टेंट देख लिया था। नेक्स्ट सीन में फेंग फेंग जेनिया को लेकर एक अंधेरी जगह पर ले आई थी और खुद भी उसे छोड़कर वहाँ से गायब हो गई, जबकि जेनिया को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि आखिर ये हो क्या रहा है। फिर अचानक से वहाँ लाइट्स ऑन हुई और उसके सभी फ्रेंड्स उसे बर्थडे विश कर रहे थे। जेनिया को भी देखकर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा बिकॉज़ इससे पहले कभी भी उसने अपनी फ्रेंड्स के साथ बर्थडे सेलिब्रेट नहीं की थी। इस सरप्राइज़ का सारा का सारा क्रेडिट हमारे गुनन को जाता है क्योंकि उसने ही डाटा फ़ाइल से जेनिया की बर्थ डेट निकाल ली थी। खैर, उन सबने काफ़ी अच्छे से सेलिब्रेट किया, इसलिए भी कि वो लोग जेनिया को हैप्पी फील करा सके और उसे अपने मॉम डैड की याद ना आए। इन सब के जाने के बाद फू ने जेनिया को गिफ्ट देने के लिए एक सॉन्ग सुनाया जो कि उसने अपनी मॉम के लिए लिखा था। सिर्फ़ यही नहीं बल्कि उसे हक करके सहारा दिया, उसे समझाया कि तुम्हारे मॉम डैड कभी भी ऐसा नहीं चाहते होंगे कि तुम उनके लिए अपने आँसू बहाओ। अपने गले से उतार कर उसे एक लॉकेट भी पहनाया जो कि फू को उसकी मॉम ने दिया था ताकि वो हर डेंजर से बचा रहे। अब वो चाहता है कि ये लॉकेट हमेशा के लिए जैनिया की प्रोटेक्शन करे और उसने भी वादा कर लिया कि मैं हमेशा तुम्हारे लिए इसको संभाल कर रखूँगी। इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज़ के फोर्टीन एपिसोड की तरफ़। एपिसोड के स्टार्ट में हमें जैनिया को दिखाया जाता है जो कि फू के दिए हुए लॉकेट को देखकर खुश हो रही थी कि वहीं एला आती है काफ़ी ज़्यादा गुस्से में, उसे डांटते हुए कहने लगी, तुम्हें मैंने मना किया था ना कि फू से दूर रहना, जब से तुम यहाँ आई हो सब कुछ गड़बड़ हो गया है। वही फू भी आकर उसे लड़ाई करने से मना करता है और एला उसे पूछने लगी कि तुमने मुझे बताए बगैर इसकी बर्थडे सेलिब्रेट क्यों की। जैसे ही वो जैनिया को थप्पड़ मारने वाली थी, फू ने उसे रोक दिया, उसे डांटने लगा कि तुमने अपनी हद ही पार कर दी। इस पर एला हट होकर वहाँ से चली गई। नेक्स्ट सीन में हमें उसे यियंग के साथ दिखाया गया, जहाँ एला उसे अपने दिल का दुखड़ा सुना रही थी कि तुम्हें आज भी मेरी फेवरेट ड्रिंक याद है और एक फू है जो शायद अब मुझे पसंद नहीं करता। हम सब बचपन के दोस्त हैं, एक साथ बड़े हुए, लेकिन जब से वो जैनिया आई है फू ने मुझे इग्नोर किया और आज तो उसने मुझे उस जैनिया की खातिर डांटा। यियंग से भी उसका ये रोना धोना नहीं देखा जाता बिकॉज़ वो सभी बचपन के अच्छे दोस्त थे। इसके बाद जैनिया फेंग फेंग के साथ अपने हॉस्टल जा रही थी और यियंग उसके सामने आकर उसे वार्न कर देता है कि आज के बाद फूफेंग से दूर रहना। जैनिया उससे डरने वाली तो नहीं थी, ना ही उसकी बात मानने वाली है, लेकिन जब यियंग ने उसका लॉकेट छीन लिया तो इस पर जैनिया को भी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आया। अपने कराटे स्किल से उसे बीटअप करना चाहती थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो खुद ही स्टेज से नीचे गिर पड़ी। यियंग का जैनिया को नुकसान पहुँचाने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन वो जैनिया को फू से दूर रहने का कहकर सिर्फ़ एला को खुशी देना चाहता था। इसके बाद हमें जैनिया को हॉस्पिटल में दिखाया गया, जहाँ वो फेंग फेंग को मना कर रही थी कि इस बारे में फू को कुछ भी मत बताना और यियंग का नाम तो गलती से भी अपने मुँह से मत निकालना। वो भी फेंग फेंग को बता ही रही थी कि वही फू आ जाता है और उसकी ये हालत देखकर कहने लगा कि ये कोई एक्सीडेंट तो नहीं हो सकता, मुझे सच सच बताओ ये सब कुछ यियंग ने किया ना। इसके कुछ भी क्लियर करने से पहले वो पहुँच जाता है यियंग के पास, उस पर गुस्से में चिल्लाते हुए कहने लगा, मैंने तुम्हें मना किया था ना जैनिया से दूर रहना, अगर तुम्हें कोई मसला है तो मुझसे आकर बात करो। इसी बात को लेकर उन दोनों की लड़ाई स्टार्ट हो गई। जैनिया और फेंग फेंग भी कुछ ज़्यादा बुरा होने से पहले पहले वहाँ पहुंचकर इन दोनों को रोकना चाहती थी।
यहाँ आकर देखा तो इन दोनों की बुरी तरह से लड़ाई हो रही थी और फनी बात तो ये है कि वहाँ हीलियम गैस लीक होने की वजह से इन दोनों के वॉइस इफेक्ट भी चेंज हो चुके थे। आफ्टर दैट यही गैस इनहेल करने की वजह से फू को एक पुराना इंसिडेंट याद आने लगा और येंग को उठाकर बुरी तरह से फेंक देता है, लेकिन फॉर्चुनेटली फैंग फैंग ने उसके सामने आकर उसे बचाने की कोशिश की। इधर फू की हालत इतनी ज्यादा खराब हो गई थी कि वो फैंग फैंग की हेल्प करने के लिए भी नहीं रुकता और वहां से भाग गया। इसके बाद हमें येंग और फैंग फैंग दोनों को हॉस्पिटल में दिखाया गया। जैनिया इनके लिए खाने को लाई थी, जिसके लिए येंग ने मना कर दिया। दूसरी तरफ से एला भी येंग के बारे में सुन के उसके पास पहुंच आई। फैंग फैंग को थैंक यू करने के बजाय उसके बारे में बुरा भला कहती रही कि मैं ऐसी लड़कियों को बहुत अच्छे से जानती हूँ, जरा से अमीर लड़के देखे नहीं कि उनके पीछे पड़ जाती हैं। नेक्स्ट सीन में हमें गुनन को दिखाया गया जो फू के बारे में काफी ज्यादा परेशान हो रहा था क्योंकि अभी तक उसका कोई अता पता नहीं कि वो कहाँ चला गया। जैनिया से ये जानने के बाद कि वहाँ हीलियम गैस होने की वजह से सांस लेना मुश्किल हो रहा था, अब तो गुनन को पक्का यकीन हो गया कि फू अपने साथ कुछ बुरा कर देगा। जैनिया ने भी इसके पीछे की वजह पूछी, जिस पर गुनन ने बताया कि लिया एला की बड़ी बहन थी और हम सभी बचपन के बहुत अच्छे दोस्त थे। कार एक्सीडेंट होने की वजह से दोनों ही दरिया में गिर गए थे। फू को तो रेस्क्यू कर लिया गया मगर लिया की जान नहीं बच सकी। तब से लेकर आज तक फू उसकी मौत के लिए खुद को जिम्मेदार समझता है और जब भी उदास हो जाए तो कई दिनों तक अपने घर से डिसअपियर हो जाता है। अब ये जानने के बाद जैनिया को भी उसकी काफी फिक्र होने लगी। उन्होंने एला और हान के साथ टीम बनाई फू को ढूंढने के लिए, इससे पहले कि वो खुद को कोई नुकसान पहुंचा दे। काफी ढूंढने के बाद भी उन लोगों को फू नहीं मिलता और एला को ये कॉफी शॉप देखकर अपने पहले के दिन याद आने लगे जब फू से यहाँ कॉफी पिलाने के लिए लेकर आया करता था। पर कहीं ना कहीं उसे ये बात भी रियलाइज हो गई कि फू मुझे प्यार नहीं करता था बल्कि मेरी बहन की मौत का गिल्ट छुपाने के लिए सिर्फ मुझे प्रोटेक्ट करना चाहता था। अब एला को हर्ट होता हुआ देखकर हान को भी उसके लिए बुरा लगता है, हालांकि उसने सीक्रेटली हमेशा जैनिया का साथ दिया। दूसरी तरफ हम जैनिया और गुनन को देखते हैं जो अभी तक फू को ढूंढ रहे थे, लेकिन इतनी रात होने के बावजूद भी उसका अभी तक कोई अता पता नहीं चला। नेक्स्ट सीन में फू को दिखाया गया जो कि अकेले बैठकर लिया को याद कर रहा था, वो भी उसी सीक्रेट जगह में जो कि उसने सिर्फ जैनिया को ही दिखाई थी। इधर जैनिया भी सोचती रही कि फू कहाँ जा सकता है, कहाँ जा सकता है, और तभी उसे याद आया कि हाँ वही तो गया होगा जहाँ वो हमेशा जाता है खुद को कंफर्ट करने के लिए। फौरन से उसे ढूंढने के लिए उसके पास पहुंची और यहाँ फू को देखकर उसे सुकून मिला, पर साथ ही उसे डांटने लगी कि तुमने मेरे फोन कॉल्स क्यों नहीं उठाए, क्या तुम मुझे जानबूझकर इग्नोर कर रहे थे? तो ठीक है मैं भी यहाँ से जा रही हूँ। इस पर फू उसका हाथ पकड़कर उसे रोक देता है कि प्लीज मत जाओ। आफ्टर दैट जैनिया उसे कंफर्ट करती है कि जो कुछ भी हुआ उसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं, तो खुद को ऐसे ब्लेम करके हर्ट करने का क्या फायदा। लेकिन फू ने बताया कि नहीं, इसमें मेरी गलती भी जरूर है, क्योंकि अगर मैं उस दिन हीरो बनने की कोशिश ना करता तो आज लिया हमारे बीच होती। साथ ही हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया गया जहां येयंग लिया को घर छोड़ने जा ही रहा था कि फू ने जिद की कि आज लिया को घर छोड़ने मैं जाऊंगा, जबकि येयंग ये बात बहुत अच्छे से जानता था कि फू की ड्राइविंग स्किल्स बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। दूसरी तरफ से गुनन बोला कि अगर ऐसी ही बात है तो क्यों ना तुम दोनों एक फाइट लड़ो, जो भी जीता वही लिया को घर छोड़ने के लिए जाएगा। फाइट में जीत जाने के बाद फू खुशी खुशी लिया को घर छोड़ने के लिए जाता है, पर जाते हुए वो अपनी हीरोगिरी दिखाता है और काफी फास्ट चल रहा था।
इसी दौरान फू को पता चला कि गाड़ी की ब्रेक्स फेल हो चुकी है और अब रुकने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। अनफॉर्चुनेटली इनकी गाड़ी दरिया में गिर जाती है। फू को तो रेस्क्यू कर लिया गया, मगर लिया की जान नहीं बच सकी। जैनिया ने उसे बताया कि जो कुछ भी हुआ तुमने इसमें जानबूझकर तो कुछ भी नहीं किया ना, और सच बताऊं तो मैंने आज तक तुम जैसा ब्रेव लड़का कभी भी नहीं देखा जो अपनी हर प्रॉब्लम को अकेले ही फेस करे। फू भी उसकी बातें सुनकर कहने लगा कि मैं अब अपनी जिंदगी में एक और इम्पोर्टेंट पर्सन को नहीं खोना चाहता, मुझसे वादा करो कि तुम हमेशा मेरे साथ ही रहोगी। इस पर जैनिया ने भी उससे वादा कर लिया कि हाँ, हमेशा मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी सबसे अच्छी दोस्त बनकर रहूंगी। नेक्स्ट सीन में वो दोनों जाते हैं फेंग फेंग के पास। फू ने उसे सॉरी किया कि जो कुछ भी हुआ वो बाय मिस्टेक हुआ, मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहता था। येंग के लिए भी खाने को लाया था, उसे बताता है कि अगर खाना चाहते हो तो खा लो, वरना तो फिर तुम्हारी अपनी मर्जी। वो भी ऐसे एटीट्यूड दिखा रहा था जैसे अगर अब मैं जख्मी ना होता तो तुम देख लेते मैं तुम्हारे साथ क्या करता। आफ्टर that येंग जेनिया से हेल्प मांगता है कि क्या तुम प्लीज मुझे वॉशरूम ले जाओगी, जिस पर फू आगे आते हुए कहने लगा तुम्हें शर्म नहीं आती, एक लड़की से हेल्प मांग रहे हो, चलो मैं तुम्हें लेकर जाता हूँ। येंग उसकी हेल्प लिए बगैर खुद ही वॉशरूम जाने लगा, मगर फू भी उसके पीछे पीछे यहाँ पहुंच आया और वापस जाते हुए भी फू उससे पूछे बगैर उसे सहारा देने लगा। रूम में पहुंच जाने के बाद फू को डैनियल की कॉल आती है, जिसने उससे बताया कि तुम्हें एक बीच के लिए एड की शूटिंग करनी होगी। जैनिया को यह जानकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा बिकॉज वो जानती थी कि फू को पानी से डर लगता है, पर फू बोला कि तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं, डैनियल मेरे पास होगा, वो सब कुछ संभाल लेगा। दूसरी तरफ येंग फेंग फेंग से कह रहा था कि तुम्हें मेरी हेल्प नहीं करनी चाहिए थी और वैसे भी हम दोनों बिल्कुल अलग स्टैंडर्ड से हैं, इसलिए बेहतर होगा कि हम दोनों एक दूसरे के मसलों में ना ही पड़े। शायद फेंग फेंग को भी उसका ये कहना पसंद नहीं आया, बोली कि मैंने कुछ भी सोच समझ के तुम्हारी हेल्प नहीं की थी और तुम परेशान नहीं हो, मैं इसके लिए तुम्हें ब्लेम नहीं कर रही। नेक्स्ट सीन में हमें फू को दिखाया गया जो कंपनी पहुंचकर अपने बॉस और डैनियल की चुपके से बातें सुन रहा था, जहां डैनियल बॉस को मना कर रहा था कि यह एड फू के लिए सूटेबल नहीं, पर वो किसी भी तरह उसकी बात नहीं मानती। उसे बताती है कि अगर फू को अपनी रिपुटेशन की परवाह है तो उसे हर हाल में ये ऐड करना ही पड़ेगा। फू भी बगैर कुछ सोचे समझे अंदर जाकर बता देता है कि मैं ये ऐड करने के लिए तैयार हूँ। इसके बाद फू अपना डर खत्म करने के लिए टब में पानी डाल देता है, पर जैसे ही उसने अपना फेस अंदर किया उसे फिर से लिया नजर आने लगी। जैनिया भी उसके घर उससे मिलने के लिए गई थी, जहां उसकी मैड ने बताया कि वो बात लेने गया हुआ है। काफी टाइम वेट करने के बावजूद भी अब तक वो बाहर नहीं आया, इसलिए जैनिया ही नॉक करके अंदर चली गई और जब देखा तो फू बेहाल होकर नीचे पड़ा हुआ था। उसकी इन स्टूपिड हरकतों पर जैनिया उसे डांटने लगी कि अगर तुम्हें अपना डर ही खत्म करना था तो मुझे बताते ना, मैं तुम्हारी हेल्प करती। फू ने बताया कि मैंने एड शूट करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है और मेरे पास अपने डर को खत्म करने के लिए सिर्फ एक ही हफ्ता बचा है। ये एक हफ्ता जैनिया को उसका डर खत्म करने के लिए बहुत थोड़ा सा टाइम लगा, लेकिन फू से बताता है कि तुम मेरी टेंशन लेना बंद करो। इस बात पर उन दोनों की नोक झोंक स्टार्ट हो जाती है और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ।
Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज़ के फिफ्टींथ एपिसोड की तरफ़। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि जब ये दोनों रूम में मस्ती मज़ाक कर रहे थे तो इसी दौरान जैनिया को एक छोटा सा म्यूज़िक बॉक्स मिला जिसे वो तो नहीं पहचान पा रही थी, मगर वो बोला कि चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि ये क्या है और कैसे काम करता है। फिर फू ये म्यूज़िक बॉक्स लगाकर उसे गाना सुनाने लगा और सिंग करते हुए वो इतना ज़्यादा काम था कि उसे आसपास की फ़िक्र ही नहीं रही और जैनिया ने भी इस बात को नोटिस किया। सॉन्ग खत्म होने के बाद फू ने बताया कि जब वो सिंगिंग करता है तो वो सब कुछ भूल जाता है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे वो किसी नई दुनिया में आ गया हो। इससे जैनिया को फू का डर खत्म करने के लिए आइडिया आया। उसने बताया कि आज से तुम और मैं हम दोनों मिलकर तुम्हारा डर खत्म करने की कोशिश करेंगे और मुझे यकीन है कि एक हफ़्ता काफ़ी होगा, लेकिन इसके लिए तुम्हें मुझसे वादा करना होगा कि मैं तुम्हें जैसे जैसे करने को कहूँगी तुम्हें वैसा ही करना होगा। वो भी उससे वादा कर लेता है और इसके अगले ही सीन में हम इन दोनों को मॉर्निंग में उठते हुए देखते हैं अपने फ़र्स्ट डे के प्लानिंग के साथ। सबसे पहले जैनिया उसे सिनेमा हॉल लेकर आती है उसे एक एनीमे मूवी दिखाने के लिए, पर वो देखकर इतना ज़्यादा डर गया जैसे वो खुद ही पानी में डूब रहा हो। किसी भी तरह करके जैनिया उसे शांत करवाती है, वहाँ से बाहर लेकर आई, उसे बताया कि अगर तुम कोशिश ही नहीं करोगे तो ऐसा कैसे चलेगा। फू तो फ़र्स्ट डे ही हिम्मत हार गया, वो मजीद नहीं करना चाहता था, मगर जब जैनिया ने उसका डर खत्म करने की टान ली तो अब फू को भी पीछे हटने नहीं देती। उसे एक्सरसाइज कराने के बहाने सेंटर में ले आती है जो कि एक फाउंटेन था, और जिस तरह फेयरलेस होकर जैनिया उसे एक्सरसाइज करके दिखा रही थी, ये देखकर तो फू को भी अपना डर भूल गया। दोनों ही मस्ती मज़ाक करते हुए पानी के साथ खेलने लगे। इसके बाद जैनिया फू को स्विमिंग पूल लेकर जाती है। पहले तो फू स्विमिंग पूल के अंदर जाने के लिए मना कर रहा था, लेकिन बाद में जब जैनिया ने उसे छोटे छोटे से टारगेट्स दिए तो फू ने उसे सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिए। आज की ट्रेनिंग यहीं पर कंप्लीट हो जाती है। अगली सुबह जैनिया दोबारा फू को ट्रेनिंग के लिए उठा रही थी, मगर वो इतना ज़्यादा रिलैक्स हो गया था कि उसका उठने को भी दिल नहीं कर रहा। इस पर जैनिया उसे ज़बरदस्ती उठाने की कोशिश करती है। इसी दौरान उन दोनों को मेट देख लेती है इस पोजीशन में और वो तो गलत ही समझ बैठी। इन दोनों को भी काफ़ी ज़्यादा एम्बेरसमेंट हुई। फ़ौरन से उठकर तैयार होते हैं और जैनिया ने बताया कि आज तुम्हारे लिए एक बड़ा सरप्राइज़ है। आफ्टर दैट हमें दिखाया गया कि जैनिया फू को ब्लाइंड फोल्ड पहनाकर उसे बीच साइड पर ले आई थी और फ़र्स्ट साइड में तो फू को देखकर काफ़ी ज़्यादा डर लगा। पर जब जैनिया ने उसे रिलैक्स किया, उसे बताया कि अपनी आँखें बंद करके सिंगिंग स्टार्ट कर दो, जब म्यूज़िक तुम्हारे पास है तो कुछ भी तुम्हारा स्टेज बन सकता है। तो फू भी उसे फॉलो करते हुए सिंगिंग करके आगे बढ़ता गया। इस तरह उसका डर भी काफ़ी हद तक कंट्रोल में था। जैनिया जानबूझकर गहरे पानी की तरफ़ चली जाती है ताकि फूस को रेस्क्यू कर ले और लिया को ना बचाने का गिल्ट हमेशा के लिए उसके दिल से निकल जाए। और होता भी बिल्कुल ऐसा ही है जैसा जैनिया ने सोचा था। फूस को डूबता हुआ देखकर बगैर अपनी परवाह किए उसे बचाने के लिए पानी में कूद पड़ा।
उसे सक्सेसफुली बचा लेता है, पर दोनों ही बेहोश हो गए और अगले ही सीन में हमें फू को हॉस्पिटल में दिखाया गया। वो जैसे ही उठता है सबसे पहले उसने जैनिया का पूछा। डैनियल ने बताया कि वो बिल्कुल ठीक है, फिलहाल तो यहाँ नहीं है, लेकिन जाते जाते तुम्हारे लिए एक वॉइस मैसेज छोड़ गई। इस वॉइस मैसेज में जैनिया ने बताया कि कल तुम मुझे रेस्क्यू करते हुए बहुत हैंडसम लग रहे थे और मुझे माफ कर दो कि इतनी बड़ी प्लानिंग मैंने तुमसे पूछे बगैर की। मेरे ग्रैंडपा की तबीयत अचानक से काफी ज्यादा खराब हो गई, इसलिए मुझे जल्दी में वहां से जाना पड़ा। I hope कि तुम अपनी शूटिंग सक्सेसफुली कंप्लीट कर लोगे। फू को जैनिया के लिए वरीड होता हुआ देखकर एला हर्ट हो जाती है और उसका हर्ट होना हान को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। नेक्स्ट सीन में हमें फू को दिखाया गया जो कि लिया की कब्र पर गया था। उसे बताता है कि जो कुछ भी हुआ उसके लिए मुझे माफ कर दो, मेरे लिए तुम आज भी उतनी ही स्पेशल हो जितनी पहले थी और मैं जानता हूँ कि तुम भी ऐसा नहीं चाहती कि मैं अपनी जिंदगी इस डर के साथ गुजारूं। यिंग भी फू को लिया से बातें करते हुए चुपके से देख रहा था। इसके बाद हमें एक लड़के को दिखाया गया जो फू के कंप्यूटर से उसका डाटा चुरा रहा था और ये डाटा चुराने के बाद उसे यिंग को दे देता है। अब ये दोनों मिलकर क्या गुल खिलाने वाले हैं ये तो हम अगले एपिसोड्स में ही जान सकेंगे। फू ने इस एड की शूटिंग इतने अच्छे से कंप्लीट कर ली, डैनियल को देखकर यकीन नहीं आता और बॉस तो अपनी खुशी को लफ्जों में बयान भी नहीं कर पा रही। नेक्स्ट सीन में हमें जैनिया और उसके ग्रैंडपा को दिखाया गया, जहां जैनिया उनसे कह रही थी कि कितने बड़े एक्टर हैं आप, मुझसे तो कह रहे थे कि आपकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई पर आपको तो जुकाम से ज्यादा और कुछ भी नहीं हुआ। जिस पर ग्रैंडपा बोले कि मुझे तुम्हारी याद आ रही थी, तुमने खुद से तो वापस आना नहीं था, इसलिए मुझे यही आइडिया बेहतर लगा। मजीद बताया कि मैंने तुमसे सच्चाई इसलिए छुपा कर रखी क्योंकि मैं भी पहले तुम्हारे डैड को इस एक्सीडेंट के लिए ब्लेम करता था, लेकिन बाद में मुझे रियलाइज हुआ कि शायद तुम्हें सच्चाई जानने का पूरा पूरा हक है। जैनिया ने उन्हें माफ कर दिया ये कहकर कि मेरे पास आपके अलावा इस दुनिया में और कोई भी नहीं बचा और मैं आपको नहीं खोना चाहती। वही जैनिया को फू की कॉल आती है जो इससे मिलने के लिए इसके शहर पहुंच आया था। अब इससे एड्रेस मांगता है, जबकि बेचारी जैनिया को तो समझ नहीं आती कि इसको वापस कैसे भेजे। ग्रैंडपा भी इन दोनों की फ्रेंडशिप के बारे में बहुत अच्छे से जानता था और ये भी कि ये सिर्फ फ्रेंडशिप नहीं बल्कि इससे कहीं ज्यादा बढ़कर है। जैनिया से फोन लेकर फू को एक गांव का एड्रेस दे दिया और जैनिया को बताया कि अगर तुम इस लड़के का असली चेहरा देखना चाहती हो तो जैसा मैं कहता हूँ उसे ही फॉलो करती रहो। जैनिया को समझ तो नहीं आ रही थी कि ग्रैंडपा करना क्या चाह रहे हैं, पर उनको फॉलो करते हुए वर्क्समैन साइकिल लेकर फू को लेने के लिए पहुंच गई। बेचारा फू भी देखकर शौक हो जाता है कि मैं इतना बड़ा सेलिब्रिटी हूँ, इस फनी सी साइकिल में बैठकर कैसे जाऊंगा, अगर किसी ने देख लिया तो। लेकिन जब जैनिया का लाइफस्टाइल ही ऐसा है तो फू को भी एक्सेप्ट करना पड़ा। वैसे बाद में फू को भी ये साइकिल चलाने में काफी मजा आ रहा था। उसे बताता है कि इतना एंजॉय मैंने अपनी लाइफ में कभी भी नहीं किया। आफ्टर that गांव में पहुंचकर जैनिया को याद नहीं आता कि ग्रैंडपा ने उसे किस घर में आने के लिए कहा था और फू भी देखकर हैरान था कि इस पगली को अपना घर भी नहीं पता। फिर उसे घर के सामने लाकर खड़ा कर दिया। फू को तो ये घर रहने के काबिल भी नहीं लग रहा था और जैसे ही उसका दरवाजा खोलता है ऊपर से एक बड़ा डंडा नीचे गिर पड़ा। सामने ही ग्रैंडपा बैठे हुए थे और ये सब उन्हीं की साजिश थी। मेहमान को हेलो हाई किए बगैर उसे ये डंडा गिराने के लिए ब्लेम करने लगे। जैनिया उन्हें ये सब कुछ करने से रोकती है कि कम से कम फू को सांस लेने तो दो, पर ग्रैंडपा ने उसे इस मामले से दूर रहने के लिए कहा।
इसके बाद ग्रैंडपा फू को एक इमोशनल कहानी सुनाने लगा कि ये बीम तो हमारे पुरखों की निशानी थी जिसने हमें हर डेंजर से बचा कर रखा, आज तुमने इसे ही गिरा दिया। उस बेचारे को इतना ज्यादा डरा दिया कि मजबूरन फू को कहना ही पड़ा कि आप फिक्र नहीं करें, मैं अभी इसको फिक्स कर देता हूँ। आफ्टर दैट हम फू को वुडन स्टेयर्स पर खड़े होकर वो बीम फिक्स करते हुए देखते हैं। जैनिया को तो उस पर काफी ज्यादा रहम आ रहा था, मगर ग्रैंडपा को फॉलो करने के अलावा उसके पास और कोई चारा भी नहीं था। अगले सीन में हमें फेंग फेंग को दिखाया गया जो काफी सारे स्टूडेंट्स का ऑर्डर लेकर वापस क्लास में जा रही थी और इतना सारा सामान कैरी किए हुए उसे येयंग ने देख लिया। उसकी हेल्प करने लगा, उसे यह कहकर कि तुम आज ही तो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुई हो और इतना ज्यादा सामान कैरी कर लिया। फेंग फेंग जो कि उसकी कल की बातों से ही नाराज थी, कहने लगी तुमने ही तो कहा था कि बेहतर होगा हम एक दूसरे के मसलों से दूर रहे। ना जाने ये लड़का चाहता क्या है, पहले उसे दूर रहने के लिए कहा और अब उसके दूर जाने पर इसे गुस्सा आ रहा है। दूसरी तरफ फू ने वो बीम फिक्स कर दिया था और अब ग्रैंडपा उसे अपने साथ फार्मिंग पर लेकर जाना चाहते थे। जैनिया को घर रहकर लंच प्रिपेयर करने के लिए कहा। फू तो यहाँ आकर वैसे भी फंस गया था और उसके साथ साथ अब जैनिया भी फंस चुकी है। इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के सिक्सटीन्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें फू और ग्रैंडपा को दिखाया जाता है, जहां ग्रैंडपा उसे फार्मिंग करने का तरीका बता रहा था, उसे करके दिखाता है कि डिगिंग कैसे की जाती है। बेचारे फू ने तो ऐसा कुछ पहले देखा भी नहीं था, लेकिन अब जब उसके सर पर आ गया है तो वो भी करने से पीछे नहीं हटता और जैनिया की खातिर भी उसे करना पड़ा। थोड़ा मुश्किल से ही सही मगर सीख गया। इसके बाद ग्रैंडपा ने उसे फर्टिलाइजर स्प्रेड करने के लिए कहा जो कि गोबर था। फू बोला इस फर्टिलाइजर से काफी फ्रेश ग्रास की स्मेल आ रही है, काफी अच्छी क्वालिटी का लगता है। जिस पर ग्रैंडपा ने जवाब दिया कि हाँ फ्रेश ग्रास ही तो खाती है, स्मेल भी तो फ्रेश ही आएगी। बेचारे फू को तो ये भी नहीं था पता कि उसके हाथ में गोबर है। काफी मेहनत करने के बाद ये घंटे भी गुजर जाते हैं। ग्रैंडपा फू को अप्रिशिएट कर रहा था कि तुमने अच्छे से काम किया। वैसे मैंने सुना है कि तुम एक सेलिब्रिटी हो, तुम्हें नहीं लगता कि ये जगह तुम्हारे लिए सूटेबल नहीं, तुम्हें वापस चले जाना चाहिए। पर फू बोला कि मुझे यहाँ की लाइफ अपनी लाइफ से कहीं ज्यादा बेहतर लगी और आज ही मुझे रियलाइज हुआ कि जेनिया का चाइल्डहुड एक्सपीरियंस कितना अच्छा रहा होगा, इसीलिए तो वो इतनी चीरफुल है, हमेशा हंसती रहती है और हमें ही देख लो जिनकी प्रॉब्लम्स ही खत्म नहीं होती। दोनों ही बातें करते करते घर वापस आते हैं और यहाँ आकर घर से निकलते हुए धुएं को देखा तो ऐसा लगा जैसे अंदर कोई बहुत बड़ा धमाका हुआ हो। इन दोनों के अंदर जाने से पहले पहले जेनिया बाहर आती है और इनको पूरी कहानी सुनाई कि किस तरह मुश्किल से मैंने मछली पकाई। खैर वो तो इसके फेस से पता चल ही रहा था। फिर यहाँ एंट्री होती है नलैन की, लैन बनकर, वो भी ग्रैंडपा की प्लानिंग का हिस्सा बनके। इस सारे ड्रामे में वो जेनिया की बेस्ट फ्रेंड बन जाती है और उसका रोल ये था कि उसे फू से चिपक चिपक कर अपनी तरफ अट्रैक्ट करना होगा। जेनिया को तो उसे ये हरकतें करते हुए देखकर काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था। इसके बाद हम इन सभी को एक साथ लंच करते हुए देखते हैं। बेचारी जेनिया जिसने आज पहली बार कुकिंग की थी बल्कि सब कुछ ही जला दिया था, अब ग्रैंडपा को ही एक इमोशनल कहानी सुनाकर इसे कवर करना पड़ा। सिर्फ यही नहीं बल्कि ग्रैंडपा पहले फू को खाने के लिए फोर्स करते हैं, उसे ये कहकर के तुम हमारे मेहमान हो।
यहाँ तो जैनिया भी उसे नहीं बचा सकती थी और फू को ये गला सड़ा खाना बगैर कोई शिकायत किए खाना पड़ा। हद तो ग्रैंडपा ने तब कर दी जब उन्होंने कहा कि लैन इतनी प्यारी लड़की है और फू भी अच्छा भला हैंडसम है। ऐसा लगता है कि गॉड ने इन दोनों को एक दूसरे के लिए बनाया है। जैनिया तो ग्रैंडपा को ऐसे घूर रही थी जैसे अभी इन दोनों की सच्चाई खोलकर फू के सामने रख दे, लेकिन फिर भी उसने अपने आप पर कंट्रोल किया। लंच फिनिश होने के बाद ग्रैंडपा ने फू और लैन को बेडशीट सुखाने के लिए कहा और लैन तो उसका हाथ पकड़कर जबरदस्ती ही उसे अपने साथ ले गई। ये देखकर जैनिया गुस्से में ग्रैंडपा के पास आई, उनसे पूछने लगी कि आखिर आप दोनों चाहते क्या है, मेरे दुश्मन क्यों बन गए हैं? जिस पर ग्रैंडपा ने उसे समझाया कि थोड़ा सा सब्र रख लो, अगर वो वाकई ही तुमसे प्यार करता है तो वो किसी की तरफ भी अट्रैक्ट नहीं होगा। दूसरी तरफ लैन की भी पूरी पूरी कोशिश थी फू को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की और वो बेचारा जान छुड़ाते हुए कहने लगा कि तुम जैनिया की दोस्त हो, मैं इसलिए तुमसे पोलाइटली बात कर रहा हूँ। जैनिया इन दोनों को साथ देखकर गुस्से में फू का हाथ पकड़कर उसे अपने साथ ले जाती है और फू से पूछ रहा था कि क्या ये लेन सच में तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड है? शायद तुम अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा लोगों से नहीं मिली, इसलिए तो किसी पर भी भरोसा कर लेती हो। जबकि जैनिया सब कुछ समझ रही थी कि वो ऐसा क्यों कह रहा है। आफ्टर दैट दोनों साथ बैठकर अपने पेरेंट्स के बारे में बातें कर रहे थे, जिस पर फू ने बताया कि मेरी मॉम मेरे बचपन में ही गुजर गई थी और मेरे डैड ने कभी मेरे बारे में केयर ही नहीं की, बिल्कुल ऐसे जैसे मैं उसके लिए कुछ भी नहीं। जैनिया बोली कि शायद तुम अपने डैड को सही से समझे नहीं, जब तुम बीमार हुए थे और मैं तुम्हारे घर आई थी तो बाय मिस्टेक मैं उनके स्टडी रूम में चली गई और मैंने देखा कि उन्होंने हर जगह तुम्हारी पिक्चर्स लगाई थी। शायद तुम्हारे डैड में तुम्हें बताने की हिम्मत नहीं कि वो तुमसे कितना ज्यादा प्यार करते हैं। आज फू ने जैनिया को अपने दिल की बात भी बता दी कि जब से तुम मेरे लाइफ में आई हो मैं तब से तुम्हारे बारे में सोचने लगा हूँ और मुझे रियलाइज हुआ कि शायद मुझे तुमसे प्यार हो गया है। जैनिया ने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया या शायद उसे सोचने के लिए कुछ टाइम चाहिए, पर इससे पहले कि फू उसे किस कर पाता यहाँ लैन आ जाती है उन दोनों को डिस्टर्ब करने के लिए। बताया कि ग्रैंडपा तुम दोनों को बुला रहे हैं और फिर साथ चलते हुए लैन ने जैनिया को बताया कि ये लड़का तुम्हारे लिए बिल्कुल परफेक्ट है, बिकॉज जब लैन फू के साथ थी तो उसने जैनिया की काफी सारी बुराइयां की थी कि वो तो बिल्कुल भी प्यारी नहीं है और देखो जरा किस तरह की अजीब सोसाइटी में रहती है, अगर तुम चाहो तो मेरे बारे में सोच सकते हो। पर फू ने उसे डांट कर चुप करा दिया था कि तुम दोस्त होकर उसके बारे में ऐसी बातें कर रही हो, मेरे दिल में उससे ज्यादा प्यारी लड़की और कोई भी नहीं है, कम से कम वो तुम जैसी लड़कियों की तरह तो नहीं। जैनिया भी ये जानकर काफी ज्यादा खुश हो जाती है। इसके बाद हमें नाइट का सीन दिखाया गया जहां फूस का जवाब सुनना चाह रहा था और जैनिया ने बताया कि मुझे इस बारे में सोचने के लिए कुछ वक्त चाहिए। अगली सुबह फू ने उनके घर में बल्ब लगा दिया बिकॉज वहाँ इलेक्ट्रिसिटी सिस्टम नहीं था और ये देखकर तो जैनिया और भी ज्यादा इम्प्रेस्ड हो जाती है। फू ने बताया कि आज ही मुझे यहाँ से जाना होगा क्योंकि अगले हफ्ते मेरी एल्बम रिलीज होने वाली है और उसके लिए कोरिया में मुझे कुछ शूटिंग करनी है। जैनिया उसे एयरपोर्ट छोड़ने के लिए उसके साथ जाना चाहती थी, मगर फू ने उसे घर रहकर ग्रैंडपा का ख्याल रखने के लिए कहा।
उसके जाने के बाद जब ग्रैंडपा ने भी ये बल्ब देखा तो वो भी काफी ज्यादा खुश हो गए और जैनिया को बताया कि मुझे तुम पर फख्र है, तुमने एक सही लड़के का सिलेक्शन किया। अब अगर तुम उसे सच्चाई बताना चाहती हो तो बता सकती हो, क्योंकि मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं रोकूंगा। नेक्स्ट सीन में जैनिया अपने घर वापस आ चुकी थी और फू को कॉल करके बताया कि कल मैं स्कूल वापस जाने वाली हूँ। फू उससे वीडियो कॉल करने के लिए कह रहा था जो जैनिया कहाँ करने वाली थी। ये कहकर मना कर दिया कि लाइट चली गई, अब तुम्हें यहाँ की लाइट के बारे में तो पता ही है। आफ्टर दैट बातों ही बातों में जैनिया उसे चांद देखने के लिए विंडो के पास आने को कहती है, जबकि फू को तो लगा कि शायद जैनिया मुझसे मिलने के लिए यहाँ आ गई है। वो बोली, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? मेरे पास कोरिया आने के पैसे कहाँ हैं, बल्कि मेरे पास तो यहाँ जहर खाने के पैसे भी नहीं। फिर जैनिया को नींद नहीं आ रही थी और फू उसे सॉन्ग सुनाकर सुला देता है। इसके बाद हमें अगली सुबह का सीन दिखाया गया जहां जैनिया मैंगडी कॉलेज वापस आ चुकी थी। आज यिंग उन दोनों से काफी अच्छे से बात कर रहा था, उन्हें साथ लंच करने के लिए भी कहा, जिसके लिए जैनिया ने तो मना कर दिया, लेकिन वो फिर भी इंसिस्ट करता रहा। फेंग फेंग के कहने पर जैनिया भी उनके साथ आ गई, ये सोचकर कि अगर हमारे बीच की लड़ाई खत्म हो जाए तो ज्यादा बेहतर रहेगा। यहाँ यिंग ने जैनिया को प्रीटी भी बोल दिया और उसको तो कुछ समझ नहीं आती कि आखिर ये हो क्या गया है, कहीं इसने नशा वशा तो नहीं कर लिया। उसका ये अजीब सा बिहेवियर हजम करने के लिए जैनिया वॉशरूम जाना चाहती थी और यिंग भी उठ खड़ा हुआ ये कहकर के मुझे भी वॉशरूम जाना है। अब वो चाहता क्या है ये तो हम आगे ही जान सकेंगे। जब जैनिया वॉशरूम से वापस आई तो यिंग बोला कि मैं अकेले में तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ, लेकिन जब जैनिया ने उसे बात करने से मना कर दिया तो वो बोला कि मैं जानता हूँ कि तुम अपने शहर के सबसे अमीर आदमी की ग्रैंड चाइल्ड हो। यानी कि यिंग उसकी सच्चाई जान चुका था बिकॉज उसने जैनिया की इन्वेस्टिगेशन करवाई थी और ये भी कि फू से प्यार करता है। अब वो चाहता है कि जैनिया फू से दूर रहे, ये कहकर के उसे हमेशा अकेले ही रहना चाहिए, वो किसी का प्यार डिजर्व नहीं करता। जैनिया उसकी बात मानने वाली तो नहीं थी, मगर यिंग उसको ब्लैकमेल करते हुए कहने लगा कि अगर तुमने फू से किसी भी तरह का कॉन्टेक्ट रखा तो उसके फैंस ये बात जान जाएंगे कि तुम उसकी असिस्टेंट नहीं बल्कि उसकी लवर हो। इसी हफ्ते उसकी नई एल्बम भी रिलीज होने वाली है और जब उसके फैंस को ये बात पता चलेगी कि वो इतना बड़ा झूठा है तो मुझे नहीं लगता कि उसकी कोई रेपुटेशन बच पाएगी। जैनिया को भी ना चाहते हुए यिंग की बात माननी पड़ी क्योंकि फू का कैरियर अब उसके हाथों में था। दूसरी तरफ बेचारा फू काफी टाइम से जैनिया के मैसेज कॉल्स का वेट कर रहा था, मगर ना तो उसका कोई मैसेज आता है और ना ही वो फू के मैसेजेस का रिप्लाई कर रही थी। जब उसकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता तो गुनन ने फेंग फेंग को कॉल किया जैनिया के बारे में पता करने के लिए और यहाँ भी जैनिया ने उसे झूठ बोलने के लिए कहा। फू कोरिया से वापस आकर फौरन अपने कॉलेज जाना चाहता था, जबकि डैनियल ने उसे पहले घर जाकर रेस्ट करने के लिए कहा। नेक्स्ट सीन में जैनिया फेंग फेंग के साथ हॉस्टल जा रही थी और फू अपना बैग लेकर उसके सामने ही खड़ा था। उसे अपने पास बुलाकर पूछने लगा कि तुमने मेरे फोन कॉल्स का जवाब क्यों नहीं दिया, इसलिए तो मैं पहले घर भी नहीं गया और फौरन से तुमसे मिलने आ गया। इस पर जैनिया ने बैटरी लो होने का बहाना किया, पर फू बोला कि मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम जानबूझकर मुझे इग्नोर कर रही हो।
उसने मजीद बताया कि तुम्हें याद है मैंने तुमसे सोचने के लिए कुछ वक्त मांगा था, क्या तुम अब वो आंसर सुनने के लिए तैयार हो? फू को भी उसका जवाब सुनने के लिए काफी बेचैनी से इंतजार था। जैनिया बोली कि काफी सोचने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि शायद हमें सिर्फ क्लास फेलोज और नॉर्मल फ्रेंड्स ही रहना चाहिए। फू को उसका ये आंसर बिल्कुल अच्छा नहीं लगा बिकॉज उसने जैनिया से ये आंसर एक्सपेक्ट नहीं किया था, जिस तरह जैनिया ये नहीं कहना चाहती थी। फिर फू रेस्ट करने का बहाना करके वहां से चला गया और जैनिया की आंखों से आंसू आने लगे बिकॉज उसे ना चाहते हुए भी सच को छुपाना पड़ा। आफ्टर दैट नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया गया जहां गुनन ने आकर बताया कि फू बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया है, उसकी न्यू एल्बम पर लोगों ने प्लेजरिज्म का इल्जाम लगा दिया। ये देखकर जैनिया भी शॉक्ड हो गई बिकॉज फू ने कभी भी किसी का मटेरियल नहीं चुराया। इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के सेवनटीन्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि जैनिया को जैसे ही प्लेजरिज्म के बारे में पता चला वो फौरन से आकर सोशल मीडिया पर कमेंट्स देखती है। उसमें से कई कमेंट्स तो फू के अगेंस्ट थे, मगर जैनिया ये बात अच्छे से जानती थी कि फू ने कोई प्लेजरिज्म नहीं की बिकॉज उसने वही सॉन्ग एक वीक पहले ही जेनिया को गाकर सुनाया था। वो ताओबिन बनकर सोशल मीडिया पर फू को सपोर्ट करती है। तो दूसरी तरफ हमें डैनियल को दिखाया गया जो कि अभी तक ये पता नहीं लगा सका कि हमारा डाटा चोरी कैसे हुआ। फू बोला कि मुझे नेटिजन्स के कमेंट से कोई भी फर्क नहीं पड़ता बिकॉज जो लोग मुझ पर स्ट्रॉन्गली बिलीव करते हैं उनका भरोसा कभी भी नहीं टूटेगा। जबकि डैनियल ने उसे समझाया कि बात अच्छा बुरा लगने की नहीं है बल्कि तुम्हारे कैरियर का सवाल है, ऐसे तो सबको लगेगा कि तुमने सच में ही प्लेजरिज्म की। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया कि फू की स्टेज परफॉर्मेंस होने वाली थी जिसे जैनिया बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहती बिकॉज वो जानती थी कि लोग फू को क्रिटिसाइज करेंगे। इस कॉन्सर्ट में वो फू की फैन बनकर आती है और उसे रियलाइज होने नहीं देती कि वो जैनिया है। चाहे दूसरे लोगों की एक्साइटमेंट वैसे नहीं थी जैसे पहले हुआ करती थी, लेकिन जैनिया ने होल कॉन्सर्ट के दौरान उसे पूरा पूरा सपोर्ट किया। कई बार तो फू को भी वो जानी पहचानी लगी, मगर उसके मास्क पहनने की वजह से फू भी उसको नहीं पहचान सका। कॉन्सर्ट खत्म होने के बाद जब फू घर जाता है तो उसका डैड उससे इस प्रॉब्लम के बारे में पूछ रहा था कि तुम्हारी कंपनी ने तुम्हारे लिए कोई लॉयर हायर किया। वैसे वो दिखा ऐसा रहा था जैसे मुझे कुछ ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अब फू भी अच्छे से जान चुका था कि डैड मुझसे बहुत प्यार करते हैं लेकिन शो नहीं करते। वो भी डैड के पास बैठकर उनसे काफी अच्छे से बात करता है, उन्हें समझा देता है कि आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं, मैं इस प्रॉब्लम को डील कर लूंगा। आज पहली बार फू ने उनसे इतनी पोलाइटली बात की, ये देखकर डैड को भी काफी अच्छा लगा। आफ्टर दैट वो अपने रूम में बैठकर जैनिया के फोन कॉल्स का वेट कर रहा था और जब गुनन उससे मिलने के लिए आता है तो उसे एक लम्हे के लिए तो ऐसा लगा कि जैसे जैनिया मुझसे मिलने आई है। एला और गुनन मिलकर उसे रिलैक्स करते हैं कि जो कुछ भी हुआ उसके पीछे किसका हाथ है जल्दी ही पता लग जाएगा, पर फू के दिलो दिमाग में तो अभी भी जैनिया ही गूंज रही थी।
दूसरी तरफ जैनिया उन कमेंटर्स के बारे में सर्च करती है जिन्होंने पहली बार नेगेटिव कमेंट्स करना स्टार्ट किए और उनका आईपी एड्रेस ट्रेस करने के बाद पता चला कि ये कमेंट्स मैंगडी कॉलेज के इंटरनेट कैफे से किए गए हैं। ये बात जैनिया ने कॉल करके गुनन को भी बताई कि इसके पीछे जिसका भी हाथ है वो जरूर हमारे कॉलेज का स्टूडेंट है। अगली सुबह रिपोर्टर्स ने डैनियल को घेर लिया था कि आप लोगों ने अभी तक प्लेजरिज्म के बारे में कुछ भी क्लियर नहीं किया, क्या फू ने वाकई ही प्लेजरिज्म की है? उसकी रेपुटेशन बचाने के लिए डैनियल ने बताया कि उस जितना टैलेंटेड और कोई भी नहीं हो सकता। मैं तुम लोगों से वादा करता हूँ कि तीन दिन के अंदर अंदर फू अपना एक नया सॉन्ग रिलीज करेगा। जबकि फू बेचारा तो खुद भी नहीं जानता था कि वो तीन दिन के अंदर एक नया सॉन्ग कैसे लिखेगा और इस बात का भी गुस्सा आ रहा था कि डैनियल ने उसे पूछे बगैर इतनी बड़ी बात कह दी। पर अपना कैरियर बचाने के लिए फू को ये करना तो पड़ेगा। दो दिन गुजरने के बाद भी फू कुछ अच्छा सा नहीं लिख पाया। डैनियल पर भी इसी बात का प्रेशर था कि दो दिन तो गुजर चुके और अब एक दिन में फू क्या कर पाएगा। यहाँ जैनिया और गुनन इंटरनेट कैफे आते हैं, पुलिस बनकर उन्हें बताया कि हमें खबर हुई है पिछले हफ्ते यहाँ किसी चोर की एंट्री हुई थी। उन्हें लिस्ट दिखाने के लिए कहा और वो लिस्ट देखने के बाद इन्हें पता चला कि यियंग के दोनों दोस्त पिछले हफ्ते यहाँ आए थे। इससे ये बात तो कंफर्म हो गई कि जो कुछ भी हुआ इसके पीछे यियंग का हाथ है, लेकिन कंफर्म करना बाकी था, इसलिए ये दोनों जाकर चुपके से उन तीनों की बातें सुनते हैं। और जिस तरह से वो लोग फू के बारे में बातें कर रहे थे कि तीन दिन के अंदर वो एक नया सॉन्ग नहीं बना पाएगा, अब तो इनका शक भी यकीन में बदल गया। जैनिया गुस्से में आगे आते हुए कहने लगी कि हम जान गए हैं जो कुछ भी हुआ उसके पीछे तुम्हारा हाथ है, जिस पर यियंग बोला कि हाँ ये सब कुछ मैंने किया, पर क्या तुम्हारे पास इस बात का कोई सबूत है जिसे तुम लोगों के सामने प्रूफ कर सको। जब गुनन भी उसे समझाने लगा तो यियंग उस पर चिल्लाकर कहता है कि वो एक्सीडेंट होने के बाद हम बचपन के दोस्त नहीं रहे और ना ही मुझे अपना दोस्त बुलाओ। वहां से निकलने के बाद जैनिया ने कॉल करके डैनियल को भी सब कुछ बताया, लेकिन फिलहाल की प्रॉब्लम ये थी कि फू अभी तक कुछ नहीं लिख सका। दूसरी तरफ फेंग फेंग ने भी यियंग के पास आकर बताया कि मुझे जैनिया ने सब कुछ सच सच बता दिया है, क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम इतने बुरे इंसान नहीं जितना तुम बनने की कोशिश कर रहे हो। उसके फ्रेंड्स कंटिन्यूसली फेंग फेंग का मजाक उड़ाते हैं और वो भी कहने लगा कि मैं कौन हूँ और क्या हूँ इससे तुम्हें कोई लेना देना नहीं। नेक्स्ट सीन में हमें फू के डैड को दिखाया गया, जिन्हें मेड से पता चला कि फू कई टाइम से अपने रूम में बंद है और उसे अपने खाने पीने की भी परवाह नहीं। ये सुनकर वो उसके रूम में जाते हैं, उससे कहने लगा कि कुछ टाइम के लिए ये सब कुछ छोड़ दो, चलो हम गेम्स खेलते हैं। फू भी मजे मजे से अपने डैड के साथ गेम्स खेलने लगा जिसमें वो उन्हें हरा देता है। डैड ने भी आसानी से हार मान ली। आफ्टर that उसे समझाते हैं कि कभी कभी हमने सारी जिंदगी जिस चीज के लिए मेहनत की उसके लिए अपने प्यार को प्रूफ करना पड़ता है, चाहे इसके लिए हमें अपना खून पसीना ही क्यों ना एक करना पड़े। फू भी उनका पॉइंट समझ गया कि मुझे किसी भी तरह करके अपने कैरियर को बचाना होगा। इसके बाद डैड ने उसे एक गिफ्ट दिया, उसे बताया कि ये मुझे उसी लड़की ने ही दिया जिसने मैरिज सेरेमनी पर आकर सीन बनाया था। फ्लैशबैक से हमें दिखाया गया कि जैनिया उन्हें फू के लिए गिफ्ट देते हुए अपना मुंह छुपा रही थी, लेकिन फिर भी डैड ने उसे पहचान लिया।
और इतने भोले तो डैड भी नहीं थे, ये बात भी अच्छे से जान गए कि जैनिया फू को लाइक करती है। गिफ्ट में जैनिया ने फू के लिए उसका स्केच बनाया था और एक मोटिवेशनल नोट था जिसमें उसने बताया है कि मुझे तुम पर पूरा पूरा भरोसा है, तुम एक अच्छा सॉन्ग लिख लोगे। अगली सुबह मीडिया कॉन्फ्रेंस थी, फू के तीन दिन खत्म हो चुके थे और सभी को उसके न्यू सॉन्ग का इंतजार था, लेकिन फू का कुछ अता पता नहीं कि वो कहाँ गायब हो गया है, उसका फोन कॉल भी नहीं मिल रहा और बेचारे डैनियल के लिए ये सिचुएशन संभालना अब काफी मुश्किल हो रहा था। सभी उसे बुरा भला कहते हैं कि तुम हमारा टाइम वेस्ट करने की कोशिश कर रहे हो। बाकी सब भी ये कॉन्फ्रेंस लाइव देख रहे थे और यिंग तो फू के ना आने की वजह से काफी ज्यादा खुश था, पर जैनिया को इस बात का पूरा यकीन था कि फू जरूर आएगा और फॉर्चुनेटली वहाँ पे फू की एंट्री होती है जिससे जैनिया काफी खुश हुई। सबको लेट आने के लिए सॉरी किया, उन्हें बताया कि मैं नहीं जानता उस लड़के का सॉन्ग मेरी तरह का क्यों है, पर मैं इतना जरूर जानता हूँ कि मैंने कभी भी प्लेजरिज्म नहीं की और ये भी कि मुझे नया सॉन्ग लिखने की मोटिवेशन अपने प्यार से मिली और ये सॉन्ग भी मैंने उसी के लिए ही लिखा है, जिस पर जैनिया अच्छे से जान गई कि फू ने ये सॉन्ग उसके लिए लिखा। खैर बाकी सबको तो बहुत खुशी हुई कि फू ने अपने आप को प्रूव करके दिखाया, लेकिन यिंग ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता था। फू सिंगिंग करते हुए जैनिया के साथ गुजारे हुए लम्हों को रिमाइंड करता है बिकॉज ये उसकी लाइफ के सबसे ज्यादा स्पेशल मोमेंट्स थे। सॉन्ग खत्म होने के बाद फू जैनिया को इशारा करके उसे अपने साथ जाने के लिए कहता है और बाकी सारी सिचुएशन डैनियल पर छोड़ दी। बाहर जाकर फू जैनिया को उस गिफ्ट के लिए थैंक यू कह रहा था, जिस पर वो बोली कि तुमने भी तो मुझे रीपे कर दिया वो सॉन्ग मेरे लिए लिखकर। फू को इस बात की और भी ज्यादा खुशी थी कि उसके दिल की बात जानने के बावजूद भी जैनिया उसको इग्नोर नहीं कर रही। लेकिन आज इन दोनों के लिए थैंक यू और सॉरी करना भी इतना मुश्किल काम हो रहा था। वैसे तो इनका लड़ने झगड़ने के अलावा और कोई काम ही नहीं होता। इसी दौरान वहाँ यिंग के दोस्त आए, उसे बताया कि तुम्हारे फैंस वहाँ उसे बुरी तरह से पीट रहे हैं, हम भी उसे नहीं बचा सके। ये सुनकर वो फौरन से उसे बचाने के लिए जाता है और किसी को ये भी पता लगने नहीं दिया कि वो कौन है। जो मार सिर्फ यिंग को खानी चाहिए थी वो फू ने भी उसके साथ मिलकर खाई। फिर उन सब के जाने के बाद यिंग बोला कि तुम जानते हो ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ, तो फिर तुम मुझे बचाने के लिए क्यों आए? जिस पर फू बोला कि तुमने जो मर्जी किया हो, लेकिन मैं अपने दोस्त को पिटते हुए नहीं देख सकता। जितना अच्छे से फू से बात कर रहा था, ये देखकर यिंग को भी दिल ही दिल में रियलाइज हो गया था कि मैंने फू के साथ कितना बुरा किया। लेकिन अब वो सब कुछ भूलकर फू का बढ़ाया हुआ हाथ थाम लेता है एक नई दोस्ती की शुरुआत करने के लिए। जैनिया भी इन दोनों को ऐसे एक साथ देखकर काफी ज्यादा खुश हो जाती है कि कम से कम आज के बाद इन दोनों की लड़ाई तो नहीं होगी। अगली सुबह सभी स्टूडेंट स्टडी करने के लिए लाइब्रेरी पहुंच जाते हैं क्योंकि एक हफ्ते के बाद इनका फाइनल एग्जाम्स होने वाला है जो कि काफी टफ बताया जा रहा था। फैंग फैंग इस बारे में जैनिया को बता रही थी, जिस पर वो बोली कि तुम मेरे बारे में फिक्र नहीं करो, मैंने आज तक कोई भी एग्जाम फेल नहीं किया। इसके बाद जैनिया गुनन को देखकर उसके पास जाती है, उसे बताया कि क्यों ना आज हम दोनों लंच एक साथ करें क्योंकि मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। वो बोला कि हाँ मैं भी तुम्हें कुछ जरूरी बताना चाहता हूँ और ये जरूरी बात क्या है ये तो हम अगले ही एपिसोड में जान सकेंगे।
Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के एटीन्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि डैनियल फू के लिए काफी सारे गिफ्ट्स ले आया था जो कि उसके फैंस ने दिए थे, पर वो कोई भी गिफ्ट दे के बगैर ये कहते हुए चला गया कि मैं लाइब्रेरी पढ़ने जा रहा हूँ। आज पहली बार उसने पढ़ाई की बात की, ये देखकर तो डैनियल को भी बड़ा अजीब लगा। दूसरी तरफ हमें येयंग को दिखाया गया जहाँ उसके दोस्तों ने उसके सामने इमोशनल ड्रामा रचा रखा था। उसे ये कहकर के बॉस तुम हमें छोड़कर क्यों जा रहे हो, जिस पर येयंग बोला कि पागलों मैं तुम लोगों को छोड़कर नहीं जा रहा, बस दूसरे लोगों की तरह नॉर्मल लाइफ जीना चाहता हूँ। आज पहली बार उसे भी स्टडी का ख्याल आया और चलने लगा लाइब्रेरी की तरफ, वरना तो वो हर साल फेल हो जाता है। यहाँ फू कोई पढ़ने वढ़ने नहीं आया था, बल्कि लाइब्रेरी में जेनिया को ढूंढने आया था जो कि उसे कहीं नजर नहीं आई। जबकि येयंग भी यहाँ फेंग फेंग को ढूंढने के लिए आया था और जब देखा तो वो फू के सामने वाली सीट पर ही बैठ चुका था। फू उससे इंग्लिश के मार्क्स पूछता है जिसमें येयंग ने 60 मार्क्स स्कोर किए थे और ये एवरेज मार्क्स थे। पर जब फू ने अपने मैथ्स टेस्ट के मार्क्स बताए कि वो 15 मार्क्स लेकर फेल हो गया था, तो इस पर येयंग उस पर हंसने लगा, कहने लगा क्यों ना मैं तुम्हें मैथ्स सिखा दूं और तुम मुझे इंग्लिश, वैसे भी तुम्हारी इंग्लिश काफी अच्छी है। नेक्स्ट सीन में हमें जेनिया और गुनन को दिखाया गया जो बाहर खाने के लिए जा रहे थे और गुनन उससे पूछता है कि ट्रीट मेरी तरफ से है, इसलिए तुम बताओ कि क्या खाना चाहोगी। जेनिया को कुछ एक्सपेंसिव नहीं खाना था, इसलिए उसने स्ट्रीट फूड खाने की डिमांड की जो कि गुनन ने पहले तो कभी नहीं खाया था, पर जेनिया के साथ जाने के लिए हाँ कहा। वहां जाने के बाद काफी सारा खाना ऑर्डर करवाया जो कि दोनों ने मजे मजे से मिलकर खाया और आफ्टर दैट वो बात करने वाले थे जो कि यहाँ करने आए हैं। गुनन ने उसे पहले करने के लिए कहा, ये कहकर कि लेडीज फर्स्ट। जेनिया बोली कि मैं फू के बारे में बात करना चाहती हूँ, उसने मेरे लिए इतना कुछ किया तो अब मैं भी अपनी इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहती हूँ, उसे ये बता कर कि मैं उसे लाइक करती हूँ, पर अभी तक तो मैंने उसे ये भी नहीं बताया कि मैं ही शेनशिंग हूँ। समझ नहीं आती कि उसे कैसे बताऊं या फिर हमेशा के लिए इसको सीक्रेट रखूं। बेचारा गुनन जो कि आज उसे ये बताने वाला था कि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ, फू के बारे में सुनने के बाद वो अपनी बात दिल में ही छुपा लेता है। कहने लगा अगर तुम फू के साथ अच्छा रिलेशनशिप चाहती हो तो तुम्हें उसे ये सच्चाई जल्द से जल्द बतानी होगी, बिकॉज वो बहुत सिंसियर लड़का है, अगर उसे ये बात किसी और से पता चली तो उसका तुम पर से ट्रस्ट टूट जाएगा। जेनिया को भी उसकी एडवाइस पसंद आई। आफ्टर दैट दोनों साथ ड्रिंक करते हैं और वापस आते हुए जेनिया इतना ज्यादा टून हो गई थी कि गुनन को ही उसे संभालना पड़ा। साथ ही हम देखते हैं कि कोई उन दोनों की पिक्चर ले रहा था, यकीनन जेनिया को मुसीबत में डालने के लिए। नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया गया जहां येयंग फेंग फेंग के पास आकर बैठना चाहता था, मगर उसने ये कहकर बैठने से मना कर दिया कि ये जेनिया की सीट है। वो किसी और की सीट छीन कर बैठ जाता है और फेंग फेंग जो कि उससे नाराज थी उसे इग्नोर करके वहां से जाने लगी। येयंग ने उसे रोककर अपने पास बैठने के लिए कहा। वो बैठ तो जाती है मगर साथ ही उसकी आंखों से आंसू आने लगे।
यिंग भी नानसू की वजह बहुत अच्छे से जानता था, उसे टिश्यू दिया और लास्ट टाइम के लिए सॉरी कहा। उसे बताया कि मैं स्टडी करना चाहता हूँ, क्या तुम मुझे पढ़ाओगी? दूसरी तरफ़ एला को उसकी फ्रेंड की कॉल आई, जिसने उसे बताया कि गुनन और जैनिया का अफेयर चलने लगा है, इस बारे में मैंने फू को भी बता दिया, तुम भी फ़ौरन से यहाँ आ जाओ। वो भी सुनकर इतना ज़्यादा खुश हो गई कि स्टडी के बारे में भूलकर वहाँ से वापस जाने लगी और हान को भी ये गुड न्यूज़ दे दी। नेक्स्ट सीन में जैनिया गुनन को थैंक यू करती है कि तुमने कल रात मुझे सेफली अपने हॉस्टल पहुँचा दिया था, वरना तो पता नहीं मेरे साथ क्या हो जाता। खैर, तुमने तो अपनी बात बताई ही नहीं, जल्दी से बताओ मुझे क्या बताने वाले थे। गुनन ने उसे मना कर दिया, ये कह कर के जाने दो, कोई खास बात नहीं थी, जिस पर जैनिया उसे इंसिस्ट करने लगी कि अगर तुम मुझे बताओगे ही नहीं तो मुझे पता कैसे चलेगा। अब वो बोला कि मैं जानता हूँ बताने का कोई फ़ायदा तो नहीं, लेकिन मैं तुम्हें ये बताना चाहता था कि मैं तुम्हें लाइक करता हूँ। जैनिया ने पहले तो उसकी बात मज़ाक में ले ली, लेकिन बाद में उसके लिए बुरा लगा, जिस पर गुनन बोला कि तुम्हें मेरे बारे में परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, और वैसे भी मुझे इस बात की खुशी है कि तुम जल्दी ही मेरे दोस्त की गर्लफ्रेंड बनने वाली हो। मुझे इस बात से कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता कि तुम जैनिया हो या फिर शनशिंग, बस हमेशा तुम्हारा अच्छा दोस्त बनकर रहना चाहता हूँ। अब चलो जल्दी से मुझे हक करो। गुनन को खुश देखकर जैनिया भी फ्रेंड बनकर उसे हक कर देती है एंड यहाँ उन दोनों को देख लिया है फू ने, और सिर्फ़ देखा ही नहीं बल्कि ये भी जान गया कि जैनिया ही शनशिंग है। कहने लगा तो आज तक तुम मुझसे झूठ बोलती रही, बाकी सबको पता था कि तुम शनशिंग हो, बस मुझे ही बेवकूफ़ बनाया। जब गुनन भी उसे एक्सप्लेन करने लगा तो फू बोला कि तुमने दोस्त बनकर मुझे धोखा दिया, मैं लानत भेजता हूँ ऐसी दोस्ती पर। जैनिया फू के सामने आकर बोली कि मैं गुनन से यही डिस्कस करने वाली थी कि मैं तुम्हें अपनी सच्चाई कैसे बताऊँ। हाँ मैंने तुमसे झूठ बोला जिसके लिए मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ, पर इसका मतलब ये नहीं कि मेरा गुनन के साथ कोई अफेयर चल रहा है। रंग में भंग डालने के लिए एला भी वहाँ पहुँच आई, उससे कहने लगी कि बस कर दो, अब तुम्हारा असली चेहरा सबके सामने आ गया है। कभी तुम गुनन के पीछे पड़ी रहती हो, कभी हान के और कभी फू से मोहब्बत के दावे करती हो। जैनिया को उसकी बकवास से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ रहा था, मगर फू से कुछ भी कहे बगैर वहाँ से चला गया। इस बात से वो काफ़ी हर्ट हुई। नेक्स्ट सीन में जैनिया फेंग फेंग को भी अपनी सच्चाई बता देती है और उसे सारी बात बताई कि उसे कॉलेज में अपना रूप बदल कर क्यों रहना पड़ा। उसे तो लगा था कि फेंग फेंग भी ये जानने के बाद मुझसे नाराज़ हो जाएगी, लेकिन वो जैनिया की मजबूरियों को समझकर उससे बिल्कुल भी गुस्सा नहीं होती। इसके बाद फिर से एला जैनिया के पास आई, उसे धमकाते हुए कहने लगी कि फू का पीछा छोड़ दो, मैं जानती हूँ तुम्हें उसे कोई प्यार व्यार नहीं है, बस उसके पैसों के पीछे पड़ी हो। जैनिया को उसकी बातें सुनकर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, कहने लगी हाँ मैं उसके पैसों के पीछे पड़ी हूँ, वो मेरा है और मैं उसे हासिल कर लूँगी, तुमसे जो बन सका वो कर लो। एला अभी भी ऐसे स्माइल कर रही थी जैसे उसका कोई बड़ा मकसद पूरा हो गया हो। इसके बाद हमें एग्ज़ाम डे दिखाया गया, जहां एग्ज़ाम खत्म होने के बाद भी ये दोनों एक दूसरे से बात नहीं करते, पर जैनिया उससे बात करने की कोशिश करती है और उसे अपनी क्लेरिफिकेशन देने लगी और साथ ही हमें स्पीकर से वो सारी बातें सुनाई देने लगी जो कि जैनिया ने एला से की थी। तो असल में एला का मकसद ये था और यहाँ फू को तो जैनिया से और भी नफरत होने लगी कि मैंने तुमसे प्यार किया और तुमने हमेशा मेरी फीलिंग्स का मजाक बनाया। हान फौरन से एला के पास आकर स्पीकर बंद कर देता है और उसे डांटने लगा कि अभी के अभी जाकर जैनिया को सॉरी करो, तुम्हें नजर नहीं आ रहा कि तुम उसके साथ कितना बुरा कर रही हो।
एला भी उस पर गुस्सा होने लगी कि सब जैनिया जैनिया ही करते रहते हैं, आखिर तुम लोगों को उसमें नजर क्या आया? अगर वो तुम्हारी दोस्त है तो मैं भी तो तुम्हारी दोस्त हूँ। दूसरी तरफ गुनन फू के पास जाता है उसे समझाने के लिए, लेकिन फू इतना ज्यादा गुस्से में था कि उसकी एक भी नहीं सुनता। उल्टा उसे ही मारते हुए कहने लगा कि अगर तुम मेरे दोस्त हो तो ये बात जानने के बावजूद भी कि जैनिया ही शनशिंग है, तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? है अब तुम्हारे पास इस बात का कोई जवाब? मैं ही बेवकूफ़ हूँ जिसने तुम्हें अपना दोस्त माना और आंखें बंद करके हर किसी पर भरोसा कर लेता है। गुने ने बगैर कुछ कहे उसकी मार का ही कहने लगा, हाँ मैं मानता हूँ कि मैंने उसी लड़की से प्यार किया जिससे तुमने प्यार किया, पर जिस दिन मुझे ये पता चला कि जैनिया ही शनशिंग है उस दिन मैंने उसे अपने दिलो दिमाग से निकाल दिया था, बिकॉज मैं जानता था कि तुम जैनिया को लाइक करते हो और जैनिया ने जो तुम्हारी खातिर इतना कुछ किया, क्या वो सब कुछ भी धोखा था? मैं बस तुम्हें सिर्फ क्लियर करना चाहता था, बाकी तुम्हें जैसा अच्छा लगे। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया कि ये यंग ने टॉप हंड्रेड में अपनी जगह बना ली थी और ये देखकर तो फेंग फेंग को काफी ज्यादा अच्छा लगा। फ्लैशबैक से हमें दिखाया गया कि ये यंग फेंग फेंग की बुक देखना चाहता था, जिस पर वो बोली कि अगर तुम टॉप हंड्रेड में से आ गए तो मैं तुम्हें ये बुक दिखा दूंगी। वैसे तो अब वो वक्त आ चुका था, मगर फेंग फेंग को लगा कि शायद मैंने कुछ ज्यादा ही खुशफहमियां पाल ली है, मुझे ये यंग से दूर रहना चाहिए। दूसरी तरफ डैनियल ने ताओबिन को मैसेज करके अपने साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए कहा, जिसे देखकर जैनिया तो काफी ज्यादा शॉक्ड हो गई। सोचने लगी पता नहीं क्या होगा जब फू को मेरी तीसरी आइडेंटिटी के बारे में पता चलेगा। इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के नाइनटीन्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि जैनिया ताबिन बनकर कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए आ जाती है, पर उसने एक मास्क पहन रखा था ताकि कोई भी उसे पहचान ना सके। जब फू ने उससे मास्क पहनने की वजह पूछी तो वो बोली कि मैं तुम्हारी बहुत बड़ी फैन हूँ, तुम्हें देखकर मैं अपना कंट्रोल नहीं खोना चाहती, इसलिए मुझे मास्क पहनना ही बेहतर लगा। खैर जब ताबिन इस बात से खुश थी तो इन लोगों को भी कोई मसला नहीं था, पर जब फू ने उससे हाथ मिलाया तो उसे थोड़ा थोड़ा शक होने लगा। जैनिया ने फौरन से उसके सामने उसकी बहुत बड़ी फैन होने की एक्टिंग स्टार्ट कर दी और इस तरह से उसने अपने आप को बचा लिया। इसके बाद जब वो लोग बैठकर डैनियल का वेट करते हैं तो फू ने उसके गले में वही चेन देख ली जो कि फू ने उसकी बर्थडे पर गिफ्ट किया था। और जैसे ही जैनिया उसे अपने स्केचेस दिखाने के लिए आगे बढ़ी, उसका नेकलेस बाहर आ गया, जिस पर फू ने उसे पहचान लिया। फौरन से उसका मास्क हटा देता है। सेम टाइम पर डैनियल भी पहुंच आया जो कि ताबिन के बारे में पूछ रहा था और ये जानने के बाद कि जैनिया ही ताबिन है, ये उसके लिए शॉकिंग होने से कहीं ज्यादा फनी था। खैर फू और जैनिया इस बात को लेकर लड़ पड़े और ये दोनों उनका मुंह ही देखते रहे कि आखिर आज इन दोनों को हो क्या गया है, ऐसे एक दूसरे के दुश्मन कैसे बन गए। नेक्स्ट सीन में हमें मीडिया कॉन्फ्रेंस दिखाया गया जिसमें फू ने बताया कि मैंने ताबिन के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया कि वो मेरे न्यू एल्बम का स्केच बनाएगी। जब रिपोर्टर ने उसे क्वेश्चन किया कि तुम्हें इस बारे में कब पता चला कि जैनिया ही ताबिन है, तो इस पर फू बोला कि मुझे कुछ दिन पहले ही पता चला और मैं इस बात पर काफी नाराज भी हुआ। जैनिया इस बात को कवर करने की कोशिश करने लगी और इधर डैनियल बेचारे को इस बात की फिक्र हो रही थी कि कहीं ये दोनों फिर से लड़ना ही शुरू ना कर दे। दूसरी तरफ हम फेंग फेंग को देखते हैं जिसे जैनिया ने ही कहा था कि तुम्हारी खुशी तुम्हारे अपने हाथ में है, तुम यिंग को अपनी फीलिंग्स बता दो। काफी सोचने के बाद फेंग फेंग ने भी ये डिसाइड कर लिया कि मैं ये को अपनी फीलिंग्स बता दूंगी, पर जब देखा तो वो बुक वहाँ से गायब थी। उसी बुक का चाइनीज वर्जन लेकर वो ये के पास जाती है, जहाँ उसके फ्रेंड्स उसे बुले करने लगे, उसका मजाक उड़ाते हैं, जिस पर फैंग फैंग काफी ज्यादा हर्ट हुई। यिंग ने भी पीछे से आते हुए इन्हें देख लिया था और फैंग फैंग कुछ भी बताए बगैर वहाँ से भाग गई। कुछ ना कुछ तो जरूर हुआ है, यही सोचकर इन दोनों की पिटाई करने लगा और इन्हें अच्छे से समझा देता है कि खबरदार आइंदा मेरे दोस्त को परेशान करने की कोशिश की तो। फिर फैंग फैंग के पीछे जाता है जो कि भागते हुए टेरेस पर चली गई थी और उसे रोना बंद करने के लिए कहा। वो इससे एक्सप्लेन करने लगी कि हाँ मैं जानती हूँ हम दोनों डिफरेंट स्टैंडर्ड से हैं, लेकिन I swear मैंने अपनी लिमिट क्रॉस करने की कोशिश नहीं की। यिंग उसे हक करते हुए बोला कि हम दोनों फ्रेंड्स हैं, आज से जिसने तुम्हें बुले किया उसने मुझे अपसेट किया और स्टैंडर्ड की बात बीच में कभी मत लाना। और जो बुक फैंग फैंग उसे दिखाने वाली थी वो ये पहले ही लेकर पढ़ चुका था, जो कि एक रोमांटिक नोवेल है। नेक्स्ट सीन हमें क्लास का दिखाया गया। टीचर ने सभी स्टूडेंट्स को काफी अप्रिशिएट किया क्योंकि सभी ने काफी ज्यादा इंप्रूव किया था, स्पेशली फू ने जिसने मैथ्स में काफी अच्छे मार्क्स लिए। टीचर चेन ने उसे जैनिया को थैंक यू करने के लिए कहा बिकॉज जैनिया ने ही उसे मैथ्स सिखाने में हेल्प की। फू ना चाहते हुए भी उसे थैंक यू करके वहां से बाहर चला गया। फिर गुनन उसके पीछे जाकर उसे जानने की कोशिश करता है कि क्या अभी तक उसने अपनी कंफ्यूजन क्लियर की या नहीं, या फिर उसने जैनिया को लेकर कोई डिसीजन लिया या नहीं। फू ने उससे कुछ खास तो नहीं बताया, पर इतना जरूर कहा कि कभी कभी इंसान को अपना प्यार दिखाने के लिए फाइट भी करना पड़ता है। चाहे मैंने तुमसे लड़ाई की, लेकिन मैं आज भी तुम्हें अपना सबसे अच्छा दोस्त मानता हूँ और मेरा डिसीजन भी तुम बहुत जल्दी जान जाओगे। यहाँ जैनिया को उसके क्लास फेलोज अजीबो गरीब सी कहानियां सुना रहे थे कि तुम्हें पता है हमारे कॉलेज में एक क्लॉक टावर है, अगर उसके सामने कोई सच्चे दिल से अपने रिग्रेट बताए तो वो टाइम पीछे करके वही ले जाती है जिस समय में तुम जाना चाहो। इससे जेनिया को एक आइडिया आया कि क्यों ना मैं क्लॉक टावर पर जाकर रिक्वेस्ट करूं, समय को पीछे ले जाऊं जब मैं फू से पहली बार मिली थी और उसको अपनी ट्रू आइडेंटिटी भी बता दूं। यही सोचकर वो क्लॉक टावर पर पहुंच आई और विश करती है कि प्लीज मुझे उस समय में वापस ले जाओ जब मैं अपनी एंगेजमेंट सेरेमनी से भागी थी और पहली बार फू को देखा। नहीं नहीं वहां नहीं, बल्कि उस समय में ले जाओ जब फू ने मुझे पहली बार अपनी फीलिंग्स बताई थी, ताकि मैं भी उससे बता सकूं कि मैं ही जेनिया हूँ। क्लॉक भी उससे बात करने लगी कि तुम सिर्फ एक ही विश कर सकती थी, अब तो मैं तुम्हें उस समय में ले जाऊंगा कि तुम्हारा ग्रैंडपा तुम्हें पकड़कर लॉक कर दे। बेचारी जेनिया डर के मारे चीखें मारती है और यहाँ फू उस पर हंसने लगा बिकॉज वो कोई क्लॉक नहीं बल्कि फू ही बोल रहा था। कहने लगा कितनी स्टूपिड हो तुम, किसी ने तुमसे कुछ भी कह दिया और तुम यहाँ आकर विश करने लगी। जेनिया भी उससे लड़ पड़ी कि तुम मुझसे ज्यादा स्टूपिड हो, कितना डरा दिया था तुमने मुझे, और मुझे क्या पता था कि क्या सच है और क्या झूठ। मैं तो बस सिर्फ तुम्हें इतना बताना चाहती थी कि जब से तुम्हें देखा है तब से ही अपना दिल दे दिया। फू बोला कि गुनन ने मेरी एक कंफ्यूजन तो क्लियर कर दी कि चाहे तुम जैनिया हो, शनशिंग या फिर थाओबिन, मुझे बस इतना ही पता होना चाहिए कि तुम ही वो लड़की हो जो मेरे दिल में रहती है। फिर फू जैनिया को पकड़कर उसे किस करने लगा और इस बात का यकीन तो जैनिया को भी नहीं हो रहा था कि अचानक से उसने इतना बड़ा फैसला कैसे ले लिया। नेक्स्ट सीन में फू से कॉल करके बता रहा था कि अब हम दोनों रियल में कपल बन चुके हैं और ये बात मैं किसी से भी छुपाना नहीं चाहता।
जैनिया ने उसे मना कर दिया कि इस बात को अभी पब्लिक मत करना क्योंकि हो सकता है इससे तुम्हारे कैरियर को कोई नुकसान हो। जिस पर फू बोला कि ठीक है, मैं अपने फैंस को नहीं बताऊंगा, लेकिन कम से कम हमारे फ्रेंड्स को पता होना चाहिए। वही फू को अपने बचपन की फ्रेंड लेथिंग की कॉल आई, जिसने उसे इस वीकेंड पर बीच पर जाने के लिए इनवाइट किया। फू ने भी जाने के लिए हाँ कहा बिकॉज उसे आइडिया आया कि वो इस वीकेंड पर सबको बता देगा, जबकि यहाँ लेथिंग ने तो ये बात सोच रखी थी कि वो एला और फू की सेटिंग करवा कर रहेगी। इसके बाद हम जैनिया को फू के न्यू एल्बम के लिए स्केच बनाते हुए देखते हैं, जो कि काफी अच्छा बना था और डैनियल को भी काफी पसंद आया। स्केचिंग खत्म होने के बाद हमेशा की तरह इन दोनों की नोकझोंक होती है, जो कि कोई नई बात तो नहीं थी, पर डैनियल को बड़ी कंफ्यूजन है कि पता नहीं इन दोनों का क्या बनेगा। अगले सीन में फेंग फेंग और जैनिया अपना बैग रेडी करके फू के साथ जाने वाली थी और दोनों ही एक दूसरे के लिए काफी ज्यादा खुश थी कि जिन्हें वो लाइक करती है फाइनली उनको अपनी फीलिंग्स बता दी। फू उन दोनों को लेने के लिए आया था, कहने लगा कब से खड़ा इंतजार कर रहा हूँ, तुम दोनों का मेकअप ही खत्म नहीं होता, जिस पर जैनिया उसे शटअप कहकर चुप करवा देती है। रिजोर्ट पहुंचने के बाद जब एला ने फू को जैनिया के साथ देखा तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, जिस पर गुनन बोला कि कोई बात नहीं, हम सब दोस्त हैं, लड़ने झगड़ने से बेहतर है कि हम अपने टाइम को एंजॉय करें। हान को भी एला जबरदस्ती पकड़कर अपने साथ ले आई थी, जबकि बेचारे ने सनस्क्रीन भी नहीं लगाया और यहाँ जैनिया को देखकर उसे मांगने लगा। इस पर तो जैनिया के साथ साथ बाकी सब भी उसका मजाक उड़ाने लगे कि पता नहीं ऊपर वाले ने तुम्हें लड़की बनाकर क्यों नहीं भेजा। रेस्ट करने के बाद लेथिंग ने सबको पार्टी दे रखी थी, जहां सभी इंजॉय करने के साथ साथ अपने बचपन की मेमोरीज को याद कर रहे थे। आफ्टर दैट लेथिंग ने वही गेम खेलने के लिए कहा जो कि वो लोग बचपन में खेला करते थे। हान जैनिया और फेंग फेंग को अलग टीम बनाया, उन्हें ये कहकर कि तुम तीनों स्ट्रेंजर्स हो। यीयंग ब्रेव बनकर उनकी टीम में चला गया, कहने लगा कि इस गेम में तीन लड़कियों का अकेले होना नाइंसाफी की बात है। हान को तो पहले उसके अपने टीम में आने की खुशी हुई, लेकिन बाद में उसे रियलाइज हुआ कि यीयंग ने उसे भी लड़की कहा। गेम के रूल्स कुछ इस तरह के थे कि वहाँ जितने भी लड़के थे उन्हें लड़कियों को प्रोटेक्ट करना होगा कि उन्हें बॉल ना लग सके और बॉल को हैंड्स के अलावा किसी भी बॉडी पार्ट से टच नहीं करना, वरना तो एक पॉइंट डिडक्ट हो जाएगा। पहले तो फोर गुने दोनों फेंग फेंग के पीछे पड़ जाते हैं, पर जब वो इरिटेट हो रही थी तो यीयंग ने इन दोनों को मना कर दिया कि खबरदार मेरी गर्ल को बुले किया तो। इसके बाद जब जैनिया की बारी आई तो हान खुद बॉल से बचने के चक्कर में जैनिया को ही आगे कर देता, जिस पर वो बोली कि इससे तो बेहतर था कि मैं ही तुम्हें प्रोटेक्ट करूं। खैर जैनिया को कुछ बॉल्स लगने के बाद वो नीचे गिर जाती है, जिस पर फूस के पास फौरन से पहुंच आया और उससे सॉरी करता है। जैनिया भी उसे मारने लगी, इनका नोक झोंक मस्ती मजाक शुरू हो जाती है, जो कि एला और लेथिंग को तो देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। गेम खत्म होने के बाद लेथिंग कह रही थी कि जैनिया की टीम गेम हार चुकी है और सबसे ज्यादा पॉइंट्स भी उसी ने ही डिडक्ट करवाए, इसलिए जैनिया को पनिशमेंट मिलनी चाहिए। फू फौरन से खड़ा होकर बोला कि मेरे पास जैनिया को पनिश करने के लिए एक आइडिया है, तुम सब मेरे दोस्त हो, मैं तुम लोगों से ये बात नहीं छुपाना चाहता, स्पेशली एला से। फिर वो जैनिया के पास जाकर उससे पूछता है कि क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनना चाहोगी, जिस पर जैनिया भी उसे हाँ कर देती है और वो अपनी गर्लफ्रेंड को सबसे इंट्रोड्यूस करवाने लगा। यियंग और तो उन दोनों के लिए काफी ज्यादा खुश थे, उन्हें कंग्रेचुलेशंस करते हैं, पर यहाँ बेचारी एला का सपना तो सपना ही रह गया। लेथिंग इस बात को हाईलाइट करते हुए एला को चुप करवाने लगी कि मैं जानती हूँ तुमने फू के लिए बहुत कुछ किया, लेकिन फिर भी उसने तुम्हारी फीलिंग्स के बारे में नहीं सोचा। एला भी खड़ी होकर फू से कहने लगी कि मैंने हमेशा तुम्हें चाहा और तुमने कभी भी मेरी फीलिंग्स के बारे में नहीं सोचा, पर तुम शायद भूल गए हो, तुमने मुझसे वादा किया था कि तुम हमेशा के लिए मेरा ख्याल रखोगे। फू बेचारा तो शॉक्ड होकर रह गया, कहने लगा तुम्हें जरूर कोई गलत फहमी हो गई होगी। हाँ मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा, लेकिन अपनी छोटी बहन बनाकर। एला हर्ट होकर भागकर अपने रूम में जाती है, डोर अंदर से लॉक कर देती है और किसी को भी रिस्पॉन्स नहीं करती। लेथिंग जैनिया को कसूरवार ठहरा रही थी कि जो कुछ भी हुआ वो तुम्हारी वजह से हुआ और तुम अभी भी बेशर्मों की तरह हमारे सामने खड़ी हो। आफ्टर दैट स्टाफ ने डोर ओपन किया और जब अंदर जाकर देखा तो एला बेहोश पड़ी थी बिकॉज उसने काफी सारी स्लीपिंग पिल्स खा ली थी। फू फौरन से एला को उठाकर हॉस्पिटल ले जाने लगा और लेथिंग ने जैनिया को पीछे आने के लिए मना कर दिया, लेकिन वो फिर भी उसकी बातों का बुरा नहीं मनाती। हॉस्पिटल ले जाने के बाद डॉक्टर ने उसका चेकअप करके बताया कि उसकी कंडीशन अब स्टेबल है और अच्छा हुआ कि तुम लोग एला को टाइम पर ही हॉस्पिटल ले आए। बेचारा फू एक तो एला की वजह से परेशान था, ऊपर से जैनिया के लिए भी उसे काफी बुरा लग रहा था, पर जैनिया उससे किसी भी तरह की कोई शिकायत नहीं करती। फिर जैनिया को ग्रैंडपा की कॉल आती है, जिनसे बातें करते हुए इससे पता चला कि उनकी तबीयत काफी ज्यादा खराब है। कहने लगी कि मैं बस टिकट लेकर आपके पास आ रही हूँ। फू ने भी पीछे से इनकी बातें सुन ली थी। कहने लगा तुम ग्रैंडपा के पास जाकर उनका अच्छे से ख्याल रखना। हक करते हुए बोला मैं तुम्हें मिस करूंगा, जैसे ही ग्रैंडपा की तबीयत ठीक हो जाए प्लीज जल्दी से वापस आ जाना। नेक्स्ट सीन में जेनिया भागते हुए घर आती है और जब ग्रैंडपा के पास आकर देखा तो उनकी तबीयत वाकई ही काफी ज्यादा खराब थी। कहने लगी अब मैं आपके पास आ गई हूँ, आपको परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। दूसरी तरफ एला को भी होश आ गया था, पर वो फू से नाराज थी, उससे बात नहीं करती। इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के ट्वेंटियथ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें जैनिया और ग्रैंडपा को दिखाया जाता है, जहां ग्रैंडपा उसे बता रहा था कि अब वक्त आ गया है कि तुम हमारे फैमिली बिजनेस को संभालो, क्योंकि मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरी तबीयत भी ठीक नहीं रहती और तुम्हारे अलावा मैं किसी पर भरोसा भी नहीं कर सकता। जैनिया के अपने ही सपने थे कुछ कर दिखाने के, लेकिन ग्रैंडपा के कहने पर उसने सोचने के लिए कहा। दूसरी तरफ लेथिंग फू से कह रही थी कि लिया की जान भी तुम्हारी वजह से गई, क्या अब तुम यही चाहते हो कि एला की जान भी चली जाए? बेचारा फू भी उसे समझाता है कि एला गलत समझ बैठी थी, मैंने कभी भी उसे उस नजर से नहीं देखा। क्या तुम यही कहना चाहती हो कि एला की वजह से मैं जैनिया को छोड़ दूं जिसे मैं इतना ज्यादा प्यार करता हूँ? लेथिंग चाहती तो यही थी, फू को इतना इमोशनली ब्लैकमेल किया कि वो सोचने पर मजबूर हो गया। नेक्स्ट सीन में हमें लेथिंग को एला के साथ दिखाया गया, जहां वो उसे रिलैक्स कर रही थी कि बस तुम फू की वाइफ बनने के लिए रेडी हो जाओ, बाकी सब मुझ पर छोड़ दो। फू जो कि अभी घर पहुंचा ही था, दो दिनों से सो नहीं पाया, इसलिए उसे काफी ज्यादा नींद आ रही थी।
वही उसे लेतिंग की कॉल आई जिसने बताया कि फ़ौरन से हॉस्पिटल आ जाओ, एला ने अपने साथ कुछ बुरा कर दिया। ये सुनकर वो फ़ौरन से हॉस्पिटल पहुँचा जहाँ लेतिंग ने उसे एक चिट्ठी पकड़ाई जिसमें एला ने लिख रखा था कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, इसलिए मैं ये दुनिया छोड़कर जा रही हूँ। उसने अपने सारे ट्यूब्स निकाल दिए थे जो कि लेतिंग ने टाइम पर आकर सिचुएशन संभाल ली। वो फिर से एला को लेकर फू को इमोशनली ब्लैकमेल करने लगी और इस बार तो एला की मोम भी बोल पड़ी कि मैं पहले ही लिया को खो चुकी हूँ जिसके लिए मैंने तुम्हें कभी भी ब्लेम नहीं किया, लेकिन प्लीज तुम एला की जान बचा लो, मैं उसे खो देना अफोर्ड नहीं कर सकती। दूसरी तरफ ग्रैंडपा की तबीयत और ज्यादा बिगड़ चुकी थी, लेकिन अभी भी उन्हें अपने बिजनेस की परवाह होती है, जिस पर जैनिया बोली कि मैं अपना फैमिली बिजनेस संभालने के लिए तैयार हूँ, आप किसी भी चीज की टेंशन नहीं लें, बस जल्दी से रिकवर कर ले क्योंकि मुझे आपकी सबसे ज्यादा जरूरत है। इसके बाद जैनिया ऑफिस का काम करते करते थक जाती है और वो फू को कॉल करके एला के बारे में पूछने लगी। वो कहने लगा कि मुझे एला की हालत देखकर उस पर रहम आ रहा है, जिस पर जैनिया बोली कि एला कोई छोटी बच्ची तो नहीं है, आखिर उसे ये बात समझनी चाहिए कि इसमें तुम उसकी कोई हेल्प नहीं कर सकते। जब फू मजीद कुछ बताने लगा तो इस पर जैनिया उससे गुस्सा हो जाती है कि मेरे साथ कितना कुछ हो गया, मेरे ग्रैंडपा की तबीयत कितनी ज्यादा खराब है और तुमने एक बार भी कॉल करके मुझे नहीं पूछा, कम से कम यही पूछ लेते कि मैं कब वापस आऊंगी या फिर वापस आऊंगी भी या नहीं। जबकि फू ने तो ये फैसला कर लिया था कि वो जैनिया को छोड़कर एला से शादी कर लेगा। कहने लगा कि हमारे एक होने से हमारे आसपास के लोग हर्ट होंगे। उसके सिर्फ यही कहने से जैनिया हर्ट होकर कॉल काट देती है, उसे ये कहकर के जैसे तुम्हारी मर्जी। नेक्स्ट सीन में वो एला से वादा करता है कि मैं तुम्हें छोड़कर कभी भी नहीं जाऊंगा, लेकिन इससे पहले तुम मुझसे प्रॉमिस करो कि तुम आइंदा इस तरह की हरकत नहीं करोगी। चाहे उसके दिल में एला के लिए कुछ नहीं था, लेकिन उसकी जान बचाने के लिए फू को अपने प्यार की कुर्बानी भी देनी पड़ी। नेक्स्ट सीन में फू के इस फैसले के बारे में जानने के बाद डैड उसे बताता है कि मैं जानता हूँ अब तुम बड़े हो गए हो और अपना हर फैसला खुद ले सकते हो, पर मैं कभी भी नहीं चाहूंगा कि तुम कोई ऐसा फैसला लो जिससे तुम्हें खुशी ना हो, और इतना जरूर कहूंगा कि तुम जो भी फैसला लो मैं उसमें तुम्हें पूरा पूरा सपोर्ट करूंगा। इसके बाद गुनन गुस्से में फू के पास पहुंच जाता है। जैसे ही उसे इन दोनों की एंगेजमेंट इनविटेशन का कार्ड मिला, कहने लगा तुम एला से शादी करने के लिए हाँ कैसे कह सकते हो जबकि हम सब जानते हैं कि तुम जैनिया को चाहते हो और उसका क्या होगा। फू भी हाइपर होकर बोला कि तुम्हें क्या लगता है कि मैं ये सब कुछ खुशी से कर रहा हूँ? एला ने कितनी बार सुसाइड करने की कोशिश की और मैं इस बार कुछ भी गलत होने नहीं दे सकता। तुम मेरा माइंड बदलने की कोशिश मत करो और अगर एंगेजमेंट पार्टी अटेंड कर सको तो जरूर आना। नेक्स्ट सीन में हमें फू को मीडिया कॉन्फ्रेंस में दिखाया गया जहां उसकी न्यू एल्बम रिलीज हो चुकी थी जिसके लिए जैनिया ने स्केच बनाया था। जब उससे जैनिया के बारे में क्वेश्चन किया गया तो उससे बिल्कुल भी बात करने नहीं हो रही थी और यही बात घर बैठे जैनिया ने भी टीवी पर देखते हुए नोटिस की। दूसरी तरफ एला मजे मजे से अपनी एंगेजमेंट ड्रेस सेलेक्ट करने के लिए आई थी और लेतिंग ने उसे मना कर दिया था कि अभी एंगेजमेंट के बारे में किसी को भी मत बताना। वही बाय चांस उसे हान भी मिल गया जो कि एला को देखकर पूछने लगा कि भला तुम्हें ब्राइड ड्रेस लेने की क्या जरूरत। एला ने हान से छुपाने की काफी कोशिश की लेकिन फिर भी बातों ही बातों में उसके मुंह से निकल ही गया कि मेरी और फू की एंगेजमेंट होने वाली है।
इधर जैनिया को फू की काफ़ी ज़्यादा फिक्र हो रही थी, उसे काफ़ी बार कॉल्स भी की जो कि उसने रिसीव नहीं की, इसलिए गुनन को कॉल करके उसे फू को देखने के लिए कहा कि वो ठीक तो है ना। जबकि फुएला के साथ उसकी ड्रेस सेलेक्ट करने में हेल्प करवा रहा था और फिर मायूस होकर बाहर आता है, जहां उसने जैनिया की मिस्ड कॉल्स देखी तो उसे कॉल की। उसके कुछ भी कहने से पहले ही उसे सॉरी करने लगा, जिस पर जैनिया बोली कि सॉरी तुम्हें नहीं बल्कि मुझे करनी चाहिए, शायद मैंने कुछ ज्यादा ही रिएक्ट कर दिया था। लेकिन फू बोला कि मैं इसलिए सॉरी कर रहा हूँ क्योंकि मैं एला की जान दोबारा खतरे में नहीं डाल सकता, इसलिए मैंने फैसला कर लिया कि मैं उससे शादी कर लूंगा। ये बात जितनी ज्यादा पेनफुल जैनिया के लिए थी उससे कहीं ज्यादा फू के लिए है, पर जैनिया अभी भी उसे कोई शिकायत नहीं करती। उसे ये कह दिया कि अगर तुमने अपना डिसीजन ले ही लिया है तो हमें एक दूसरे को गुड बाय कह देना चाहिए। गुनन भी पीछे से इन दोनों को देख रहा था, उन्हें इनके लिए बुरा तो काफी लगता है पर इस मामले में वो भी कुछ नहीं कर पा रहा। नेक्स्ट सीन में फू अपने स्कूल ग्राउंड आता है जहां वो जैनिया के साथ गुजारे हुए लम्हों को सोच रहा था और कहीं ना कहीं तो उसे ये भी लगता है कि शायद मैं फिर कभी भी जैनिया से ना मिल पाऊं। दूसरी तरफ जैनिया भी उदास खड़ी उसके बारे में सोच रही थी और यही बात ग्रैंडपा ने भी नोटिस की। उन्हें यही लगा कि शायद मैंने जैनिया पर फैमिली बिजनेस का बोझ डालकर उसके साथ नाइंसाफ़ी कर ली। जैनिया ने बताया कि ऐसा कुछ भी नहीं है और अब तो वैसे भी मेरे पास वापस जाने की कोई वजह भी नहीं रही, आप फिक्र नहीं करें, मैं सब कुछ संभाल लूंगी। मगर ग्रैंडपा ने उसे इस फैसले से मुक्त कर दिया, उसे ये कहकर कि तुम्हें सिर्फ वही करना चाहिए जो तुम्हारा दिल कहे, चाहे उसके लिए तुम्हें अपना सब कुछ ही दाव पर क्यों ना लगाना पड़े। नेक्स्ट सीन में फू की फैंस को ये जानने के बाद कि उसकी एंगेजमेंट एला से होने वाली है बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और ये भी जान गए कि वो कल की कॉन्फ्रेंस में इतना मुरझाया हुआ क्यों लग रहा था। खैर वो लोग इस इवेंट को खराब करने का फैसला कर लेते हैं और फू की वो स्लिप खरीदने लगे जिसके जरिए वो फू से पाँच सेकंड के लिए हाथ मिला सकते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें एंगेजमेंट पार्टी का सीन दिखाया गया जहां ना चाहते हुए भी फू हमेशा के लिए एला का होने वाला था। एला को तो अपनी एंगेजमेंट की काफी ज्यादा खुशी थी, उसने एक बार भी फू की फीलिंग्स के बारे में नहीं सोचा और बेचारा फू तो जैसे बहुत बड़े सदमे में हो। इससे पहले कि वो एंगेजमेंट स्टार्ट करने के लिए हाँ कहता, वहीं जैनिया आ जाती है ये कहते हुए कि मुझे ये फैसला बिल्कुल भी मंजूर नहीं। उसके आने से गुनन तो बड़ा खुश हो जाता है और एला को काफी ज्यादा गुस्सा आया, उसे कहने लगे कि तुम्हें यहाँ आने की इजाजत किसने दी, जिस पर जैनिया बोली कि तुम फिक्र नहीं करो, तुम्हारा दूल्हा चुराने नहीं आई, बस इस स्लिप के जरिए उसे पाँच सेकंड के लिए हाथ मिलाना चाहती हूँ। और एक बार जब वो फू का हाथ पकड़ लेती है तो दोबारा छोड़ती ही नहीं, क्योंकि उसके पास ऐसी काफी सारी स्लिप्स थी जिसमें उसकी हेल्प फू की फैंस ने की। और इस बार तो फू भी जैनिया को जाने नहीं देना चाहता था, सबके सामने एला से कहने लगा कि जिससे मैं प्यार करता हूँ वो लड़की जैनिया है, मुझे माफ कर दो, मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता और ना ही कभी तुम्हें खुश रख पाऊंगा। ये कहने के बाद वो जैनिया का हाथ पकड़कर उसे भगाते हुए वहां से ले गया। वैसे पता तो इन दोनों को भी नहीं था कि आखिर हम भाग कर जा कहाँ रहे हैं, लेकिन बस इतना पता था कि यहाँ से बहुत दूर जाना है। दूसरी तरफ यहाँ सब एला को संभाल रहे थे और हान लेतिंग को डांटने लगा कि मैं जानता हूँ एला को सुसाइड वाला ड्रामा रचाने का मशवरा भी तुमने ही दिया था।
तुम नहीं जानती कि तुमने एला की हेल्प करने के बजाय उसके साथ कितना बुरा कर दिया, वरना तो वो अब तक खुद को संभाल चुकी होती। यहाँ फोर जेनिया दोनों एक बस में चढ़ गए थे जो ये तो नहीं जानते थे कि हम कहाँ जाने वाले हैं, पर वहाँ से आने के बाद इन दोनों को ही काफी रिलीफ मिला। फिर जेनिया वहीं सो गई थी और फूस का सर अपने शोल्डर पर रख देता है ताकि उसकी नींद डिस्टर्ब ना हो। फू की फैंस भी काफी ज्यादा खुश थी कि हमने अपने आइडल को उसके प्यार से मिला दिया है, अब वो कभी भी सैड नहीं होगा। दूसरी तरफ इन दोनों की दोस्ती भी काफी ज्यादा बढ़ चुकी थी और फैंग फैंग को तो उसे अपना ख्याल रखते हुए देखकर बिल्कुल भी यकीन नहीं आता कि ये वही यंग है जो हर वक्त मुझसे रूडली बात किया करता था। यहाँ डैनियल बेचारा जो इन दोनों की वजह से हर वक्त मुश्किल में फंस जाता है, कहने लगा कोई मुसीबत खड़ी करने से पहले कम से कम मुझे बता तो दिया करो। वैसे वो इन दोनों के लिए ज्यादा खुश इसलिए भी था क्योंकि फू का नया एल्बम काफी हिट हो चुका था, मतलब कि उसके कैरियर पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ा। पर तभी फू ने उस पर एक और बम गिरा दिया, उसे ये बता कर के जेनिया ही शनशिंग है, यानी कि उसके लिए एक और नई मुसीबत। इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के लास्ट एपिसोड की तरफ। एपिसोड स्टार्ट होता है और हमें सीन दिखाया जाता है फैंग फैंग का, जिसे कुछ लड़कियां बुले कर रही थी। उसे ये कहकर के देखो तो जरा, कॉलेज में इसका एडमिशन scholarship की वजह से हुआ था और अब यिंग जैसे अमीर लड़की की लाइफ पार्टनर बनने के ख्वाब देख रही है और उनकी ये बातें पीछे ही खड़ा यिंग भी सुन रहा था। फिर उनके सामने ही फैंग फैंग को डिफेंड करने लगा और दोनों को ही अच्छे से समझा दिया कि आइंदा मुझे इसके आसपास भी नजर ना आओ। वैसे वो कहना तो यही चाहता था कि मैं शरीफ क्या बन गया, सारी दुनिया ही बदमाश हो गई, पर उसने फैंग फैंग से वादा कर रखा था कि आइंदा किसी को भी बुले नहीं करूंगा। नेक्स्ट सीन हमें लाइब्रेरी का दिखाया गया जहां यिंग फैंग फैंग को प्रपोज कर देता है ये कहकर कि मेरी गर्लफ्रेंड बन जाओ। मैं जानता हूँ कि मैंने पास्ट में बहुत सारी मिस्टेक्स की, पर तुमसे वादा करता हूँ कि वैसा ही इंसान बन जाऊंगा जैसा तुम मुझसे एक्सपेक्ट करती हो। फैंग फैंग ने भी उसकी गर्लफ्रेंड बनने के लिए हाँ कर दिया और ये बात तो हमसे भी छुपी हुई नहीं है कि वो स्टार्ट से ही यिंग को लाइक करती थी। इसके बाद जेनिया को दिखाया गया जो स्कूल जाने के लिए रेडी हो रही थी और फैंग फैंग उसे देखकर कहने लगी कि आज न्यू सेमेस्टर का फर्स्ट डे है, तो क्यों ना तुम आज अपने असली रूप में कॉलेज जाओ, आखिर हर लड़की चाहती है कि वो प्यारी दिखे। जेनिया को भी उसका आइडिया पसंद आया और अब अपनी आइडेंटिटी छुपाने की कोई वजह भी तो नहीं, लेकिन ज्यादा मजा उसे ये सोचकर आ रहा था कि वो लोग जो उसे हमेशा अगली समझते थे उनका रिएक्शन कैसा होगा। अगले ही सीन में जेनिया फैंग फैंग के साथ क्लास में इंटर होती है और सभी क्लास फेलोज उसे ऐसे आंखें पाड़ पाड़ कर देख रहे थे जैसे जेनिया से प्यारी लड़की उन्होंने कभी देखी ही ना हो। लड़के भी उसकी ब्यूटी की तारीफ करने लगे और बेचारा फू तो देख देख कर ही जेलस हो रहा था। फिर जब जेनिया ने उसके पास बैठकर पूछा कि तुम्हें मुझ में कुछ डिफरेंस नजर नहीं आ रहा, तो वो बोला कि हाँ, सिर्फ ग्लासेस ही तो नहीं पहनी, इसमें और क्या इतनी बड़ी बात है। उसकी ये बात सुनकर उसकी क्लास फेलोज भी उसे घूर घूर कर देखने लगी, आखिर झूठ बोलने की भी कोई हद होती है।
इसके बाद फू गुनन के साथ बास्केटबॉल खेल रहा था और अपने फैंस देखकर उसे कहने लगा कि मैं जरा इन्हें ऑटोग्राफ देकर आता हूँ। लेकिन उनके पास जाकर इसे पता चला कि वो इसके फ़ैन शैंस कुछ नहीं, बस जेनिया की ब्यूटी देखने के लिए यहाँ आए थे, बल्कि उसके लिए काफी सारे गिफ्ट्स भी लेकर आए हैं। ये देखकर तो गुनन को भी उस पर हंसी आई। तो दूसरी तरफ जेनिया को काफी सारे लोगों ने घेर रखा था उसका ऑटोग्राफ लेने के लिए। बेचारा फू सोच रहा था कि अगर ऐसे ही चलता रहा तो मुझे तो किसी ने अटेंशन देनी ही नहीं और साथ ही साथ मैं अपनी गर्लफ्रेंड से भी हाथ धो बैठूंगा। उदास होकर वहां से चला गया एंड जेनिया भी उसके पीछे जाकर उसकी इस उदासी की वजह पूछती है, जिस पर फू बोला कि मैं नहीं जानता, बस अपना ये वाला रूप चेंज करो। जेनिया बोली कि मैं इतना टाइम अगली बनकर रही और फिर मैं ऐसी ही तो दिखती हूँ, आखिर तुम्हें मसला क्या है? फू कहने लगा कि नहीं, मेरी नजर में तुम पहले ही प्यारी थी और मैं नहीं चाहता कि मेरे अलावा कोई भी तुमसे बात करे। वैसे फू जेलस हो रहा था दूसरे लड़कों को जैनिया के पास देखकर और ये बात तो जैनिया भी अच्छे से जान गई। उसके कहने पर अपने अगले रूप में वापस आ जाती है और कॉलेज से गुजरते हुए जिस तरह से सब उसे देख रहे थे उसे तो यही लग रहा था कि शायद मैं काफी ज्यादा फनी लग रही हूँ। इसके बाद जैनिया फू को अपने साथ लेकर जाती है उसे एंजॉय करवाने के लिए। उसे बताया कि यहाँ एक सिंगल बंदा भी तुम पर फोकस नहीं करने वाला, इसलिए हम जो चाहे वो कर सकते हैं। वो जो कि पहले से ही अपनी इस पॉपुलैरिटी वाली लाइफ से बेजार था वो भी जेनिया के साथ इंजॉय करने लगा। दोनों ही पहले सिनेमा हाउस जाते हैं एक हॉरर मूवी देखने के लिए, जिस पर जेनिया उसे कहने लगी कि अगर तुम्हें डर लगे तो मेरा हाथ पकड़ लेना। और जब मूवी स्टार्ट हो जाती है तो जेनिया को ही इतना ज्यादा डर लग रहा था कि बेचारे फू को भी देखने नहीं देती। लेकिन खैर इसके अलावा एंजॉय करने के लिए और भी काफी चीजें थी, बिकॉज इन दोनों ने आज के दिन और कुछ भी नहीं करना था सिवाय लाइफ को जीने के। सारा दिन घूमने फिरने के और मस्ती मजाक करने के बाद जब दोनों थक जाते हैं तो रात को एक साथ बैठकर टाइम स्पेंड कर रहे थे। खैर इन दोनों की लाइफ में तो खुशियां आ चुकी, लेकिन दूसरी तरफ बेचारा गुनन जो कि खुद से ही कह रहा था कि शायद इस दुनिया में तो मुझे कभी भी गर्लफ्रेंड ना मिल सके। नेक्स्ट सीन में हमें यिंग को दिखाया गया जो फेंग फेंग के पास जाकर उसे बताता है कि तुम्हें इस कैफे में काम करने की जरूरत नहीं, बिकॉज मैंने तुम्हारे लिए ये कैफे खरीद लिया है। ये सुनकर तो फेंग फेंग उस पर भड़क पड़ी कि तुम्हें समझ नहीं आती, मैं अपनी लाइफ में इंडिपेंडेंट बनना चाहती हूँ। और उसे गुस्सा करता हुआ देखकर ये बात को मजाक में उड़ा देता है, उसे ये कहकर कि मैंने तो बस छोटा सा मजाक किया था। लेकिन आज के बाद उसने फेंग फेंग के साथ उसी कैफे में काम करना शुरू कर दिया ताकि उसे ये ना लगे कि हम दोनों के स्टैंडर्ड में कोई फर्क है। अगली सुबह फू जैनिया के हॉस्टल आता है उसे उठाने के लिए। वैसे तो वो उसे कुछ दिखाना चाहता था, मगर उल्टा जैनिया ही उसे डांटने लगी कि कुछ भी करो मगर मेरी नींद खराब मत करो। फू ने उसे बताया भी कि दिन के बारह बजने वाले हैं और तुम अभी भी नहीं उठ रही। खैर तुम्हारी अपनी मर्जी, वैसे भी मैं तुम्हारे डैड के बारे में ही कुछ बताने आया था। ये सुनकर तो वो फौरन से बोली कि जल्दी से बताओ, जिस पर फू ने उसे एक पेन दिखाया और साथ ही डायरी जो कि उसके डैड की थी। और जितनी प्यारी स्केच डैड ने जेनिया की मॉम की बनाई थी, ये देखकर तो फू कहने लगा कि शायद तुम्हें ड्राइंग की स्किल्स तुम्हारे डैड से इनहेरिट हुई। जेनिया ने आज से अपने लिए एक नया गोल बना दिया कि मैं एक अच्छी कॉमिक आर्टिस्ट बनकर दिखाऊंगी। इसमें फू ने भी उसका साथ देने के लिए हाँ कर दिया। दूसरी तरफ हमें हान और एला को दिखाया गया, जहां हान उसे बता रहा था कि जब तक तुम फू के बारे में सोचना बंद नहीं करोगी तब तक तुम अपनी लाइफ में मूव ऑन नहीं कर सकती।
उसके इन फजूल बातों पर गुस्सा होकर एला वहाँ से चली गई और हान भी उसके पीछे जाता है उसे मनाने के लिए। तभी बाई चांस इन दोनों की किस होती है। चाहे ये किस बाई मिस्टेक थी, लेकिन दोनों ही काफी ज्यादा शॉक्ड हो जाते हैं और एला तो उसे और डांटने लगी कि तुमने सब कुछ जानबूझकर किया। बेचारा हान जो कि दिल ही दिल में एला को लाइक तो करता था, लेकिन कभी भी कहने की हिम्मत नहीं कर सका। और अब जब इतना कुछ हो ही गया तो हान भी हिम्मत करते हुए बोला कि पहले तो मैंने जानबूझकर नहीं किया था, लेकिन इस बार जानबूझकर करूंगा। फिर एला को पकड़कर उसे किस करने लगा, यानी कि इन दोनों की लाइफ में भी एक नया मोड़ आया। जैनिया को एक अच्छी कंपनी में कॉमिक आर्टिस्ट की जॉब मिल जाती है, जिससे वो काफी ज्यादा खुश थी और उसे यकीन है कि उसका सपना भी जल्दी ही पूरा हो जाएगा। दूसरी तरफ फू के लिए भी एक यूएस की कंपनी से अच्छी ऑफर आती है, जो चाहते थे कि फू वहां जाकर उनके साथ काम करे। वैसे तो ये फू का बड़ा ख्वाब था, लेकिन जैसे ही उसे जैनिया का ख्याल आया तो वो सैड हो जाता है कि अगर मैं यहाँ से चला जाऊंगा तो फिर जैनिया का क्या होगा। नेक्स्ट सीन में जैनिया फू को अपनी जॉब की खुशखबरी सुनाती है, जो कि काफी ज्यादा खुश थी और फू से यूएस के बारे में बताकर इस वक्त सैड नहीं करना चाहता था। फिर रात को गुनन के साथ खेलते हुए उसे बताया कि मैं यूएस जाना भी चाहता हूँ, लेकिन अभी तक मैंने इस बारे में जैनिया को नहीं बताया। जिस पर गुनन उसे डांटने लगा कि कोई भी बात छुपाने का मतलब झूठ बोलना होता है और अगर तुमने अभी तक जैनिया को नहीं बताया तो फिर कब बताओगे। वही कुछ रिपोर्टर्स पहुंच आए जिन्हें फू के यूएस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में खबर हो गई थी और वो जानना चाहते थे कि क्या ये सच है। फू बोला कि हाँ, मुझे ऑफर जरूर हुई है, लेकिन इस बारे में मैंने अभी कुछ डिसाइड नहीं किया। नेक्स्ट सीन में जैनिया को दिखाया गया, जो कि पहले से ही काफ़ी अच्छी आर्टिस्ट थी और बॉस को तो उसके स्केचेस इतने ज़्यादा पसंद आए कि उसका ट्रांसफ़र जापान करवाने के बारे में सोचा। उसे बताया कि तुम्हें जापान जाकर और भी सीखने को मिलेगा, पर जैनिया को सबसे पहले फू का ख्याल आता है और उन्हें बताया कि मैं इस बारे में सोचकर जवाब दूंगी। इसके बाद जब जैनिया फू से मिलकर उसे इस बारे में बताती है तो साथ ही ये भी कहा कि मैं इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दूंगी क्योंकि मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाने वाली। फू भी जैनिया को यूएस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बताने ही वाला था, लेकिन तभी उसे वो वीडियो रिसीव हुई जो कि रिपोर्टर्स ने पोस्ट की थी। ये देख कर के अपने बॉयफ्रेंड के बारे में उसे मीडिया से पता चल रहा है, काफी हर्ट हुआ। उसे पूछने लगी कि क्या तुम वाकई ही यूएस जा रहे हो। फू उसे समझाने लगा कि ये मेरा बड़ा सपना है और इतना ही सुनते ही जैनिया हर्ट होकर वहां से चली गई। हॉस्टल जाकर इस बारे में सोचने के बाद जैनिया को भी ये बात रियलाइज हुई कि शायद मुझे फू को यूएस जाने के लिए नहीं रोकना चाहिए, बिकॉज उसने अपना कैरियर बनाने के लिए बहुत कुछ किया। इधर फू के जाने का सारा प्रोसेस फाइनलाइज हो चुका था और जैनिया ने उसे कॉल करके सॉरी की कि तुम जहां जाना चाहो जा सकते हो। वैसे फू को भी ऐसे जाना काफी बुरा लग रहा था, लेकिन शायद ही उसे ऐसा मौका फिर कभी ना मिल सके। नेक्स्ट सीन में हमें इन दोनों को साथ दिखाया गया, जहां फू ने उसे बताया कि मैं कल जा रहा हूँ। जैनिया तो पहले ही काफी ज्यादा हर्ट थी और ये जानने के बाद कि फू इतनी जल्दी जा रहा है, उसे हक करके गुड बाय कहकर वहां से चली गई। अगली सुबह फू यूएस के लिए निकल जाता है, जहां कंपनी का ओनर उसके नए एल्बम के बारे में पूछने लगा जो उसने जैनिया के लिए ही लिखा था।
फू इस एल्बम के बारे में बताते हुए जैनिया के बारे में सोच रहा था कि किस तरह उसके आने से मेरी जिंदगी बदल गई और जब मुझे ये बात रियलाइज हुई कि मुझे जैनिया से प्यार हो गया है तो मैं अपनी हदें पार कर चुका था। दूसरी तरफ हम जैनिया को देखते हैं जिसका क्लास में फू के बगैर दिल नहीं लग रहा था और वहाँ उसकी चॉकलेट देखकर वो फौरन से उठाकर भागते हुए उसके पास ले जाने लगी। वही फू भी सब कुछ छोड़ छाड़ कर भागते हुए वापस आ रहा था, लेकिन बाय चांस ये दोनों एक दूसरे से नहीं टकरा पाए। फू जब कॉलेज आता है तो उसे पता चला कि जैनिया उससे मिलने के लिए एयरपोर्ट गई है और जैनिया को तो ऐसे लगा कि फू मेरे बारे में सोचे बगैर यहाँ से चला गया। उदास चेहरे के साथ वहाँ से वापस आती है और तभी उसे फू नजर आया जो कि उसके लिए वही सॉन्ग सिंग कर रहा था जो कि उसने जैनिया के लिए लिखा था। इस प्लान में बाकी सब ने भी उसका साथ दिया और फू ने सबके सामने जैनिया को प्रपोज करके उसे किस की। इसके बाद दोनों की ही एक नई लाइफ शुरू हो जाती है, बिल्कुल वैसी ही जिस तरह की इन दोनों ने सोच रखी थी। एला ने भी हान के साथ अपनी लाइफ में मूव ऑन कर लिया, लेकिन आज भी वो जैनिया को पसंद नहीं करती। और यिंग भी फेंग फेंग के साथ रिलेशनशिप में आने के बाद इतना ज्यादा बदल गया कि उसके इस बदले हुए बिहेवियर को देखकर तो किसी को भी यकीन नहीं आता। दूसरी तरफ बच्चा बेचारा गुनन जिसे यही लगता था कि शायद मैं सिंगल ही मर जाऊंगा, लेकिन आज नैलन को देखकर उसके दिल में भी घंटी बजी, यानी कि उसे भी उसकी सपनों की परी मिल गई। और इसी के साथ हमारी इस सीरीज की हैप्पी हैप्पी एंडिंग हुई।